मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। मेरा नया बैच 5 मई 2023 से स्टार्ट हो रहा है। मैं इस बैच में आपको ए से लेके जेड तक, जीरो से लेके हीरो तक हर एक छोटी से छोटी चीज बारीकी से समझाऊंगा और किसी भी कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम को आप आसानी से क्लियर कर पाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों, इस बैच में आपको क्या-क्या चीजें मिलती हैं। पहली चीज, सारी की सारी लाइव क्लासेस मिलती हैं। दूसरी, वो लाइव क्लासेस आपके पास अगले एक साल तक रिकॉर्डेड रहने वाली हैं। तीसरी चीज, आपकी प्रैक्टिस बैचेज भी इसी के अंदर मिलेगा। चौथी चीज, यहां आपको लाइव डाउट सेशन मिलेगा। पांचवी चीज, आपको यहां पर free of cost test series provide कराई जाती है। थैंक यू मेरे बच्चे। मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार, आप सभी का धन्यवाद, साधुवाद, स्वागत है मेरे इस वीडियो में। मेरे प्यारे बच्चों, मैं ये जो चैप्टर आज आपको पढ़ाने जा रहा हूं, इसको लगभग चार से पांच हिस्सों में मैं पढ़ा रहा हूँ और ये एक रिकॉर्डेड सेशन है जो आप अभी देख रहे हैं। मेरे बच्चों, मेरी तरफ से पूरा ईमानदार प्रयास होगा कि इस एवरेज वाले सेशन को जब मैं पढ़ा रहा हूं तो इसको पढ़ने के बाद आपके कोई डाउट ना बचे। मैं पढ़ाते वक्त अपने अंदर तीन चीजों को अपने टीचिंग स्टाइल में जरूर रखूंगा। पहला कि बिल्कुल बेसिक से बताऊं, दूसरा कि आप उसके कॉन्सेप्ट को पूरी तरह समझ पाए, और तीसरा एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन पे कैसे अप्रोच लेनी है। तो इन तीनों चीजों को सम्मिलित करते हुए मैं ये लेक्चर आपके लिए तैयार कर रहा हूं। आइए मेरे बच्चे, मेरे प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं एवरेज। एवरेज का बेसिक मतलब आप सब समझते हैं, औसत। मेरे बच्चों, औसत निकालने का एक बेसिक सूत्र सभी को पता है कि sum of observation upon number of observation, आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या। मैं आपको अगर ये कहूं कि भाई पंद्रह, बीस और पैंतालीस, आप मुझे इसका औसत निकाल के बताइए। तो एक बेसिक तरीका होता है औसत निकालने का कि सर सभी आंकड़ों को जोड़ दीजिए, पंद्रह जमा बीस जमा पैंतालीस, और जितने आंकड़े हैं उतने से भाग दे दीजिए, एक दो तीन। तो जब आप इन्हें जोड़ेंगे तो पैंतालीस और पंद्रह साठ और बीस अस्सी, तो मेरे प्यारे बच्चों आपका औसत आ जाएगा अस्सी बटे तीन। हाँ है ना। तो औसत निकालने का सूत्र हुआ सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, यानी आंकड़ों का योग बटे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, आंकड़ों की संख्या। मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आपके साथ जो डिस्कस करने जा रहा हूं वो डिस्कस करने जा रहा हूं कंजुकेटिव नंबर्स। कंजुकेटिव नंबर जिसे हम क्रमागत भी कहते हैं, बहुत सारी जगह इसे लगातार भी लिखा रहता है, लगातार संख्याएं, क्रमागत संख्याएं, कंजुकेटिव नंबर्स। मेरे बच्चों, लगातार या क्रमागत का मतलब होता है जहां पर एक क्रम को फॉलो किया जा रहा हो, यानी हर दूसरी टर्म के बीच का जो डिफरेंस हो वो सेम हो, हाँ है ना। और जहां हर दूसरी टर्म के बीच का डिफरेंस सेम हो उसे हम अरिथमेटिकल प्रोग्रेशन भी कहते हैं।
अरिथमेटिकल प्रोग्रेशन भी कहते हैं, यानी एपी भी कहते हैं। तो आज हम जो चर्चा करने जा रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों, वो हम उन संख्याओं के बारे में करना चाह रहे करने जा रहे हैं जो लगातार है, क्रमागत है, जिनमें हर दो कंसेक्यूटिव टर्म्स के बीच का जो डिफरेंस है मेरे प्यारे बच्चों वो सेम है। तो आइए मेरे बच्चे, इस पर हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं, कुछ छोटी छोटी और बेसिक बातों के बारे में जानकारी लेते हैं। मेरे बच्चों, जैसे मैंने लीजिए, मैंने लिखा पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, ये कैसी संख्या है? तो आप कहेंगे सर ये क्रमागत संख्या है, कंसेक्यूटिव नंबर है। कैसे सर? पंद्रह, सोलह, सत्रह, एक एक का डिफरेंस होता चला जा रहा है। मैं कहूं अठारह, चौबीस, तीस, छत्तीस, ये कैसे नंबर है सर? ये क्रमागत नंबर है, इनमें हर एक में छह छह का डिफरेंस चलता चला जा रहा है। मैं कहूं चालीस, तीस, बीस, दस, ये कैसे है सर? ये क्रमागत नंबर है, इनमें हर एक में डिफरेंस दस दस का, माइनस दस का होता जा रहा है। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये सारी क्रमागत संख्या है, यहाँ यानी जहां हर क्रम के बीच का जो डिफरेंस है वो सेम। अब मेरे बच्चों हम चर्चा करते हैं कि इनका औसत कैसे निकाला जा सकता है। देखिए, जैसे ये मैंने नंबर लिखे और मैं आपसे जानना चाहता हूं इनका औसत निकाल के बताइए। तो एक औसत का सबसे आसान तरीका है कि सर इन सारी संख्याओं को जोड़ लीजिए, इनको जोड़ लीजिए। तो सर जोड़ेंगे नौ और आठ सत्रह और सात चौबीस, चौबीस छः तीस और पाँच पैंतीस, असल तीन, तीन और एक चार और एक पाँच और एक छः और एक सात और एक आठ पिचासी। अब सर जितना जोड़ आया, जोड़ कितना आया मेरे बच्चों? पिचासी। संख्याएं कितनी है? पांच, तो पांच से इसे भाग दे दीजिए, तो उत्तर आया सत्रह। तो औसत आया मेरे बच्चों सत्रह। मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, इस बात को हमेशा ध्यान रखना कि अगर संख्याएं लगातार हैं, अगर संख्याएं लगातार हैं तो औसत जो होता है ना वो हमेशा ही, लगातार संख्याओं की बात कर रहा हूं, कंसेक्यूटिव नंबर्स की बात कर रहा हूं, तो जो औसत होता है वो हमेशा ही बीच वाला नंबर होता है। औसत हमेशा ही मेरे बच्चे बीच वाला नंबर होता है। जैसे लगातार संख्याएं हैं तो इनमें जो सबसे बीच वाली संख्या है वो मेरा औसत होगा। हाँ जी, एक काम और भी कर सकते हैं आप औसत निकालने के लिए कि सबसे शुरुआत वाली और सबसे आखिरी वाली का भी औसत निकालेंगे तब भी यही आएगा। पंद्रह जमा उन्नीस बटे दो करेंगे तो यह आएगा चौंतीस, चौंतीस का आधा करेंगे मेरे बच्चे सत्रह, तो भी औसत वही आएगा। शुरुआत से दूसरी और आखिरी से दूसरी का औसत भी आप निकालेंगे तो भी यही आएगा।
ये लगातार नंबर की कुछ विशेषता है तो भी औसत सत्रह ही है। हाँ है ना? यानी अगर कंजिक्यूटिव नंबर्स हैं तो हमेशा बीच का नंबर आपका औसत होता है, हमेशा बीच वाला नंबर औसत होता है। दूसरी चीज, अगर आपको जरूरत हो कि बीच वाला ढूँढने की तो ढूंढिए, नहीं तो पहला और आखिरी नंबर दे रखा है तो उनका औसत भी वही औसत होगा सारी संख्याओं का, इसका और इसका औसत भी वही होगा जो सारी संख्याओं का औसत होगा। जैसे मान लीजिए मैंने इस सवाल में आपको कहा कि भाई यहां मैं नंबर 20 लिख देता हूं, अब बताइए मेरे बच्चे औसत क्या होगा? तो आप कहेंगे सर 20 जोड़ देते हैं इसके अंदर, तो 20 जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा 105। 105 आया सर, आपने कहा जी बिल्कुल सही है। अब 105 आया इन सारी संख्याओं का जोड़, और नंबर कितने हैं, 1 2 3 4 5 6, 6, तो सर ये औसत आएगा कितना, 17.5, 17.5, 3 से कट जाएगा 17.5। आपने कहा सर औसत 17.5 है, लेकिन ये बीच का कैसे हुआ ये बताओ। तो मेरे बच्चे मैंने कहा कि हमेशा मिडल टर्म जो होती है वही हमारा एवरेज होता है। मध्य पद जो होता है, मध्य पद जो होता है या मिडल मोस्ट टर्म जो होती है, मिडल मोस्ट टर्म जो होती है वही मेरे बच्चों हमारा औसत होती है। अब आप कहो जी यहां तो मिडल मोस्ट टर्म 17.5 नहीं है, है। देखो यहां सबसे बीच की टर्म कौन कौन सी है, ये दोनों ही बीच में पड़ती हैं, ये दोनों ही टर्म बीच में पड़ती हैं, क्योंकि पांच टर्म थी तो तीसरी टर्म बीच की थी, है ना। यहां देखोगे तो मेरे बच्चों पांच टर्म थी, पांच टर्म थी यहां पे, तो दो इधर थी, दो इधर थी, सबसे बीच की टर्म कौन सी हुई, सत्रहवीं। हाँ जी, लेकिन अगर टर्म छह है तो बीच की दो टर्म आएगी, तो इन दोनों का बीच ढूंढना है, इन दोनों का बीच ढूंढना है। तो सत्रह और अट्ठारह का बीच क्या हुआ, 17.5। अगर बीच ढूंढना नहीं आता तो आप ऐसे करिए, सत्रह जमा अट्ठारह बटे दो, सत्रह पॉइंट पांच। आपने कहा जी ठीक है सर। तो सबसे पहले तो ये बताओ कि मिडल मोस्ट निकालते कैसे, मिडल टर्म निकालते कैसे, मिडल टर्म निकालते कैसे। तो मेरे प्यारे बच्चों एक बेसिक तरीका है कि जितनी नंबर ऑफ टर्म है, जितनी भी नंबर ऑफ टर्म है, जितनी भी नंबर ऑफ टर्म है, अगर n की वैल्यू ओड है, अगर n की वैल्यू ओड है, ओड माने विषम संख्या है, अगर n का मतलब विषम संख्या है, n मतलब ओड टर्म है, तो मेरे बच्चे जो मिडल मोस्ट टर्म होगी वो हमेशा ही n plus one by two th term होगी, टू एथ टर्म होगी। वो हमेशा कौन सी टर्म होगी मेरे बच्चे, n plus one by two th term होगी। हाँ जी, अगर सर n एक इवन नंबर है।
इवन नंबर है, यानी सम संख्या है, यानी पदों की संख्या सम है, तो मिडल टर्म जो बनेगी वो बनेगी n by two th term plus n by two th plus one th term. इन दोनों का जो आधा होगा वो आपकी मिडल मोस्ट टर्म बनेगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए एक दो तीन चार पांच, पांच टर्म है, तो मिडल मोस्ट टर्म बताइए क्या होगी। तो ओड नंबर है तो एक अपनी तरफ से जोड़ दीजिए, दो से भाग दे दीजिए, आंसर आ गया थर्ड। यानी जो थर्ड टर्म है एक दो तीन चार पांच, तो थर्ड टर्म जो होगी ना मेरे बच्चों, ये ही मेरी औसत होगी, यही मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों मेरी औसत होगी। मैं कहूं एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, अब बताइए मिडल मोस्ट टर्म कितनी होगी। तो आप कहेंगे सर टर्म कितनी है, तीन तीन छह और तीन नौ है, तो नौ एक ओड नंबर है, तो नौ में एक जोड़ा दस, दस को दो से भाग दिया पांच। इसका मतलब मेरे बच्चे एक दो तीन चार पांच, यानी जो फिफ्थ टर्म होगी, जो फिफ्थ टर्म होगी वो ही मेरी मिडल मोस्ट टर्म होगी और वही मेरे प्यारे बच्चों मेरा औसत होगा। हाँ जी मेरे बच्चों, अगर मैं आपको कहूं एक दो तीन चार पांच छह के छह टर्म है, अब आप मुझे बताइए इसकी मिडल मोस्ट टर्म क्या होगी। तो आप छह इवन नंबर है तो छह बटे दो यानी थर्ड टर्म होगी, और छह बटे दो जमा एक यानी फोर्थ टर्म, यानी थर्ड और फोर्थ के बीच की मिडल टर्म होगी। तो थर्ड टर्म ये होगी मेरे बच्चों, फोर्थ टर्म ये होगी। तो मैं ये कह सकता हूं कि इनके बीच की जो होगी वो मेरा औसत होगा, इनके बीच का जो होगा मेरे प्यारे बच्चों वो औसत होगा। यानी एक देसी तरीके से देखें तो जितनी भी टर्म है दो से भाग दे लीजिए, हाँ है ना, वहां से आपको आइडिया आ जाएगा कि कौन सी मिडल मोस्ट है कौन सी नहीं। मेरे बच्चों आइए मेरे बच्चों, ऐसे ही मैं अगर आपसे कहूं कि भाई ये मैंने कुछ नंबर लिखे हैं दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि ये पहली बात तो कंजुकेटिव नंबर्स हैं या नहीं। तो आपने कहा जी हाँ ये कंजुकेटिव नंबर्स हैं। अगर ये कंजुकेटिव नंबर्स हैं मेरे प्यारे बच्चों तो इनका औसत निकाल के बताइए क्या होगा। तो आप कहेंगे सर एक दो तीन चार पांच टर्म है। अगर पांच टर्म है तो पांच ओड नंबर है, एक अपनी तरफ से जोड़ दो छह, छह का आधा करोगे कौन सा आएगा थर्ड। इसका मतलब थर्ड टर्म जो होगी वही मेरा औसत होगी। यानी मेरे प्यारे बच्चों जो एवरेज होना है मेरी कौन सी टर्म होगी, थर्ड टर्म होगी। हाँ जी बिल्कुल क्लियर। अब एक बात और समझिए यहां से, अगर आप इतनी बात समझ गए हैं तो क्या कि अब मान लीजिए यहां बहुत सारी टर्म है, कितनी टर्म है मुझे नहीं पता, मैं आपको नहीं बता रहा हूं। हाँ, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये सारे के सारे कंजुकेटिव नंबर हैं, ये तय है। पहला नंबर 20 है और आखिरी नंबर मेरे बच्चों पिचानवे। पहला नंबर 20 है और आखिरी नंबर पिचानवे। ये दावा है कि मैं ये कह रहा हूं कि कंजुकेटिव नंबर्स हैं, ये क्रमागत संख्याएं हैं, ये क्रमागत संख्याएं हैं। तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, मुझे तो सिर्फ ये बता दो कि इनका औसत क्या होगा। तो आप कहेंगे सर ये कितने नंबर है ये नहीं दे रखा, और अगर हमें पहला और आखिरी टर्म दे रखी है तो इसका मतलब ये हुआ कि इनका जो औसत होगा वही मेरा औसत होना है। तो सर इनको जोड़ेंगे तो यह आएगा 115 बटे दो, तो सत्तावन पॉइंट पांच मेरे प्यारे बच्चों मेरा औसत होगा। हाँ या ना? अब मान लीजिए इसी चीज सवाल में मैं एक चेंज करता हूं और मैं आपसे ये कह रहा हूं कि मेरे प्यारे बच्चों जो फर्स्ट टर्म है वो मुझे नहीं पता क्या है, लास्ट टर्म क्या है वो मुझे नहीं पता क्या है, लेकिन जो एवरेज है, जो एवरेज है वो मुझे पता है सत्तावन पॉइंट पांच है। औसत मेरे प्यारे बच्चों सत्तावन पॉइंट पांच है। जो औसत है वो सत्तावन पॉइंट पांच है। मैं आपको ये भी नहीं दे रहा हूं कि नंबर कितने हैं, दो नंबर है, पांच नंबर है, तीस नंबर है, चालीस कितने हैं। अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि आप मुझे बताइए कि first term plus last term का जोड़ क्या होगा, पहले और आखिरी पद का योग बताइए क्या होगा। तो आप कहेंगे सर अगर हमें फर्स्ट और लास्ट टर्म दे रखी है तो हम सीधा सीधा औसत ऐसे भी निकाल सकते हैं कि first term plus last term बटे दो, ये होता है औसत, ये है सत्तावन पॉइंट पांच। तो first term plus last term दो से गुना करेंगे तो ये आएगा एक सौ पंद्रह। तो यानी first term plus last term का जोड़ कितना आ गया मेरे बच्चे, एक सौ पंद्रह। क्या आप सहमत है? बिल्कुल सहमत है सर। यानी अगर हमें औसत दे रखा है तो हम फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का जोड़ बता सकते हैं, हाँ है ना। अब मैंने एक सवाल आपसे कहा कि भाई यहां पे एन पद है, एन टर्म्स लिखी हुई, कितनी टर्म्स लिखी हुई मेरे बच्चे, एन टर्म्स लिखी हुई, एन पद लिखे हुए, एन पद लिखे हुए, कितने पद हैं, एन। एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, बीस, तीस, चालीस, पचास, सौ, कुछ भी। अब मैं कह रहा हूं कि जो सेकंड टर्म है, यानी शुरुआत से दूसरी और लास्ट से भी दूसरी टर्म, सेकंड लास्ट जो है, अगर मैं यहां से सेकंड टर्म ले रहा हूं तो मैं यहां से सेकंड लास्ट टर्म ले रहा हूं, मैं यहां से सेकंड टर्म ले रहा हूं, यहां से सेकंड लास्ट टर्म ले रहा हूं। और मेरे बच्चों मैं आपको ये कह रहा हूं कि इसका जो औसत है वो चालीस है। तो क्या आप मुझे सेकंड टर्म और सेकंड लास्ट टर्म का जोड़ बता सकते हो? तो आप कहेंगे सर अभी आपने बताया कि अगर ये कंजुकेटिव नंबर, और ये मैं कह रहा हूं कि आज मैं टॉपिक ही कंजुकेटिव नंबर्स का उठा रखा है, तो सारी चीजें जो जो मैं एक्सप्लेन करूंगा वो सारी की सारी कंजुकेटिव नंबर्स पे ही डिपेंड कर रही हैं। क्वेश्चन भी वहां से करूंगा। तो मेरे बच्चों अगर ये क्रमागत संख्याएं हैं, अगर ये लगातार संख्याएं हैं, तो मैंने कहा कि औसत हमेशा बीच का नंबर होता है, है ना। और मैंने ये भी कहा कि पहले और आखिरी का औसत जो होगा वो भी सारे नंबर का ही औसत होगा। शुरुआत से दूसरे और आखिरी से दूसरे नंबर का भी जो औसत होगा वो भी सभी नंबर का औसत के बराबर होगा। शुरुआत से तीसरे और चौथे से तीसरा नंबर, सॉरी माफ करना गलत बोल गया, शुरुआत से तीसरे और आखिरी से तीसरे नंबर का भी औसत लोगे मेरे बच्चे तब भी वही औसत आएगा जो सारी संख्याओं का औसत होगा। तो मेरे बच्चों हम ये कह सकते हैं कि सर सेकंड टर्म और सेकंड लास्ट टर्म का जो जोड़ होगा वो इस औसत का डबल होगा, क्योंकि सेकंड टर्म और सेकंड लास्ट का जोड़ का आधा ही तो मेरा औसत होता है। तो मैं सीधा सीधा अंग्रेजी में कह दूंगा सर चालीस दूनी अस्सी, ये हुआ अंग्रेजी में। तो सर सेकंड और सेकंड लास्ट टर्म का जोड़ मेरे बच्चे कितना आ गया, अस्सी। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? बहुत सुंदर बात है। अब मेरे बच्चों और आगे की बात है, अब मैं कुछ और बातें आपसे जानना चाह रहा हूं। अब रुक, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, मैं कह रहा हूं यार ये आठ क्रमागत सम संख्याएं, आठ क्रमागत सम संख्याएं, सम संख्याएं, एट कंजुकेटिव इवन नंबर, आठ क्रमागत सम संख्याएं, ठीक है जी, आठ क्रमागत सम संख्याएं। तो मेरे बच्चों ये फर्स्ट टर्म हुई और ये लास्ट टर्म हुई, ये फर्स्ट टर्म हुई और ये लास्ट टर्म हुई। और मेरे बच्चों मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं कि आप मुझे बताइए लास्ट टर्म और फर्स्ट टर्म के बीच का डिफरेंस क्या होगा। डिफरेंस का मतलब बड़े में से छोटी वैल्यू बताइए क्या होगी। फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का डिफरेंस क्या होगा, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का डिफरेंस क्या होगा, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का डिफरेंस क्या होगा। तो इसको दिमाग लगा के ऐसे सोचा करो कि भाई सर कह रहे हैं कि क्रमागत सम संख्या है, इवन नंबर है, तो इवन नंबर क्या होगा, जैसे मान लीजिए दस हुआ तो ये क्या हुआ बारह, ये क्या हुआ चौदह, ये क्या हुआ सोलह, ये क्या हुआ अठारह। ऐसे ही तो होगा। आपने कहा जी बिल्कुल सही है। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ संख्या होगी, ठीक है जी। तो यानी हर एक में दो दो जोड़ते चले जाओगे। तो भाई ये बताओ टोटल कितनी संख्या है, तो आप कहेंगे आठ। आठ में से पहली संख्या मान लीजिए एफ है, फर्स्ट टर्म एफ है, तो इसके बाद टोटल आठ टर्म थी, तो आठ में से ये पहली संख्या होगी, तो बची कितनी, तो आप कहेंगे सात नंबर बच गए, सात नंबर बच गए। और अब यहां हर नंबर दो दो बढ़ता चला जाएगा, हर नंबर दो दो बढ़ता चला जाएगा, तो सात नंबर में दो दो का इंक्रीज करोगे तो यानी कुल मिला के कितना बढ़ जाएगा? चौदह। इसका मतलब ये नंबर दस है ना तो ये चौदह ज्यादा होगा, यानी चौबीस होगा। आप करके देख लीजिए, अट्ठारह के बाद बीस, बीस के बाद आएगा मेरे बच्चों बाईस, बाईस के बाद आएगा चौबीस। अरे हाँ है ना, क्या आप मेरी बात समझ पाए? मैं अगर आपको ये कह रहा हूं कि भाई मान लीजिए फर्स्ट नंबर ये और लास्ट नंबर ये, और संख्याएं आठ की जगह अट्ठारह है और सम की जगह विषम है, सम की जगह विषम है, आठ नहीं अट्ठारह क्रमागत विषम संख्याएं, अट्ठारह क्रमागत विषम संख्याएं। मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि इनके बीच का डिफरेंस ज्ञात करें। अट्ठारह क्रमागत विषम संख्या इनके बीच का डिफरेंस ज्ञात करिए। तो आप कहेंगे सर देखिए विषम संख्याएं तो ये तय है सर कि हर एक के बीच का डिफरेंस दो दो होगा। भाई मान लो ये पंद्रह है तो अगली सत्रह होगी, उन्नीस होगी, तो सर डिफरेंस कितना आएगा? दो दो आएगा। तो सर एक बात बताओ, टोटल नंबर कितने? अट्ठारह। कितने हैं? अट्ठारह। अट्ठारह में से पहला नंबर हटा दूं तो बाकी कितने बच गए? सत्रह। तो अब हर एक नंबर में दो दो बढ़ता जाएगा तो कुल मिला के चौंतीस बढ़ जाएगा। यानी सर अगर पहली संख्या एफ है तो विश्वास करिए आखिरी जो संख्या होगी वो एफ प्लस चौंतीस होगी। हाँ है ना, एफ प्लस चौंतीस होगी। तो सर इसके और इसके बीच का डिफरेंस कितना आया? तो आप कहेंगे चौंतीस होगा सर। कितना होगा मेरे बच्चे? चौंतीस होगा। हाँ है ना। अब मेरे बच्चों मैं आपको कहूं कि भैया अस्सी क्रमागत संख्याएं, अस्सी क्रमागत संख्याएं। अच्छा जब भी क्रमागत संख्याएं लिखी हुई ना, अस्सी कंजुकेटिव नंबर लिखे हुए हैं, कंजुकेटिव नंबर है, तो इसका मतलब है अस्सी नेचुरल नंबर है। नेचुरल भी नहीं तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि यहां जो अस्सी क्रमागत संख्या है तो ये अस्सी वो संख्या है जिनमें हर एक में डिफरेंस कितना है? एक। हाँ है ना, यहां मैं ये कहना चाह रहा हूं, यानी ये इवन नहीं है, ओड नहीं है, तीन डिफरेंस पांच डिफरेंस ऐसा नहीं है, इनमें हर एक नंबर में एक एक का डिफरेंस होगा, लगातार संख्या है। तो ये मेरे प्यारे बच्चों पहला नंबर है, बिल्कुल है जी। तो अगला नंबर एक ज्यादा होगा, उससे अगला एक और ज्यादा होगा, उससे अगला एक और ज्यादा होगा। तो भाई टोटल नंबर कितने हैं? अस्सी। अस्सी में से एक पहले वाला नंबर हटा दो, बचे कितने? सेवेंटी नाइन। और हर नंबर में एक एक का इंक्रीज करोगे तो सेवेंटी नाइन इंक्रीज हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा सर। तो फर्स्ट नंबर एफ है तो लास्ट नंबर जो होगा ना मेरे बच्चे वो एफ प्लस सेवेंटी नाइन होगा, यानी पहले और आखिरी के बीच का डिफरेंस मेरे प्यारे बच्चों कितना होगा? उनासी का। मैं कोई फार्मूला आपको नहीं कराना चाह रहा, कुछ और नई चीज नहीं बताना चाह रहा, जो आप जानते हैं बस उसी को रिफ्रेश करना चाह रहा हूं, ताकि हम चीजों को इतना बेसिक से एक बार में पढ़ जाएं कि उसका दिक्कत बचे ही ना। हाँ जी, आइए आगे।
आइए मेरे बच्चे, मैं अब आपको कह रहा हूं कि भैया 40 क्रमागत सम संख्या है, 40 क्रमागत सम संख्या है, बिल्कुल ठीक है जी, 40 क्रमागत सम संख्या है। और मान लीजिए पहली संख्या 30 है, पहली संख्या 30 है, 40 क्रमागत सम संख्या है, 40 कंजुकेटिव इवन नेचुरल नंबर है, 40 क्रमागत सम संख्या है। पहली संख्या 30 है, पहली संख्या मेरे प्यारे बच्चों 30 है। तो मैं जानना चाह रहा हूं कि आखिरी नंबर क्या होगा। तो आप कहेंगे सर इवन नंबर है तो ये तय है कि हर एक नंबर के बीच का डिफरेंस दो दो होगा। हर एक नंबर के बीच का डिफरेंस कितना होगा सर? दो दो होगा, क्योंकि इवन नंबर दो दो बढ़ते हैं। बिल्कुल सही है सर, दो दो बढ़ेंगे। तो सर 40 नंबर है, 40 में से एक नंबर शुरुआत वाला हटा दो तो बचे कितने? उनतालीस। और सर हर नंबर में दो दो बढ़ाओगे तो अठहत्तर बढ़ जाएगा, अठहत्तर यानी 78। तो 30 में अठहत्तर जोड़ोगे तो ये नंबर होगा सर 30 जमा अठहत्तर, और 30 जमा अठहत्तर होगा तो ये 108। क्या आप मेरी बात से सहमत हैं? क्या हम इस बात को डायरेक्टली लिख सकते हैं कि ये नंबर 108 होगा अगर मेरी कैलकुलेशन है ठीक है? आपने कहा जी बिल्कुल सही है, ये जो संख्या होगी ये 108 होगी, ठीक है जी। अगर ये संख्या 108 होगी मेरे बच्चों, और अगर आप इतनी बात से सहमत हैं, तो मुझे अगली कहानी ये बताइए कि अगर ये संख्या 108 है तो क्या हम इसका औसत निकाल सकते हैं? तो आप कहेंगे बिल्कुल निकल जाएगा सर। क्या तरीका होगा? फर्स्ट टर्म प्लस सबसे लास्ट वाली टर्म, इन दोनों का जो औसत होगा वही पूरी संख्या का भी औसत होगा। तो यह आया 138, 138 को दो से भाग देंगे, दो छह बारह, दो नीम अठारह, तो आंसर होगा मेरे प्यारे बच्चों उनहत्तर। हाँ है ना? क्या आप सहमत हैं इससे? आइए मेरे बच्चे एक और बताइए आप। मैं कह रहा हूं कि यार 30 क्रमागत विषम संख्या है, 30 क्रमागत मेरे बच्चे विषम संख्या है, 30 क्रमागत विषम संख्या है, और 30 क्रमागत विषम संख्याओं का जो औसत है वो आपको निकालना है, क्या होगा? 30 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत निकालना है, क्या होगा? अगर आखिरी नंबर 79, आखिरी नंबर मेरे प्यारे बच्चों 79 है, तो 30 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत आपको बताना है क्या होगा। तो आप बेसिक तरीके से अभी चलिए आराम से धीरे धीरे। तो आप ये जानते हैं कि हर एक नंबर में एक एक बढ़ना, सॉरी माफ करना, विषम है तो दो दो बढ़ता चला जाएगा। तो 30 संख्या है तो पहला नंबर तो फिक्स हो गया, बचे कितने 29, और हर नंबर में दो दो बढ़ाओगे तो उनतीस दूनी कितना हुआ अट्ठावन। तो यानी फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर में डिफरेंस अट्ठावन होगा। तो उनासी में से अट्ठावन घटा दो, नौ में आठ गया एक, सात में पांच गया दो, यानी ये नंबर मेरे बच्चों 21 होगा। देखो 21 में अट्ठावन जोड़ोगे तो कितना आएगा, उनासी तो आएगा। आपने कहा जी सही है। अब मेरे बच्चों मुझे औसत निकालना है, तो औसत निकालने में कहाँ दिक्कत है, 21 जमा उनासी बटे दो, तो अस्सी और बीस सौ, सौ बटे दो यानी पचास औसत आएगा। कितना एवरेज आएगा मेरे प्यारे बच्चों, पचास एवरेज आएगा, हाँ है ना। अब मैं इसी सवाल में आपको कुछ और बोलता हूं। मैं कह रहा हूं कि भाई ध्यान से देखना, यहां तक की बात क्लियर है। इसी सवाल में मैं आपसे कह रहा हूं कि मेरे बच्चों जो एवरेज है वो दे रखा है सत्तावन, एवरेज दे रखा है मेरे बच्चे सत्तावन, एवरेज दे रखा है फिफ्टी सेवन, एवरेज दे रखा है मेरे बच्चों फिफ्टी सेवन, हाँ जी एवरेज दे रखा है फिफ्टी सेवन, यहां तक की बात सही है। और मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको ये कह रहा हूं कि टोटल जो है ये संख्या तीस है। टोटल जो ये संख्या है मेरे प्यारे बच्चों क्या है, तीस है। टोटल कितनी संख्या है, तीस संख्या है। टोटल तीस क्रमागत विषम संख्या है, तीस क्रमागत विषम संख्या है, औसत सत्तावन है। तो आप मुझे बताइए फर्स्ट टर्म क्या होगी, यानी पहला नंबर क्या होगा और लास्ट नंबर क्या होगा। सबसे पहले मुझे आप ये बात बताइए, पहला और आखिरी नंबर बताइए क्या होगा, इंडिविजुअली क्या क्या वैल्यू होंगी। अगर तीस संख्या, ओहो तीस संख्या है, तीस की जगह इकतीस कर लीजिए मेरे बच्चे, इकतीस क्रमागत विषम संख्या है और इनका औसत है फिफ्टी सेवन। तो मैं आपसे जानना चाह रहा हूं पहली और आखिरी संख्या क्या होगी, ये आपका सवाल है। तो दो तरीकों से आप कर सकते हैं। तो एक तरीका तो मेरे बच्चे ये है कि भाई हमें पता है कि इकतीस संख्याएं हैं, हर एक में दो दो का डिफरेंस होगा, तो भैया इकतीस में से एक गया तीस, तीस संख्याओं का दो दो के हिसाब से कितना डिफरेंस हो गया साठ। तो यानी फर्स्ट टर्म एफ होगी तो last term F plus sixty होगी। यानी मैं ये कह सकता हूं sir last term minus first term का जो डिफरेंस होगा साठ होगा। हाँ जी बहुत सुंदर। दूसरी चीज सर, सर मैं ये बात भी जानता हूं कि first term plus last term का एवरेज निकालोगे तो वो पूरे कंप्लीट एवरेज के बराबर है सत्तावन, बिल्कुल सही सर। तो first term plus last term क्या हो जाएगा, दो सात चौदह, दो पाँच दस और एक ग्यारह, एक सौ चौदह। तो last term plus first term कितना आ जाएगा एक सौ चौदह। और इसे हम सोल्व कर देंगे, एफ से एफ कट जाएगा, टू एल, इन्हें जोड़ेंगे चार छः एक सात, एक सौ चौहत्तर, दो से काट देंगे मेरे बच्चे तो लास्ट टर्म निकल के आ जाएगा दो अट्ठे सोलह, दो सात चौदह चौदह, यानी लास्ट टर्म आ जाएगी सतासी। यहां रख देंगे सतासी तो फर्स्ट टर्म निकल के आ जाएगी सत्ताईस। फर्स्ट टर्म मेरे बच्चे निकल के आ जाएगी सत्ताईस। हाँ है ना, एक तो बेसिक तरीका है ये। अब दूसरे तरीके की तरफ चलते हैं और ध्यान से देखिए इसी सवाल। मेरे प्यारे बच्चों मुझे एक बात बताइए कि औसत जो होता है, अगर कंजुकेटिव टर्म्स है, कंजुकेटिव नंबर से मेरे प्यारे बच्चों, तो औसत हमेशा बीच वाला नंबर होता है। औसत हमेशा ही बीच वाला नंबर होता है। संख्याएं कितनी है? इकतीस। ओड नंबर है तो इकतीस में एक जोड़ लो अपनी तरफ से, कितना हो गया बत्तीस। बत्तीस का आधा करोगे कितना हुआ सोलह। यानी मैं ये कह सकता हूं सर सोलहवीं संख्या जो होगी, सोलहवीं जो संख्या होगी वो मेरा औसत होगी, सोलहवीं संख्या मेरी औसत होगी। तो ये जो नंबर होगा ना, ये सोलहवीं संख्या होगी, सिक्सटींथ नंबर होगा, सोलहवीं संख्या होगी। आप कहेंगे जी हाँ, आपने कहा था कि सबसे बीच वाली मिडल मोस्ट जो टर्म होती वही मेरे प्यारे बच्चों मेरा औसत कहलाती। बिल्कुल सही बात है सर। किसी भाई को कोई दिक्कत है? नहीं। तो सर सोलहवीं संख्या सत्तावन है। अब सर एक बात बताइए, टोटल नंबर कितने? इकतीस। इकतीस में से पंद्रह संख्याएं आगे होंगी, पंद्रह संख्याएं पीछे में होंगी, पीछे होंगी, और सबसे बीच की संख्या होगी सोलहवीं, क्योंकि तभी तो बीच की हुई। तो मेरे बच्चे अब यहां से सोलहवीं संख्या आपको निकल के आ गई सत्तावन है। तो क्या आप ये नहीं बता सकते कि इससे आगे पंद्रह नंबर है और हर नंबर में दो दो बढ़ाओगे तो पंद्रह नंबर में कितना बढ़ जाएगा? तो आप कहेंगे तीस, क्योंकि भाई यहां हर नंबर में दो दो बढ़ेगा। आप कहें क्यों दो बढ़ेगा? क्योंकि विषम संख्या है, ओड नंबर है, अगर ओड नंबर है तो दो दो बढ़ेगा। तो भैया दो दो बढ़ाओगे तो सत्तावन में तीस जोड़ दो अपनी तरफ से, तो कितना आ जाएगा सत्तासी, यानी लास्ट टर्म सीधा सीधा निकल के आ गया एटी सेवन। हाँ है ना मेरे बच्चे। अगर मैं कहूं पहला टर्म बताओ तो आप कहेंगे सर यहां से यहां तक कितनी नंबर है पंद्रह, और हर नंबर में दो दो जोड़ेंगे तो तीस, तो इसका मतलब फर्स्ट टर्म में तीस जोड़ेंगे तो सत्तावन आएगा, या सत्तावन से तीस घटा देंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा, तो सत्तावन में से तीस घटाएंगे तो ये नंबर आ जाएगा सत्ताईस। क्या आप सहमत हैं या नहीं? जल्दी बताइए। आइए, और मैं आपको कहूं कि भाई कुल मिला के सारी संख्याएं हैं और ये संख्याएं मेरे बच्चे बीस है, ट्वेंटियथ नंबर है, बीस नंबर है, बीस टर्म है, हिंदी में बोले तो बीस पद हैं, बीस नंबर है। बिल्कुल सही है सर। और मैं कह रहा हूं कि इन बीस कंजुकेटिव बीस यहां लिखा हुआ नहीं है, लिखवाता हूं, या अस्सी क्रमागत सम संख्याएं कितनी मेरे प्यारे बच्चों? अस्सी क्रमागत सम संख्या। और मैं कह रहा हूं कि भाई इन अस्सी क्रमागत सम संख्याओं का जो औसत है, जो औसत है वो एक सौ बारह है, एक सौ तेरह है। अस्सी क्रमागत सम संख्याओं का औसत क्या है? एक सौ तेरह।
तो क्या आप मुझे बता सकते हैं सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा, सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा? अगर इनका औसत 113 है तो क्या आप मुझे बड़ा नंबर और छोटा नंबर बता सकते हैं? तो आप कहेंगे सर ध्यान से देखिए, ये फर्स्ट टर्म हुई, ये लास्ट टर्म हुई। सर आप जानते हैं कि 80 नंबर है, हर नंबर में इवन नंबर है तो दो दो का डिफरेंस होगा, तो 80 में से पहली टर्म हटा दे तो बची कितनी, 79 नंबर, और हर नंबर में दो दो का डिफरेंस तो 80 दूनी 160, तो ये आएगा एक सौ अट्ठावन। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि अगर फर्स्ट टर्म एफ है तो लास्ट टर्म हो जाएगी एफ प्लस वन फिफ्टी एट, यानी मैं देसी भाषा में कहूं तो लास्ट टर्म और फर्स्ट टर्म का डिफरेंस आ जाएगा 158। हाँ जी, और वो ये कह रहा है कि इनका औसत 113 है, मतलब first term plus last term का भी एवरेज वही आएगा 113। तो गुना करेंगे तो ये आ जाएगा मेरे बच्चे last term plus first term कितना आ जाएगा 226। आपने कहा जी बिल्कुल सही है। तो जब सोल्व करोगे तो लास्ट टर्म और फर्स्ट टर्म निकल जाएगी यहां से। आपने कहा जी सही है। नहीं, ये सही नहीं है, इस तरीके से नहीं करना। तो कैसे करना है सर? भाई एक बात बताइए, टोटल नंबर ऑफ टर्म कितनी है? तो आपने कहा जी 80। अगर 80 टर्म है तो 80 तो इवन नंबर है। आपने कहा जी हाँ, 80 इवन नंबर है, 80 सम संख्या है। अगर मेरे प्यारे बच्चों 80 सम संख्या है तो मिडल मोस्ट टर्म कैसे निकलेगी सर? तो 80 बटे दो जमा 80 बटे दो जमा एक, ये दो मिडल मोस्ट टर्म बनेंगे। तो 80 बटे दो यानी 40वां पद और मेरे बच्चे 41वां पद, ये दोनों आपके बीच की टर्म बनेंगे। यानी सबसे बीच की जो टर्म होंगी वो होंगे 40वां पद और 41वां पद, ये दोनों हमारी बीच के नंबर होंगे सर। हाँ है ना, ये दो बीच में होंगे क्योंकि इवन नंबर है 80 का, तो इनके बीच वाला जो होगा ना वो मेरा औसत होगा, इनके बीच वाला मेरा औसत होगा। और मेरे प्यारे बच्चों मेरा औसत दे कितना रखा है मैंने 113, औसत दे कितना रखा है 113। तो इस नंबर और इस नंबर के बीच वाला मेरा औसत है, इस नंबर और इस नंबर के बीच वाला मेरे बच्चों मेरा औसत है। आपने कहा जी मान लिया आपकी बात कि इन दोनों के बीच वाला आपका औसत है, तो अगर इन दोनों नंबर के बीच में 113 आ रहा है तो मेरे बच्चों ये नंबर क्या होगा 114, और ये नंबर क्या होगा 112, क्योंकि 112 और 114 के बीच में ही तो 113 आएगा। अरे हाँ है ना, आपने कहा जी बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब मेरे बच्चों आप जैसे निकालना चाहे वैसे निकाल लीजिए। टोटल नंबर कितने मेरे भाई 80, टोटल नंबर कितने 80, तो 40 इधर हो गए, 40 इससे आगे हो गए। अगर 40 इससे आगे हो गए और आपको ये नंबर नहीं भी पता है, कोई भी एक नंबर से आप निकाल सकते हैं, यानी 40 यहां तक हो गए और 40 आगे हो गए। तो मेरे बच्चे अगर इस नंबर को आधार ले लूं तो ये कितने नंबर हो गए 40, 40 में से एक नंबर हटा दूं तो बच्चे कितने 39, और हर नंबर में दो दो जोड़ेंगे तो कितना जुड़ जाएगा 78। तो इसका मतलब ये वाला जो नंबर होगा ये इससे 78 ज्यादा होगा। तो 114 में 78 जोड़ोगे तो आठ चार बारह, सात और एक आठ एक नौ, तो एक सौ बानवे। तो यानी ये जो नंबर होगा मेरे बच्चों वो 192 होगा।
अगर मैं कहूं कि यार ये नंबर बताइए क्या होगा, तो भाई टोटल यहां से यहां तक कितनी टर्म है? 80। 80 में से एक टर्म ही हटा दो, बची कितनी? उनतालीस। मतलब 40 में से एक टर्म हटा दो तो उनतालीस बची, और हर एक नंबर में दो दो का डिफरेंस होगा तो 78 हो गया। तो ये वाला जो नंबर होगा ये अठहत्तर कम होगा, यानी मेरे बच्चे 112 में से अठहत्तर कम होगा, 12 में आठ गया चार और भैया दस सात गया तीन, तो इसका मतलब मेरे बच्चों ये नंबर होगा 34, ये नंबर होगा मेरे प्यारे बच्चों 30। हाँ है ना, बात आई कि नहीं आई समझ में? और आगे आई, मैं कह रहा हूं जी एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नंबर है, ये कुल मिला के संख्याएं आठ है। कितनी संख्याएं जी? आठ। जितने डंडे दिख रहे हैं उतनी ही संख्याएं। और इनका जो औसत है, इनका जो औसत है ये आठ कंजुकेटिव क्रमागत मतलब ओड नंबर है, आठ क्रमागत विषम संख्या है। और जो इनका औसत है वो 140 है, इनका जो एवरेज है वो 140 है। तो मेरे प्यारे बच्चों मुझे फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म बताइए क्या होगी। तो मेरे बच्चों आप सबसे पहला काम एक करेंगे कि सर आठ क्या है, इवन या ओड? तो आप कहेंगे सर आठ तो इवन नंबर है, सम संख्या है। अगर आठ सम संख्या है मेरे बच्चे तो मिडल टर्म कैसे निकलेगी? तो मिडल टर्म यहां इवन में दो निकलेगी, एक तो आठ बटे दो और एक आठ बटे दो जमा एक, ये दो मिडल मोस्ट निकलेगी, यानी फोर्थ टर्म मिडल होगी और फिफ्थ टर्म। तो चौथी और पांचवी जो टर्म होंगी वो मिडल टर्म होंगी, चौथी और पांचवी, तो एक दो तीन चार, तो फोर्थ टर्म और फिफ्थ टर्म, ये दो मेरे प्यारे बच्चों मेरी मिडल मोस्ट टर्म होगी। हाँ जी, तो इनके बीचों बीच जो होगा वो मेरा औसत होगा। और ये सारे नंबर क्या है मेरे बच्चे? तो आप कहेंगे ओड नंबर है। अगर ये सारी विषम संख्या है तो इनके बीचों बीच, इनके बीचों बीच जो होगी वो मेरे मिडल मोस्ट टर्म होगी। तो इनके बीचों बीच क्या आ रहा है? 140। तो इसका मतलब ये नंबर 140 है, तो सर ये 141 रहा होगा और ये एक सौ उनतालीस रहा होगा, क्योंकि एक सौ उनतालीस एक सौ इकतालीस के बीच का ही तो नंबर है 140। आपने कहा जी बिल्कुल सही है। अब मेरे बच्चों ये बताओ टोटल नंबर कितने हैं? आठ। आठ में चार इधर है, चार आ गए, तो चार में से एक हटा दूं तो बचा कितना? तीन। और हर नंबर दो दो बड़ा होगा तो कितना बड़ा हो जाएगा? छह। तो 141 में छह जोड़ा है तो एक सौ सैंतालीस, ये नंबर एक सौ सैंतालीस होगा। यहाँ कितने नंबर है? चार। इस नंबर को हटा दे तो बचे कितने? तीन। हर नंबर में दो दो जोड़े तो कितना है? छह। तो ये वाला नंबर इससे छह छोटा होगा। तो एक सौ उनतालीस में छह गया मेरे बच्चों एक सौ तैंतीस। क्या आप मेरे पॉइंट को समझ पाए जो मैं आपको कहना चाह रहा हूं? अरे हाँ है ना, बहुत सुंदर। अब मेरे बच्चों एक बात और, मैंने यहां नंबर लिखा बीस, पच्चीस, तीस।
मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, औसत बताइए क्या होगा, औसत बताइए क्या होगा। तो आप कहेंगे सर औसत कंजुकेटिव नंबर है, पाँच पाँच का डिफरेंस है, तो औसत होगा सर पच्चीस। बहुत सुंदर। अब मेरे बच्चों मैं आपको ये कह रहा हूं कि यार इसी नंबर में मैं एक और अगली टर्म शामिल कर लेता हूं, बीस, पच्चीस, तीस और तीस से अगली पैंतीस। मेरे प्यारे बच्चों अब औसत निकाल के बताइए क्या होगा, अब औसत निकाल के बताइए क्या होगा। तो आप कहेंगे सर एक दो तीन चार संख्याएं, तो चार बटे दो जमा चार बटे दो जमा एक, यानी सेकंड टर्म हो जाएगी मिडल मोस्ट, और दो एक तीन थर्ड टर्म, यानी सेकंड और थर्ड मिडल में आ जाएंगे। तो सेकंड टर्म ये है मेरे बच्चे, थर्ड टर्म ये है, इनकी मिडल वाली टर्म, तो इनके मिडल वाली टर्म औसत होगी। तो पच्चीस और तीस के बीच में क्या आएगा, सत्ताईस पॉइंट पांच। अगर आप बीच निकालना नहीं जानते हैं तो एक तरीका कि इन दोनों के जोड़ दो, पच्चीस और तीस पचपन, पचपन का आधा कर दीजिए, या पच्चीस और तीस का डिफरेंस पांच, पांच को दो टुकड़ों में बांटोगे तो ढाई ढाई आएगा, तो ढाई इसमें जोड़ दो, ढाई से घटा दो तो मिडल मोस्ट आ जाएगी। तो मैं आपको कहना यह चाह रहा हूं मेरे बच्चे कि अगर नंबर मेरा था बीस, पच्चीस और तीस, तो नंबर के बीच का डिफरेंस कितना था, पांच, नंबरों के बीच का डिफरेंस था पांच। तो अगर मैंने आपको यह कहा कि भाई मुझे इनका औसत बताओ, तो आपने कहा पच्चीस, बिल्कुल सही है सर। अब अगर मैं इसमें एक कंजुकेटिव और जोड़ दे रहा हूं, पैंतीस जोड़ दे रहा हूं, तो यानी यहां पे भी डिफरेंस पांच है। तो मैंने पूछा आपसे कि भाई अब इसका औसत बताइए क्या होगा, तो आपने औसत निकाला तो वो औसत आया सत्ताईस पॉइंट पांच, वो औसत आया सत्ताईस पॉइंट पांच। यानी मेरे बच्चों एक बात मैं जो कहना चाह रहा हूं ये कि अगर ऊपर डिफरेंस पांच पांच है और आप एक एक नंबर बढ़ाते जा रहे हैं, एक एक नंबर बढ़ाते जा रहे हैं, तो मेरे बच्चे औसत में ना, एवरेज में, औसत में जो डिफरेंस ऊपर होता है उसका आधा बढ़ता रहता है, पांच का आधा ढाई, ढाई बढ़ता रहेगा। अब मैं इससे अगला नंबर ले लूंगा ना तो क्या आ जाएगा चालीस, फिर से पांच बढ़ा दिया, क्योंकि कंजुकेटिव नंबर्स की बात हो रही है आज सारी क्लास में, तो अब फिर पांच बढ़ा दिया तो औसत में भी जो होगा ना मेरे बच्चे, जितना डिफरेंस बढ़ता है कंजुकेटिव का उसका आधा, तो पांच बटे दो यानी ढाई, ढाई बढ़ जाएगा, यानी नया औसत तीस हो जाएगा। तो मेरे बच्चों मैं आपको सवाल में कहना ये चाह रहा हूं कि मान लीजिए कोई नंबर है x, अगला नंबर है x प्लस ट्वेल्व, अगला नंबर है x plus twenty four, x plus thirty six and so on. तो मेरे भाइयों मैं आपको कहना ये चाह रहा हूं कि अगर मैं सिर्फ इन दो का औसत पूछूं और मान लीजिए इन दोनों का औसत ए है, इन दोनों नंबर का औसत ए है। अब मैं अगर आपसे कहूं कि भाई मुझे इन तीनों नंबर का औसत बताओ, यानी मैंने एक नंबर कंजुकेटिव और जोड़ लिया, तो आप देख रहे हैं डिफरेंस कितना है बारह। तो अब तीन का औसत जानते हो क्या हो जाएगा, ए प्लस सिक्स, क्योंकि डिफरेंस कितना था बारह बारह का, तो औसत में जितना डिफरेंस है उसका आधा बढ़ेगा। अब यहां मैंने एक और नंबर शामिल कर लिया, मैं कहूं इन सब का औसत बताओ, तो यहां बारह बढ़ गया, तो बारह का आधा छह, तो यानी अगला औसत फिर छह बढ़ जाएगा, छह छह बारह, है ना, समझ पाए। जैसे मैं कहूं अठारह इक्कीस, अठारह इक्कीस, चौबीस और छब्बीस, सत्ताईस, मैं कह रहा हूं मेरे बच्चों इनका औसत ए है। आप निकाल ही सकते हैं इनका औसत, इसमें तो कहां दिक्कत है, लेकिन मैं कह रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों इनका औसत ए है। आपने कहा जी मान लिया इनका औसत ए है। अगर इनका औसत ए है मेरे बच्चों, तो मैं आपसे यह जानना चाह रहा हूं कि अब मैं इसके अगले तीन नंबर इसमें जोड़ दूं, एक दो तीन, अगले तीन कंजुकेटिव में जोड़ दूं। कितने कंजुकेटिव जोड़ दूं मेरे प्यारे बच्चों, अगले तीन कंजुकेटिव जोड़ दूं। तो अब मेरे प्यारे बच्चों सभी का नया औसत ज्ञात करिए क्या होगा। अगर तीन और कंजुकेटिव जोड़ दूं तो नया औसत क्या होगा। तो आपको दिमाग ये दौड़ाना है कि भाई यहां हर एक नंबर में कितना डिफरेंस है, तीन तीन का, तो तीन यहां जुड़ेगा, तीन यहां जुड़ेगा, तीन यहां जुड़ेगा, तो तीन तीन नौ जुड़ गया, तीन डिफरेंस तीन बार जोड़ोगे नौ जुड़ गया। तो सर आंख बंद करके कर लो, औसत में नौ का आधा इंक्रीज होगा, यानी नया औसत ए प्लस नौ बटे दो यानी साढ़े चार होगा। ये मेरे बच्चे नया औसत हो जाएगा, हाँ है ना। मैं अगर आपको कहूं क्या कि भैया बीस चौबीस छब्बीस सॉरी अट्ठाईस बत्तीस, इन सबका जो औसत है वो ए है। मैं कह रहा हूं मेरे बच्चों इन सबका औसत ए है। आपने कहा जी ठीक है। अब मैं यहां आपसे कह रहा हूं इन चारों नंबर का औसत ए है। आपने कहा जी ओके मान ली बात। अब मैं कह रहा हूं इसके बाद मैंने दस और कंजुकेटिव जोड़ लिए, टेन मोर कंजुकेटिव ऐड कर लिए, मोर कंजुकेटिव क्यूटिव शामिल कर लिए, दस और क्रमागत शामिल कर दी, क्रमागत शामिल कर ली, शामिल कर ली। तो मेरे बच्चों ये बताओ कि ये संख्याएं थी, दस और शामिल कर ली, लेकिन क्रमागत ही रहेंगी, ध्यान रखना। तो मेरा नया औसत क्या होगा? तो आप कहेंगे सर यहाँ हर एक नंबर में कितना बढ़ रहा है, चार चार, तो हर एक नंबर में चार बढ़ रहा है, दस और नंबर बढ़ाओगे तो कितना बढ़ जाएगा, चालीस। दस और बढ़ाओगे कितना बढ़ जाएगा बाबू, चालीस। अरे हाँ है ना। तो भैया नया औसत जो होगा वो चालीस का आधा, यानी नया औसत ए प्लस बीस होगा। ये मेरे प्यारे बच्चों नया औसत होगा। समझिए।
मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। मेरा नया बैच 5 मई 2023 से स्टार्ट हो रहा है। मैं इस बैच में आपको ए से लेके जेड तक, जीरो से लेके हीरो तक हर एक छोटी से छोटी चीज बारीकी से समझाऊंगा और किसी भी कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम को आप आसानी से क्लियर कर पाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों, इस बैच में आपको क्या-क्या चीजें मिलती हैं। पहली चीज, सारी की सारी लाइव क्लासेस मिलती हैं। दूसरी, वो लाइव क्लासेस आपके पास अगले एक साल तक रिकॉर्डेड रहने वाली हैं। तीसरी चीज, आपकी प्रैक्टिस बैचेज भी इसी के अंदर मिलेगा। चौथी चीज, यहां आपको लाइव डाउट सेशन मिलेगा। पांचवी चीज, आपको यहां पर free of cost test series provide कराई जाती है। थैंक यू मेरे बच्चे। तो आइए मेरे प्यारे बच्चों, अब कुछ बेसिक बेसिक फार्मूलों पे डिस्कशन कर लेते हैं। सवाल में कह रहा है कि what is the sum of first n natural number, पहली एन प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा। तो मेरे बच्चे, पहली एन प्राकृतिक संख्याओं का योग से मेरा मतलब है जैसे एक, दो, तीन, चार, ऐसे ही एन नेचुरल नंबर है। तो नेचुरल नंबर है मतलब कंजुकेटिव है, क्रमागत है। तो मेरे प्यारे बच्चों, n sum of n first n natural number का सम होता है n into n plus one by two. जैसे अगर मैं आपको कहूं कि यार एक, दो, तीन, यार मुझे कुल मिला के उनचास, पहले उनचास नेचुरल नंबर का सम बताइए, पहली उनचास प्राकृतिक संख्याओं का योग बताइए। तो आप क्या कहेंगे कि सर इसका सूत्र लगाइए n into n plus one by two, हाँ या ना। तो सर उनचास, एन की वैल्यू उनचास है, उनचास में एक जोड़ा पचास, पचास को दो से भाग देंगे, आंसर आ जाएगा। क्या आप मेरी बात समझ पाए? आपने कहा जी बिल्कुल सही है। तो मेरे बच्चों ऐसे ही sum of first n natural number हुआ n into n plus one by two. अब मैं आपसे जानना चाह रहा हूं एवरेज क्या होगा, एन नेचुरल नंबर का एवरेज क्या होगा। तो आप कहेंगे कि भाई सारे आंकड़ों का योग करो, तो सर सारे आंकड़ों का योग आया n into n plus one by two. अच्छा आंकड़े कितने आए सर? आंकड़े हैं एन, तो सर एन से एन काटोगे तो औसत आ जाएगा n plus one by two, औसत आ जाएगा मेरे बच्चे n plus one by two. हाँ जी। दूसरी बात, एक बात मुझे ये भी समझाओ कि मेरे दोस्त, अगर मैं आपको ये कह रहा हूं कि भाई ये एन प्राकृतिक संख्या है, तो इसका मतलब आप ये भी कहेंगे कि सर ये कंजुकेटिव नंबर भी हुए। बिल्कुल हुए सर, क्रमागत संख्याएं, लगातार संख्याएं। तो सर अगर लगातार संख्याएं हैं तो उनका औसत निकालने का सूत्र क्या हुआ? तो सर उसका सूत्र हो जाएगा first term plus last term बटे दो, यानी जो पहले और आखिरी का औसत होगा ना वही सभी का भी औसत होगा। तो औसत का डायरेक्ट सूत्र भी आ गया n plus one by two. यानी अगर मेरे बच्चे मैं सवाल में आपसे कह दूं कि भाई पहली उनचास प्राकृतिक संख्याएं, पहली उनचास प्राकृतिक संख्याएं, तो इनका औसत ज्ञात करिए क्या होगा। तो एक तो आप डायरेक्ट सूत्र इस्तेमाल करें n plus one by two, या दिमाग अपनी तरफ से भी दौड़ाएं कि यार पहले और आखिरी दे ही रखी है, जोड़ के दो से भाग दे दो, ये औसत आ जाएगा सर पच्चीस। अरे हाँ है ना मेरे प्यारे बच्चों, किसी भाई को कोई दिक्कत है नहीं? तो मैं इनके फार्मूले भी लिखवाता चला जा रहा हूं जो रिजल्ट है, और इनको समझाता भी जा रहा हूं। अब यानी ये समझा दिया कि भाई n प्राकृतिक संख्याओं का औसत होगा n plus one by two, n plus one by two.
अब हटवाई। अब आ रहे मेरे बच्चे sum of square of first n natural number, पहली एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, जैसे एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग और ऐसे ही मेरे बच्चे एन का वर्ग। तो सर इसका फार्मूला होगा n into n plus one into two n plus one by six. ये होता है उनके योग का सूत्र। अगर मुझे इनका औसत निकालना है तो औसत के लिए क्या करूंगा, एन से भाग दे दूंगा, एन से एन कट जाएगा तो बचेगा n plus one into two n plus one by six. तो ये मेरे प्यारे बच्चों पहली एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत होगा। It is the average of it is the average of square of first n natural number, पहली एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत होगा ये। ये मेरे प्यारे बच्चों उनके वर्गों का औसत होगा n plus one into two n plus one by six. Is it okay? अब आ जाइए मेरे बच्चे इसको करिए। तो आप कहेंगे कि सर ये क्या लिखा हुआ है, तो मेरे बच्चों ये लिखा हुआ है आपका पहली एन प्राकृतिक संख्याओं का क्यूब, तो एक का क्यूब जमा दो का क्यूब जमा तीन का क्यूब और ऐसे ही एन क्यूब। तो मेरे बच्चों इसका सूत्र होता है n into n plus one by two का होल स्क्वायर, यानी सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा एन का square into n plus one का होल स्क्वायर और दो का वर्ग मेरे बच्चे चार, हाँ है ना, ये बना सूत्र। अब मुझे इनका औसत निकालना है, तो औसत कैसे निकाले, सारे आंकड़ों का योग कर लो, ये आ गया बटे आंकड़ों की संख्या एन, एन से इसे काटोगे तो बचेगा n into n plus one का स्क्वायर बटे चार, n into n plus one का स्क्वायर बटे चार, हाँ है ना, क्या आप सहमत है इससे? बिल्कुल। अब आते हैं मेरे बच्चे, क्यूब का मैंने समझा दिया औसत का। अब आते हैं sum of first n natural odd number, पहली एन विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग बताइए, पहली एन विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग बताइए। तो पहली एन विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग जो होता है वो होता है एन स्क्वायर। तो हमें औसत निकालना है, तो औसत निकालने के लिए क्या करेंगे, इसको एन से भाग देंगे। तो मेन और मोटी बात यह है कि पहली एन विषम प्राकृतिक संख्याओं का औसत होगा एन, हाँ जी। और ऐसे ही मेरे बच्चे पहली n sum of first n natural even number हुआ n into n plus one. तो मेरे बच्चे अगर मुझे इनका औसत निकालना है तो एन से भाग दे देंगे, तो हम कह देंगे कि सर एवरेज जो होगा, average of first n natural even number वो हो जाएगा मेरे बच्चे डायरेक्ट एन प्लस वन। क्या आप सहमत हैं इस बात से? देखिए ध्यान से। अब मेरे बच्चों इन पे कुछ सवाल ले लेते हैं और कोशिश करते हैं। जैसे ये सवाल कह रहा है पहली तेरह विषम प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा। तो अभी मैंने लिखाया आपको कि average of first n natural odd number, odd number, तो डायरेक्ट इनका आंसर एन ही होता है। तो इसका आंसर मेरे बच्चे क्या हो जाएगा, तेरह ही हो जाएगा। कहता जी पहले सत्रह प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत ज्ञात करिए। तो आपको निकालना है average of square of first n natural number, तो उसका सूत्र था n plus one into two n plus one by six.
तो ये हो जाएगा n plus one into two n plus one by six. तो एन की वैल्यू मेरे बच्चों सत्रह, सत्रह और एक अट्ठारह, सत्रह दूनी चौंतीस और एक पैंतीस बटे छः करेंगे तो छः ती अट्ठारह, पैंतीस तीये एक सौ पाँच। तो मेरे बच्चे इनका एवरेज आ जाएगा कितना, एक सौ पाँच। हाँ है ना। करिए मेरे बच्चे, कहता है प्रथम सौ विषम संख्याओं का औसत ज्ञात करिए। Average of first hundred odd number, first hundred odd number. तो अभी इसका फार्मूला लिखा है कि भाई पहले एन ओड नंबर का जो एवरेज होता है वो नंबर खुद होता है, यानी हंड्रेड ही होगा। हाँ जी, और पहले एन इवन नंबर होंगे तो मेरे बच्चे उनका औसत एन प्लस वन होता है। इवन का एन प्लस वन, ओड का एन ही रह जाता है। समझ पाए कि नहीं? अब आइए आगे बढ़ते हैं। करिए मेरे प्यारे बच्चों, क्वेश्चन में कह रहा है ग्यारह और तिरसठ के बीच की सम संख्याओं का औसत ज्ञात करो। तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों ग्यारह और तिरसठ के बीच क्या कह रहा है, बीच। बीच का मतलब जानते हो, बिटवीन का मतलब। बिटवीन का मतलब ये हुआ बाबू, ना तो आप ग्यारह लेंगे, अबे तू हट, ना तो आप ग्यारह लेंगे और ना ही मेरे बच्चे तिरसठ लेंगे, इनके बीच का इवन नंबर। तो ग्यारह से अगला इवन नंबर बारह, बारह से अगला इवन नंबर चौदह, और इसी तरह चलता चला जाएगा। और तिरसठ से छोटा इवन नंबर क्या होगा, तो आप कहेंगे सिक्सटी टू। कहता जी इनका औसत निकाल के बताइए। तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, अगर क्रमागत संख्याएँ तो औसत क्या होता है, पहले और आखिरी के जोड़, बारह जमा बासठ, यानी इनका जो औसत होगा वही मेरा सही औसत होगा। तो ये छह, ये इकतीस, सैंतीस आंसर आ गया। तो औसत आ जाएगा मेरे बच्चे थर्टी सेवन। करिए मेरे बच्चे, कह रहा है जी the average of certain first consecutive even natural number. कह रहा है जी पहले सर्टेन को मैं एन मान लेता हूं आपको समझाने के लिए कि भाई पहली एन लगातार सम संख्याओं का औसत 101 है। तो मुझे मेरे बच्चों ये बताओ कि पहली एन लगातार सम संख्याओं का औसत होता क्या है? तो आप कहेंगे सर अभी आपने लिखा है एन प्लस वन और ये एवरेज दे रखा है 101, तो यहां से सोल्व करोगे मेरे बच्चे तो एन की वैल्यू आएगी 100। इसका मतलब पहली 100 सम प्राकृतिक संख्या है, फर्स्ट 100 इवन नेचुरल नंबर है। तो लिखोगे तो क्या आएगा, पहला संख्या 2, फिर 4, फिर 6, ऐसे चलेंगे। हाँ है ना? क्या आप मेरी बात से सहमत है या नहीं है? और सबसे सौवीं जो होगी मेरे बच्चे वो होगी 200। जल्दी से ध्यान से देखें भाई, उसने यहां से n की वैल्यू निकल गई कितनी, सौ। उसने कहा कि पहली n प्राकृतिक सम संख्याओं का जो औसत है वो 101 है। तो सम ना average of first n even number होता है n प्लस वन, उधर रखा है 101, तो n की वैल्यू 100, यानी 100 नेचुरल नंबर है, पहले 100 नेचुरल नंबर है। अब उसने पूछा कि हमसे, कहता है जी इनका योग निकाल के बताइए क्या होगा। तो मेरे बच्चे ये बेसिकली एपी बन गई और सम ऑफ एन टर्म्स का फार्मूला होता है एन बाई टू इंटू में first term plus last term. तो मेरे प्यारे बच्चों एन की वैल्यू 100 टर्म है, हमें पता है 100 पद हुए, तो 100 बटे दो पचास आया, पहला टर्म है 2 और आखिरी टर्म है 200, तो यह आया 202। तो गुना कर देंगे जीरो पाँच दूनी दस, हाँ जी, और पाँच दूनी दस, दस हजार एक सौ। तो ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर हो गया। हाँ है ना? करिए मेरे बच्चे, करिए जी। तो सवाल में कह रहा है कि पांच क्रमागत संख्याओं A B C D E का औसत 48 है। मेरे बच्चे दो शब्दों पे विशेष रूप से जोर देना है। पहली चीज तो ये कि क्रमागत होने चाहिए, कंजुकेटिव होने चाहिए, वो उसने दे दिए, हाँ है ना। दूसरी बात ये कि भाई नंबर है A B C D E, तो इनका जो औसत होगा वो हमेशा कौन सा होगा, बीच वाला। और संख्याएं कितनी है जी, पांच, तो पांच में एक जोड़ा छह, छह का आधा करोगे मेरे बच्चे तीन, यानी तीसरी संख्या मेरा औसत है और तीसरी संख्या दे रखी है 48, यानी औसत दे रखा है 48। तो ये 48 है, ये उनचास होगा, ये 50 होगा, ये 48 है, ये 47 होगा, ये 46 होगा। तो कह रहा है पहले और आखिरी का प्रोडक्ट करके बताइए क्या होगा। तो गुना कर देंगे मेरे बच्चे, जीरो पांच छह तीस, पांच चौक बीस और तीन तेईस, तेईस सौ मेरा आंसर। हाँ है ना? कमेंट करके बताओ मेरे बच्चों सही समझ में आ रहा है कि नहीं।
करिए मेरे बच्चे। तो सवाल में कह रहा है कि what is the average of the square of the first 90 natural number, पहली एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होता है? तो आप कहेंगे sir n plus one into two n plus one by six. Sir formula लिखवाया आपने। अब एन की वैल्यू क्या दे दी मेरे बच्चे? 19। तो ये हो गया 19 और एक 20, ये 19 दूनी 38 और एक उनतालीस बटे छः। अब मेरे बच्चे 2 से काटेंगे 3 आएगा, 10 आएगा, और 3 से काटोगे 13 आएगा। 13 ढाई कितना आ गया? 130। तो आंसर आया मेरे बच्चों 130। हाँ है ना? करिए मेरे बच्चे इस सवाल को। कहता है पहली उनचास संख्याओं के घनों का औसत ज्ञात करिए, average of cube of first 49 positive integers. तो मेरे बच्चों क्यूब पहले एन नंबर्स, मतलब पहले एन नेचुरल नंबर के क्यूब का एवरेज अगर आपसे पूछा जाए तो फार्मूला लिखवाया था n into n plus one का स्क्वायर मेरे बच्चों अपॉन में 4। तो एन की वैल्यू क्या है? उनचास। तो ये उनचास हो गया मेरे बच्चे, उनचास और एक पचास, पचास का और पच्चीस सौ, पच्चीस सौ को 4 से भाग दे देंगे मेरे बच्चे, तो यह हमारा आंसर आ जाएगा। हाँ है ना, ये मेरे बच्चे मेरा आंसर आ जाएगा पक्का। आप इसको लिखना चाहें तो इसको ऐसे लिख लीजिए, 2500 को 25 गुना 100 लिख लीजिए, 4 से काटेंगे तो 25 आएगा, 25 25 625, 625 को उनचास से गुना करेंगे हमारा आंसर आएगा। देखिए मेरे बच्चे, अगर आपको कैलकुलेशन में दिक्कत हो रही है तो आप इस तरह से समझिए इसको कि भाई हमें कुल मिला के निकालना क्या है, तो 625 गुना उनचास निकालना। हाँ जी सर, ये निकालना। अगर आपको इस कैलकुलेशन में दिक्कत महसूस हो रही है कि सर इसको कैसे क्रैक करें, तो एक बेसिक फंडा बताइए। अगर इस उनचास की जगह मेरे बच्चों में 50 लिख दूं तो आपको दिक्कत है? आप कहेंगे हाँ दिक्कत तो है, लेकिन उस दिक्कत का समाधान कर देंगे। यानी मैंने क्या किया कि इसे 50 माइनस एक लिख दिया, उनचास को मैंने 50 माइनस एक लिख दिया, तो बात तो उनचास ही रह गई।
अब ये बताओ, यहां उनचास था ना, तो उनचास को मैंने पचास माइनस एक लिख दिया, तो यानी मैं पहले क्या कर रहा हूं, इसे पचास से गुना कर रहा हूं। अच्छा, पचास को मैं पांच गुना दस लिख दूं तो भी आपको दिक्कत नहीं होगी? आप कहेंगे नहीं होगी। बेटा ये क्या है, पांच की पावर चार, पांच की पावर चार छह सौ पच्चीस, और ये क्या हो गया पांच की पावर एक, तो ये हो गया पांच की पावर पांच, पांच की पावर पांच होता है इकतीस सौ पच्चीस, और आखिर में ये जीरो, यानी छह सौ पच्चीस को पचास से करोगे तो इकतीस दो सौ पचास आएगा। लेकिन छह सौ पच्चीस को एक से करोगे तो छह सौ पच्चीस घटाना होगा, हाँ है ना। तो पहली बात तो आंसर के आखिर में पच्चीस आएगा, हाँ है ना, और बारह में से छह गया छह, यानी छह सौ पच्चीस आना चाहिए ऑप्शन के आखिर में, तो छह सौ पच्चीस यही है, तो ये मेरा आंसर हो गया। ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर है ऑप्शन ए। करिए मेरे बच्चे। मेरे प्यारे बच्चों आप सभी को नमस्कार। मेरा नया बैच 5 मई 2023 से स्टार्ट हो रहा है। मैं इस बैच में आपको ए से लेके जेड तक, जीरो से लेके हीरो तक हर एक छोटी से छोटी चीज बारीकी से समझाऊंगा और किसी भी कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम को आप आसानी से क्लियर कर पाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों इस बैच में आपको क्या-क्या चीजें मिलती हैं। पहली चीज, सारी की सारी लाइव क्लासेस मिलती हैं। दूसरी, वो लाइव क्लासेस आपके पास अगले एक साल तक रिकॉर्डेड रहने वाली हैं। तीसरी चीज, आपकी प्रैक्टिस बैचेज भी इसी के अंदर मिलेगा। चौथी चीज, यहां आपको लाइव डाउट सेशन मिलेगा। पांचवी चीज, आपको यहां पर free of cost test series provide कराई जाती है। थैंक यू मेरे बच्चे। कह रहा जी फर्स्ट 93 नेचुरल नंबर का एवरेज बताइए। तो मेरे बच्चे आंसर होगा क्या, n plus one by two. आपने कहा जी हाँ। तो तिरानवे और एक चौरानवे बटे दो, ओ तेरी माफ करना, चौरानवे बटे दो, तो चौरानवे को दो से भाग दोगे तो आंसर आ जाएगा मेरे बच्चे 47। कितना आएगा 47। बताइए दोस्त। करिए जी। प्राकृतिक संख्याएं शुरू होती है मेरे बच्चे एक से, एक दो तीन चार पांच ऐसे। और जो होल नंबर होते हैं जिन्हें हम पूर्ण संख्या कहते हैं, तो पूर्ण संख्याएं जो शुरू होती है मेरे बच्चों वो जीरो से शुरू होती है, जीरो एक दो तीन। तो बेसिक डिफरेंस क्लियर रखना। तो सवाल ने हमसे कहा कि प्रथम दस पूर्ण संख्याएं, तो पहली दस पूर्ण संख्याएं लिखोगे ना तो उसमें जीरो भी लिखोगे, जीरो एक दो तीन और इस तरह से। अब लास्ट नंबर क्या होगा जानते हो? नौ, क्योंकि नौ नंबर तो ये हो गया और एक नंबर ये तो हो गया ना दस। अब कह रहा है जी इनका औसत बताओ। तो मेरे बच्चों सिंपल एक काम कर लो, सिंपली बहुत आसान सी चीज है कि हम इनका जोड़ निकाल सकते हैं यहां से यहां तक का। आप कहेंगे हाँ। क्या होता है sir sum of first ten natural number का? सर वो होता है एन। बाकी कंजुकेटिव है तो आपको शायद उतनी जरूरत पड़ेगी नहीं कंजुकेटिव में इस चीज की, आप आसानी से सोल्व कर देंगे। कैसे करेंगे कंजुकेटिव में बताओ? लगातार नंबर है ना, तो आपने कहा हाँ, तो पहला और आखिरी जोड़ो तो नौ आया, नौ को दो से भाग दे दो, साढ़े चार है ऑप्शन में, तो वो मेरा आंसर आ गया। कंजुकेटिव नंबर है मेरे बच्चे। बताओ मेरे भाई सही है अगला। भाई कंजुकेटिव नंबर हो गया ना जीरो से लेके नौ तक, तो एवरेज अगर लगातार नंबर है तो पहला और आखिरी को का जो औसत होगा वही सभी का भी औसत होगा। कह रहा जी एक और बीस के बीच की अभाज्य संख्याएं ज्ञात कीजिए। एक और बीस के बीच की, बिटवीन की बात कर रहा है, मतलब ना तो एक शामिल होगा ना ही बीस शामिल होगा, और वैसे भी प्राइम नंबर है भी नहीं, ना एक है प्राइम नंबर ना बीस है। तो भैया एक के बाद प्राइम नंबर क्या आता है? दो, फिर क्या आता है तीन, फिर क्या आता है पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह और फिर आता है मेरे बच्चे उन्नीस। एक से बीस तक यही प्राइम नंबर होते हैं और इनकी संख्या होती है मेरे बच्चों आठ। अब हमें इनका औसत निकालना है, तो औसत निकालना है तो इनका जोड़ कर लेंगे। तो जोड़ करते हैं तो देखो दो और तीन पाँच और पाँच दस, सात सत्रह और एक अट्ठारह, अट्ठारह और तीन इक्कीस, इक्कीस और सात अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ सैंतीस का सात हासिल तीन, तीन और एक चार और एक पाँच और एक छः और एक सात सतहत्तर, बटे नंबर कितने मेरे बच्चे आठ, आठ से भाग देंगे तो आठ नहीं बहत्तर, पाँच बटे आठ। ये मेरे मेरे प्यारे बच्चों हमारा औसत हो गया नौ सही पाँच बटे आठ। हाँ जी करिए मेरे बच्चे। कह रहा है find the average of five odd multiple of three. कहता है तीन के पहले पांच ओड मल्टीपल बताइए। मल्टीपल मतलब ये हुआ मेरे बच्चे जैसे तीन गुना एक, अगला होगा तीन गुना तीन, तीन गुना पांच, तीन गुना सात, ऐसे।
तीन गुना नौ। आप कहें सर ऐसा क्यों, तीन गुना दो भी तो होगा? हाँ होगा, लेकिन ये इवन मल्टीपल हो जाएगा। उसने पूछा तीन के प्रथम पांच विषम गुणजों की संख्या ज्ञात, मतलब औसत निकालिए। तो सबसे पहले तो दिमाग में ये सेट करिए कि ये ओड मल्टीपल का मतलब क्या है। आइए मेरे बच्चे, आपने कहा जी बात तो सही है कि ये तीन के ओड मल्टीपल यही बने, तो ये तीन हुआ, ये नौ हुआ, ये पंद्रह हुआ, ये इक्कीस हुआ और ये सत्ताईस हुआ। तो मेरे बच्चे कंजुकेटिव नंबर है, देखो डिफरेंस कितना आ रहा है, बराबर बराबर आ रहा है। तो एवरेज निकालने का सिंपल फंडा, फर्स्ट और लास्ट का औसत निकाल लो, वही हमारा आंसर होगा। तो आंसर आएगा मेरे बच्चे पंद्रह। करिए मेरे बच्चे, इक्कीस से उनतालीस तक सभी प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा? तो मेरे बच्चे इक्कीस से शुरू कर रहे हो और कहां तक जा रहे हो, उनतालीस तक। बीच में तो बोला नहीं, शामिल करने को कहा, कह रहे इनका एवरेज बताइए। तो अगर कंजुकेटिव नंबर है तो एवरेज क्या होगा, पहले और आखिरी का जो औसत होगा वही सबका भी औसत होगा। तो ये हुआ चालीस बीस साठ, साठ का आधा तीस, तो मेरे प्यारे बच्चों औसत होगा तीस। हाँ है ना। करिए मेरे बच्चे, देखिए कहता है जी पांच क्रमागत विषम संख्याएं, पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत सत्ताईस है। तो अगर मेरे बच्चे पांच संख्याएं हैं तो एक जोड़ोगे तो बटे दो करोगे तो तीन आएगा, यानी जो थर्ड नंबर होगा वो मेरा एवरेज होगा। थर्ड नंबर ये है और इसकी वैल्यू उसने दे रखी है सत्ताईस है। तो अगर मेरे बच्चों ये सत्ताईस है और नंबर मुझे ओड ही चाहिए तो ये सत्ताईस है तो ये उनतीस होगा तो ये इकतीस होगा, और ये पच्चीस होगा तो ये कितना होगा, तेईस। तो कह रहा है तेईस और इकतीस का मल्टीप्लिकेशन करके बताइए क्या होगा। तो आपको गुना नहीं करना, आपको यूनिट डिजिट से पकड़ना है कि भाई तेईस गुना इकतीस करेंगे तो तीन एकम तीन, आखिरी डिजिट एक तीन आना चाहिए। तो आखिरी डिजिट तीन कहाँ आ रहा है, सी में। हाँ है ना मेरे बच्चे, बहुत सुंदर।
करिए मेरे बच्चे। कहता है 104 और 148 के बीच की सभी बिटवीन, कहता है सारे इवन नंबर का एवरेज निकाल के बताइए क्या होगा। तो मेरे बच्चे ना तो आप 104 ले सकते ना 148, तो 104 से अगला 106 होगा और 148 से पहला मेरे बच्चों 146 होगा। हाँ है ना। वैसे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर आप एवरेज ही निकालने की बात कर रहे हैं तो 104 और 148 का भी औसत वही होगा, 106 और 146 का औसत भी वही होगा, लेकिन एग्जैक्ट डाटा लेते हैं। तो मेरे बच्चे 106 लगातार संख्याएं हैं सारी की सारी, तो क्या किया जाए? तो भैया औसत निकालना है तो कैसे निकले सर? 106 जमा 146 बटे दो, दो से काटेंगे ये बावन आ जाएगा ना, तिरपन आ जाएगा, और दो से काटेंगे तो दो सात चौदह तिहत्तर, तीन तीन छः सात पाँच बारह, एक सौ छब्बीस है ऑप्शन में। तो मेरे बच्चे हमारा आंसर हो जाएगा 126। हाँ है ना। करिए मेरे बच्चे। देखिए जो बेसिक सीखा है ना उससे बाहर कुछ नहीं है, बिल्कुल जीरो से सवार शुरुआत कर रहा हूं, हर बच्चे को समझ में आएंगी, धीरे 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 सारा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूंगा। कह रहा जी 44 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत, यानी मेरे बच्चे कितने नंबर है, 1 2 3 4 5 ऐसे चलते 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 44 नंबर आएंगे बीच में ना, टोटल 44 नंबर है। तो और 44 के 44 मेरे ओड है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे समझना होगा कि n अगर इवन हो, n अगर इवन हो तो औसत जो होगा वो n बाई टू एथ और n by two plus one th, इन दोनों टर्म के बीच का हिस्सा होगा। तो n, n की वैल्यू 44 है, 44 का आधा 22वीं, यानी जो 22वां पद होगा ट्वेंटी सेकेंड टर्म होगी, और जो मेरे बच्चे 23वां पद होगा ट्वेंटी थर्ड टर्म जो होगी, उनके बीच वाला मेरे प्यारे बच्चों मेरा औसत होना, उनके बीच वाला मेरा औसत होना। आप कहेंगे जी हाँ, इन दोनों के बीच में, और दोनों ओड नंबर हैं, दोनों के दोनों ओड है क्योंकि ये लगातार विषम संख्या है, तो इनके बीच का औसत होगा और औसत दे रखा है 144, इसका मतलब ये नंबर 143 होगा और ये नंबर मेरे बच्चों 145 होगा। किसी भाई को दिक्कत है? नहीं, थोड़ी देर पहले यही बेसिक समझाता आ रहा हूँ। आपने कहा जी हाँ, तो कह रहा सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करिए मेरे बच्चे क्या होगी। हाँ है ना, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए क्या होगी। तो ये बताओ 44 संख्याएं थी, 44 में से 22 इधर होंगी, 22 आगे होंगी। आपने कहा जी बिल्कुल सही है, 22 में से एक ही हटा दी तो आगे कितनी बची 21, और हर नंबर में दो दो का गैप करोगे तो कितना गैप हो गया 42 का, तो 145 में 42 जोड़ दो तो 5 और 2 7, 4 4 8, तो यानी ये नंबर 187 होगा। ये नंबर क्या होगा 187।
करिए मेरे बच्चे, कह रहा है 222 और 225 50 के बीच सभी सम संख्याओं का औसत ज्ञात करो। तो 222 से अगली होगी 224 मेरे बच्चे, और 250 से छोटा होगा 248। कहता है जी इनका औसत निकालो, तो मेरे बच्चे इन दोनों को जोड़ के दो से भाग दे देंगे, तो आठ चार बारह, चार दो छह एक सात, दो और दो चार, चार सौ बहत्तर का आधा यानी 236। ऑप्शन सी मेरे बच्चे सही है। हाँ है ना। अगर मैं यहां पे भी एक क्रम जोड़ दूं और यहां पे भी एक क्रम जोड़ दूं तब भी मेरे बच्चे मेरा औसत सेम ही आना है, क्योंकि एवरेज कंजुकेटिव नंबर है। तो एवरेज निकालने का फंडा यही है कि पहला और लास्ट टर्म का जो औसत होगा वही मेरा फाइनल औसत होगा। करिए मेरे बच्चे, कह रहे हैं 113 से एक सौ उनसठ तक की सभी विषम संख्याओं का, तो भैया कंजुकेटिव नंबर है तो जोड़ दो 113 जमा एक सौ उनसठ का जो औसत होगा वही मेरे इन सारे नंबर का औसत होगा। हाँ है ना, पक्का। बताइए मेरे बच्चे, 9 के प्रारंभिक 20 गुणजों का औसत ज्ञात कीजिए। तो 9 के मल्टीपल तो 9 एकम 9, 9 दूनी 18, 9 तीन सत्ताईस और ऐसे चलते चलते बीसवां मल्टीपल होगा 9 गुना 20 एक सौ अस्सी। तो कंजुकेटिव नंबर है, हाँ जी बिल्कुल है। तो सर औसत चाहिए, कैसे निकले सर? दोनों के जोड़ का आधा, तो 9 जमा एक सौ अस्सी का आधा, तो भाई एक सौ अस्सी का आधा नब्बे और 9 का आधा साढ़े चार, तो नब्बे और साढ़े चार साढ़े चौरानवे, तो मेरे बच्चों औसत आएगा साढ़े चौरानवे। हाँ है ना, हाँ जी बिल्कुल सही है सर। मेरे बच्चों एक बार इस सवाल को देखिए, बहुत प्यारा सवाल है और बहुत आसान सा सवाल है। कहता है the average of any two zero double four real number is zero. किसी भी 2044 वास्तविक संख्या लेनी है, रियल नंबर लेना है, और उन सबका जो औसत आ रहा है मेरे बच्चे वो शून्य आ रहा है। तो कह रहा है कि ये बताओ कि इनमें से मैक्सिमम कितने नेगेटिव नंबर ले सकते हैं। भाई औसत जीरो आने का मतलब ये है कि औसत का फार्मूला होता है सम ऑफ ऑब्जर्वेशन अपॉन में नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या बराबर आता है औसत। अब मेरे बच्चों औसत की वैल्यू है जीरो, आंकड़ों की संख्या 2044 है, 2044 है। तो ये तो बात तुरंत समझ में आ गई कि भाई जीरो तो औसत तभी निकाला जा सकता है जब सभी आंकड़ों का योग जीरो आए, सभी आंकड़ों का योग जीरो आए। तो कह रहा है जी योग जीरो लाना है सभी आंकड़ों का, तो कितनी अधिकतम संख्या नेगेटिव ली जा सकती है, कितनी 2044 में से कितनी मैक्सिमम संख्या नेगेटिव ली जा सकती है। तो पहला मन तो ये करेगा कि 2044 सारी की सारी नेगेटिव ले लो, लेकिन मेरे बच्चे सारी नेगेटिव वैल्यू का जोड़ कभी भी जीरो नहीं बनेगा। जीरो तभी बनता है जब नेगेटिव पॉजिटिव टकराएंगे और कट के जीरो आएगा। तो और मुझे मैक्सिमम नेगेटिव चाहिए, तो मैं ये ना करूं कि 2043 तो ले लूं सारी नेगेटिव नंबर, ये सारे नेगेटिव नंबर ले लूं, हाँ है ना, और एक जो संख्या बच गई वो ले लेता हूं पॉजिटिव। मान लीजिए नेगेटिव सारी संख्याओं का जोड़ एस आया, माइनस एस आया इनका जोड़, तो इस इस वाले नंबर को एस ले लूंगा तो प्लस एस और माइनस एस कट के क्या उत्तर आ जाएगा, जीरो। तो यानी अधिकतम जो नेगेटिव हो सकती है वो 2043 हो सकती है। करिए मेरे बच्चे, कह रहा है जी 10 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत 20 है, 10 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत 20 है, प्रथम पांच संख्याओं का औसत ज्ञात करिए क्या होगा, बताइए मेरे बच्चे। देखिए मेरे बच्चे, हमें ये बात पता है कि कुल मिला के 10 नंबर है, 1 2 3 4 5 6 7, ऐसे 10 नंबर है कुल मिला के। और अगर n की वैल्यू 10 है, इवन नंबर है, ये समझा रखा है, अगर n की वैल्यू इवन नंबर है तो जो एवरेज आता है वो n by two th term होती है, और इससे एक बड़े वाली टर्म, इससे अगले वाली टर्म होती है n plus two plus one th term, इनका औसत होता है। तो 10 का आधा 5, यानी अगर ये पांचवी टर्म है मेरे बच्चे, ये फिफ्थ टर्म है और ये सिक्स टर्म है, तो फिफ्थ टर्म और सिक्स टर्म का जो औसत होगा वो मेरे बच्चे मेरा आंसर होगा। तो फिफ्थ टर्म और सिक्स्थ टर्म का जो औसत है मेरे बच्चे वो उसने दे रखा है कितना, 20। ये क्या है, 20। अच्छा नंबर कैसे है मेरे भाइयों, तो आप कहेंगे जी विषम संख्या है। The average of 10 consecutive number is 20। अच्छा यहाँ गड़बड़ है, इंग्लिश में नहीं लिखा तो मैं लिख देता हूँ, the average of 10 consecutive odd number.
विषम संख्या। कहता है दस क्रमागत विषम संख्याओं का औसत बीस है। तो ये बीस है मेरे बच्चे, तो ये सीधी बात है, ये उन्नीस रहा होगा, ये इक्कीस रहा होगा, तभी तो ये बीच का आया। हाँ जी, अब ये बताओ मुझे कि ये उन्नीस है तो ये कितनी रही होगी, सत्रह, तो ये कितनी रही होगी, पंद्रह। बिल्कुल सही। अब सवाल में ये कह रहा है कि इस पूरे ग्रुप में से अगर हम शुरुआत की पांच संख्याएं ले लें, अगर हम पहली पांच संख्या ले लें, तो पहली पांच संख्याएं ले लें तो ये सब हट जाएगा, बिल्कुल। तो अगर पांच संख्याएं मेरे बच्चे, तो एन की वैल्यू ओड है, तो पांच में एक जोड़ा छह, छह को दो से भाग दोगे थर्ड, इसका मतलब थर्ड टर्म जो होगी मेरा एवरेज हो गई, तो थर्ड टर्म क्या है पंद्रह, तो ये मेरा औसत हो गया। तो मेरे बच्चों इस कहानी में हमारा औसत होगा पंद्रह। क्या होगा पंद्रह। हाँ जी बताइए मेरे बच्चे इस सवाल को। देखिए मेरे बच्चे, कहता है चार क्रमागत सम संख्याएं एक दो तीन चार, तो आप जानते हैं इन दोनों के बीच का औसत होगा, और औसत तैंतीस दे रखा है, तो इसका मतलब ये वाली नंबर क्या होगा बत्तीस, ये वाला होगा चौंतीस, तो ये वाला होगा छत्तीस और ये वाला होगा तीस, क्योंकि कंजुगेटिव इवन नंबर है। तो सवाल में इनके नाम दे रखे हैं कि भाई ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी। तो कह रहा है बी डी बताओ, तो बी इंटू डी का मतलब बत्तीस गुना छत्तीस, बत्तीस गुना छत्तीस माइनस ए सी बताओ तीस गुना चौंतीस। तो कह रहा जी वैल्यू बताओ, तो मेरे बच्चे छह दूनी बारह यूनिट डिजिट आया दो, और यहाँ यूनिट डिजिट आएगा जीरो, तो जब घटाओगे दो में से जीरो तो यूनिट डिजिट दो ही रह जाएगा, और दो यूनिट डिजिट केवल कौन सा ऑप्शन दे रहा है बी, कौन सा ऑप्शन दे रहा है मेरे बच्चे बी, हाँ है ना। करिए मेरे बच्चे, कह रहा जी पांच लगातार सम संख्याओं का औसत बहत्तर है, तो छोटी संख्या ज्ञात कीजिए।
पाँच लगातार सम संख्याएँ, औसत है 72, तो बीच वाली होगी, पाँच में एक जोड़ा छह का आधा तीन, थर्ड नंबर होगा औसत बहत्तर है। तो कहता है छोटी संख्या ज्ञात कीजिए, तो मेरे बच्चे छोटी संख्या ये बहत्तर है तो ये सत्तर होगी, तो ये कितनी होगी? अड़सठ। सीधा सीधा भी दिखाई दे रहा है, हाँ है ना। अगर आप सीधा सीधा नहीं करें तो इसको ये देखें कि ये है थर्ड नंबर, हाँ जी, और अब हर नंबर दो दो घटता जाएगा, तो कितने नंबर है? एक और एक दो नंबर है, और हर नंबर दो दो घटेगा तो कुल मिला के चार घट जाएगा, तो अठे बहत्तर से चार घटाओगे तो ये नंबर कितना आएगा? अड़सठ। हाँ है ना मेरे बच्चे, बताइए। कहता है जी छह लगातार विषम संख्याएँ, तो छह इवन नंबर है, छह को भाग दोगे दो से तीन, यानी तीसरी और चौथी नंबर, तो तीसरा और चौथा ये है, इनके बीच का औसत होगा और बीच में क्या है? 86, तो ये होगा 85 और ये होगा मेरे बच्चे 87। अब कह रहा है पहली और आखिरी संख्या बताओ, तो ये चार कम यानी इक्यासी, क्योंकि दो नंबर पड़ रहे हैं बीच में, और ये चार ज्यादा है इक्यानवे, तो इक्यासी इक्यानवे जो होगा वो मेरा आंसर होगा। हाँ है ना, वो मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर होगा। किसी भाई बहन को कोई दिक्कत है? सवाल में कह रहा है मेरे बच्चों आठ लगातार संख्याओं का औसत बावन पॉइंट पांच है, पहली और आखिरी संख्या का अंतर ज्ञात कीजिए। तो मेरे भाई बहन एक बात बताओ, मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, आठ लगातार नंबर है, कितने नंबर है? आठ लगातार नंबर है। तो अगर पहला नंबर मैं फर्स्ट नंबर फिक्स कर लूँ तो इसके बाद कितने नंबर होंगे? सात। आपने कहा जी हाँ। और हर नंबर में कितना डिफरेंस होगा? एक, क्योंकि मैंने कहा था ना जब भी सिंपल कंजुकेटिव नंबर बोला हुआ तो इसका मतलब कंजुकेटिव नेचुरल नंबर की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ डिफरेंस एक आएगा, तो सात एकम सात, तो इसमें और ये वाला नंबर एफ प्लस सात हो जाएगा, यानी इनके बीच का जो डिफरेंस होगा मेरे बच्चे वो कितना होगा? सेवन। एवरेज की जरूरत ही नहीं हमें वहां निकालने की। कह रहा है सत्रह लगातार विषम संख्याओं का औसत इतना है, पहली और आखिरी, तो सत्रह है ना, तो यानी पहला नंबर फिक्स कर दें तो उसका कितने नंबर बच गए? सोलह नंबर, और हर नंबर में विषम संख्या है तो दो दो का डिफरेंस, तो यानी बत्तीस का डिफरेंस होगा। मतलब जो फर्स्ट नंबर होगा और जो लास्ट नंबर होगा, अगर फर्स्ट नंबर एफ है तो लास्ट नंबर एफ प्लस बत्तीस होगा, यानी डिफरेंस आएगा मेरे बच्चे बत्तीस। कह रहा है जी इकतालीस लगातार संख्याओं का औसत पैंतालीस है, पहली और आखिरी संख्या का योगफल ज्ञात कीजिए। देखिए बड़ा ही आसान सवाल है, ये बहुत सारे नंबर है, ये मेरे प्यारे बच्चों पहला नंबर है, ये मेरे बच्चों लास्ट नंबर है। क्या मैं इनका औसत निकाल सकता हूं डायरेक्ट? तो आप कहेंगे हाँ, first number plus last number बटे दो, यही तो औसत होता है। और ये औसत दे किसके बराबर रखा है? पैंतालीस के, तो दो को पैंतालीस से गुना करेंगे सीधा नंबर आ गया, तो फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का जोड़ आ गया नब्बे। हाँ है ना।
कहता है इकतालीस लगातार विषम संख्याओं का औसत उनचास है। इकतालीस संख्याएं मेरे बच्चे और उनका एवरेज है फोर्टी नाइन। तो इकतालीस क्या है? ओड नंबर। तो इकतालीस में एक जोड़ा बयालीस और बयालीस का आधा करोगे मेरे बच्चे तो आएगा इक्कीस। यानी इक्कीसवीं जो टर्म होगी, मान लीजिए ये इक्कीसवीं टर्म है, इक्कीसवां पद है, तो इक्कीसवां पद हमारा औसत होगा और वो दे रखा है उनचास। तो सवाल में कह रहा है कि सबसे बड़ा नंबर ज्ञात करिए। तो मेरे बच्चे इकतालीस नंबर है टोटल, उसमें से इक्कीसवां ये है तो बीस इससे पीछे होंगे और बीस इससे आगे होंगे, बिल्कुल होंगे। और मेरे बच्चे विषम नंबर है, ओड नंबर है, तो हर एक नंबर में दो दो का डिफरेंस होगा, तो कुल मिला के चालीस का डिफरेंस होगा, यानी उनचास में चालीस जोड़ेंगे तो मेरे बच्चे ये जो नंबर होगा ये हो जाएगा आपका एटी नाइन। है कहीं ऑप्शन? ऑप्शन डी, हाँ है ना? ओके करिए बाबू, आइए दोस्त। मेरे बच्चे ये जो एपी लिखा है ना, एपी का मतलब थोड़ी देर पहले समझाया था क्या होता है, क्रमागत श्रेणी ही होता है। तो कह रहा है इसका औसत सैंतालीस है, तो औसत का एक सीधा सीधा फंडा first term plus last term बटे दो, ये उनचास दे ना सैंतालीस दे रखा है और फर्स्ट टर्म उसने सात दे रखी है, तो लास्ट टर्म निकल जाएगी कि नहीं? आप कहेंगे निकल जाएगी। सैंतालीस दूनी चौरानवे, चौरानवे में से सात घटाएंगे सतासी मेरा आंसर। हाँ है ना, बहुत सुंदर। करिए बाबू। कहता है एक समानांतर श्रेणी का अंतिम पद है एक सौ उनतीस और औसत है साठ, तो भाई फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म में एक सौ उनतीस, इनका जो औसत होगा वो सभी का औसत होगा और औसत रखा है साठ, साठ दूनी एक सौ बीस घटाएंगे नो आंसर आ जाएगा माइनस का, कितना आ जाएगा मेरे बच्चे? माइनस का नौ। मेरे बच्चे कह रहा है यदि पिचासी क्रमागत विषम संख्याओं का औसत 89 है तो पहली और अंतिम का योग बताओ, तो फर्स्ट और लास्ट का जो एवरेज होगा वो 89, तो 89 इंटू टू हमारा आंसर होगा। जितने भी अभी तक पेपर में क्वेश्चन आए हैं मेरे बच्चे, मैं सारे ही क्वेश्चन आपके लिए पिक कर रहा हूं। कह रहा है यदि 25 सम क्रमागत संख्याओं का औसत छप्पन है तो पहली और अंतिम संख्याओं का योग ज्ञात करिए, तो छप्पन गुना दो कर दीजिए डायरेक्ट।
कहता है यदि पाँच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत तिहत्तर है तो पहली और आखिरी का डिफरेंस निकालिए। तो मेरे बच्चे उसमें औसत की ज़रूरत ही नहीं है, हमें पता है कितनी संख्याएँ भाई, पाँच संख्याएँ, एक फिक्स कर दी तो बाकी कितनी बची, चार, और हर एक में डिफरेंस कितना होगा, दो। क्यों होगा जी, क्योंकि ओड नंबर है, तो चार दूनी आठ, यानी पहले और आखिरी वाले में जो डिफरेंस होगा मेरे बच्चों वो आठ होगा। हाँ है ना। कह रहा जी यदि तेरह क्रमागत सम संख्याओं का औसत 204 है तो पहली और अंतिम संख्या के बीच का अंतर ज्ञात करो। तो तेरह में से पहली फिक्स कर देंगे, बची कितनी, बारह, और हर एक में दो दो का डिफरेंस क्योंकि इवन नंबर है तो चौबीस, तो पहली और आखिरी के बीच में डिफरेंस होगा मेरे बच्चे चौबीस। आइए मेरे बच्चे देखिए सवाल में कह रहा है छह के लगातार बारह मल्टीपल है, तो ये बारह मल्टीपल है, एक दो तीन चार पांच छह, ऐसे बारह मल्टीपल हो गए। वो ये नहीं कह रहा कि पहले बारह मल्टीपल है, जो हम ये कहेंगे भाई छह गुना एक, छह गुना दो, ये हमें नहीं पता कि पहले हैं या आखिरी के हैं या बीच के हैं कैसे, लेकिन ये पता है कि भाई बारह मल्टीपल लगातार है, ठीक है, नहीं बारह संख्याएँ कुल मिला के, और इनका औसत उनहत्तर है। तो भाई बारह संख्याएँ हैं, बारह एक इवन नंबर है, तो औसत होगा बारह बटे दो, यानी छठी संख्या और सातवीं संख्या के बीच का। तो मान लीजिए ये अगर सिक्स्थ नंबर है तो ये सेवंथ नंबर है, तो इनके बीच का ही तो औसत होगा। और छह के मल्टीपल का डिफरेंस कितना होता है, ध्यान रखना छह छह छह, भाई छह का पहाड़ा पढ़ोगे तो हर पहाड़े में छह का अंतर आएगा। तो इनके बीच का औसत, और बीच का औसत क्या दे रखा है उसने, कहां दे रखा है, उनहत्तर, तो कह रहा है औसत है उनहत्तर। औसत कितना है मेरे प्यारे बच्चों, उनहत्तर। औसत कितना है जी, उनहत्तर, हाँ है ना। तो मेरे बच्चों अगर औसत उनहत्तर है तो ये तीन ज्यादा होगा तो ये बहत्तर होगा, और ये तीन कम होगा तो मेरे बच्चे कितना होगा, उनहत्तर और तीन छियासठ। तो इसका मतलब अगर संख्याएँ पूछे कहां से शुरू हुई तो इस तरीके से निकालना। लेकिन अगर वो ये पूछ रहा है कि पहली और आखिरी के बीच का अंतर, तो मुझे पता है कि भाई यहां अगर पहला नंबर छह का एक्स मल्टीपल होगा तो लास्ट वाला छह का एक्स प्लस बारहवां मल्टीपल होगा, क्योंकि पहले बारह मल्टीपल आपने कहा हाँ। तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस आएगा वो कितने मल्टीपल का होगा, ग्यारह मल्टीपल का, क्योंकि अब पहला है या बारहवां, तो इनके बीच का जो डिफरेंस होगा मेरे बच्चे वो ग्यारह मल्टीपल का होगा। तो छह गुना ग्यारह छियासठ हो जाएगा सीधा। या और आसानी से करें, छह के शुरुआत से मल्टीपल ले ले, छह एकम छह, और यहां लिखें छह गुना बारह, तो भाई बारह छिक बहत्तर और छह कम छह, बहत्तर में से छह घटाएँगे तो कितना आएगा, छियासठ। हाँ, अगर वो ये पूछे कि मल्टीपल कौन कौन से थे तो फिर आपको इस तरीके से जाके निकालने पड़ेंगे शुरुआत के, हाँ है ना।
मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। मेरा नया बैच 5 मई 2023 से स्टार्ट हो रहा है। मैं इस बैच में आपको ए से लेके जेड तक, जीरो से लेके हीरो तक हर एक छोटी से छोटी चीज बारीकी से समझाऊंगा और किसी भी कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम को आप आसानी से क्लियर कर पाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों, इस बैच में आपको क्या-क्या चीजें मिलती हैं। पहली चीज, सारी की सारी लाइव क्लासेस मिलती हैं। दूसरी, वो लाइव क्लासेस आपके पास अगले एक साल तक रिकॉर्डेड रहने वाली हैं। तीसरी चीज, आपकी प्रैक्टिस बैचेज भी इसी के अंदर मिलेगा। चौथी चीज, यहां आपको लाइव डाउट सेशन मिलेगा। पांचवी चीज, आपको यहां पर free of cost test series provide कराई जाती है। थैंक यू मेरे बच्चे। करिए मेरे प्यारे बच्चों इस सवाल को। देखिए सवाल में कह रहा है तीन क्रमागत विषम संख्याओं का योग इन तीन संख्याओं के औसत से अड़तीस अधिक है। पहले मैं डिटेल बताता हूं, फिर आपको इसका शॉर्ट भी सिखाऊंगा। कह रहा जी तीन क्रमागत विषम संख्या है, यानी तीन लगातार नंबर है और तीनों के तीनों क्रमागत है और विषम भी है, यानी कंजुकेटिव भी और ऑड भी है। तो मेरे बच्चे एक नंबर को मैं x मान लेता हूं तो दूसरा नेचुरल x प्लस टू होगा, उससे अगला x प्लस फोर होगा। आप कहें क्यों? क्योंकि सर मान लीजिए नंबर तीन है, ये पांच है, ये सात है, तो आप एक बात बताइए ये दो बड़ा, ये से दो बड़ा, हाँ है ना, तो कंजुकेटिव ओड नंबर होंगे तो डिफरेंस दो ही रहेगा, नेचुरल है। और तीन नंबर है मेरे प्यारे बच्चों, तो सबसे बीच वाली जो संख्या होती है वो मेरा क्या होती है, औसत। आपने कहा जी बिल्कुल सही है। तो सवाल में कह रहा है कि इन तीनों क्रमागत विषम संख्याओं का योग, तो तीनों का जोड़ोगे तो x x x तीन एक्स आएगा और दो और चार छह, तो तीनों का जोड़ आया तीन एक्स जमा छह। कहता है तीनों संख्याओं का योग इनके औसत से, औसत क्या भाई, एक्स प्लस टू। तीनों संख्याओं का योग मेरे प्यारे बच्चों इनके औसत से अड़तीस अधिक है। औसत से मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों कितना अधिक है, अड़तीस अधिक है। तो सोल्व करोगे माइनस होगा तो तीन एक्स में से एक्स गया दो एक्स, बिल्कुल सही है। छह में से दो गया चार, प्लस चार उधर जाएगा माइनस का, अड़तीस में चार गया चौंतीस, तो एक्स की वैल्यू आ गई मेरे बच्चों सत्रह। इसका मतलब सबसे छोटा नंबर सत्रह है, उससे बड़ा नंबर उन्नीस है और उससे बड़ा नंबर तेईस है, नहीं इक्कीस। तो उसने हमसे शायद पूछा है सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, तो मेरे बच्चे आपका उत्तर होगा इक्कीस। हाँ जी बहुत सुंदर। आप कहें जी पेपर में कैसे करें, तो मेरे बच्चे उसने कहा कि कोई भी तीन क्रमागत विषम संख्या है, कोई भी तीन क्रमागत विषम संख्या है, तो आप अपनी मर्जी से जो मर्जी विषम संख्या डाल लो, सोचना ही तो है। तो एक ले लेते हैं, तीन ले लेते हैं और पांच, तीनों क्रमागत हैं। हाँ जी। तो मेरे बच्चों ये बताओ इनका औसत क्या है, तो आप कहेंगे एवरेज आया तीन, बिल्कुल सही है। और इनका योग कितना हुआ, एक और तीन चार और पांच नौ, तो नौ में से तीन घटाएंगे तो डिफरेंस कितना आ जाएगा, छह।
हाँ है ना? नौ में से तीन घटाएंगे कितना आएगा? छह। क्या आप मेरी बात समझ पाए या नहीं समझ पाए? भाई तीन क्रमागत विषम संख्याओं का योग इन तीनों संख्याओं के औसत से अड़तीस अधिक है। मान ली बात, बिल्कुल सही है। तो तीन क्रमागत विषम संख्याएं हम अपनी मर्जी से कुछ भी ले सकते हैं, एक तीन पांच ले ली। आपने कहा जी ठीक है, कोई बुराई नहीं है, ले लीजिए। तो इन तीनों संख्याओं का योग क्या हुआ? पांच तीन आठ और एक नौ, नौ में से औसत कितना हुआ? तीन घटाएंगे छह डिफरेंस आएगा, जबकि वो कह रहा है छह नहीं अड़तीस ज्यादा है, अड़तीस ज्यादा है, बिल्कुल सही है जी। अगर अड़तीस ज्यादा है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी जी? अड़तीस बटे छह, तो यह आएगा उन्नीस बटे तीन। एक यूनिट की वैल्यू क्या हो गई? उन्नीस बटे तीन। आपने कहा जी बिल्कुल सही है। अगर ये छह है तो ये अड़-, ये अड़तीस को रिप्रेजेंट कर रहा था, एक यूनिट की वैल्यू छह, अड़तीस बटे छह यानी उन्नीस बटे तीन। तो मेरे बच्चों ये नंबर क्या होगा? क्योंकि हमने औसत इसको माना तो हमने तो सारा ही खेल इस पे डिपेंड करना है। आपने कहा जी बिल्कुल। तो तीन यूनिट की वैल्यू क्या होगी? तीन गुना उन्नीस बटे तीन, तीन से तीन कट जाएगा तो उत्तर आया उन्नीस। इसका मतलब मेरे बच्चों ये नंबर हुआ उन्नीस, और ये कंजुकेटिव ओड नंबर है, तो ये उन्नीस से अगला हुआ इक्कीस और उन्नीस से पिछला हुआ सत्रह, तो यानी तीन संख्याएं सत्रह उन्नीस और इक्कीस है। हाँ है ना? हमेशा इसी को पकड़ के सारी कहानी चल रहे हैं क्योंकि औसत इसी को ले रहे हैं। हाँ है ना? तो सारा खेल ही इस पे डिपेंड कर रहा है, तो पूरा खेल इस पे डिपेंड कर रहा है, तो इसी को सोल्व करके चलना है आपने, पक्का। आइए मेरे बच्चे अब इसका शॉर्टकट पढ़ते हैं। कह रहा तीन क्रमागत विषम संख्याओं का योग इन तीन संख्याओं के औसत से अड़तीस अधिक है। मेरे बच्चे डिटेल मैंने समझाया। अब सॉर्ट करते हैं। सॉर्ट करते हुए दो चीजें ध्यान दीजिए। एवरेज निकालने का सूत्र क्या बताया मैंने, तो आप कहेंगे सर सम ऑफ ऑब्जर्वेशन अपॉन में नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। आप कहेंगे हाँ सर ये आपने बताया था। यानी अगर आंकड़ों का योग निकालना है तो क्या करना होगा सर? औसत गुना में आंकड़ों की संख्या, यानी सम ऑफ ऑब्जर्वेशन जो होगा वो basically average into number of observation होता है। हाँ है ना? यानी आंकड़ों का जो योग जो होता है वो औसत गुना आंकड़ों की संख्या होता है, मोटे तौर पे हम ये बात कह सकते हैं। तो कह रहा है जी तीन क्रमागत विषम संख्याएं, कितनी संख्या है? तीन। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं ये मान लूं कि इनका औसत, तीनों संख्याओं का जो औसत है, इन तीनों संख्याओं का जो औसत है वो एक यूनिट है। मैं मान लेता हूं इन तीनों संख्याओं का औसत क्या है मेरे प्यारे बच्चों? एक यूनिट। आपने कहा जी ठीक बात मान ली, इन तीनों संख्याओं का औसत एक यूनिट है। अगर सर इन तीनों संख्याओं का औसत एक यूनिट है तो यानी एवरेज आपको मिल गया कितना? एक यूनिट, और संख्याएं कितनी है? तीन, तो सारी संख्याओं का योग कितना होगा? तीन। आप कहेंगे हाँ। यानी सर अगर इन तीनों संख्याओं का औसत आपने एक यूनिट मान लिया तो इन तीनों संख्याओं का योग कितना होगा? औसत गुना आंकड़ों की संख्या यानी गुना तीन यानी तीन होगा।
तो तीनों संख्याओं का योग होगा तीन, औसत होगा एक। तो जो तीनों संख्याओं के योग से जब इन संख्याओं का औसत घटाएंगे तो डिफरेंस कितना आएगा, आप कहेंगे दो यूनिट। और दे कितना रखा है मेरे बच्चे, अड़तीस। तो एक यूनिट की वैल्यू आएगी उन्नीस। तो एक यूनिट की वैल्यू उन्नीस मतलब औसत आ गया उन्नीस, यानी औसत बीच वाली संख्या होगी तो औसत उन्नीस आ गया। तो ये मेरे बच्चे क्या थे, ओड नंबर थे, तो ये सत्रह होगा और ये क्या होगा, इक्कीस। उन्नीस और दो इक्कीस। आपने कहा जी बिल्कुल सही। अब जरा इस सवाल पे ही देखिए जी, पहले से डिटेल कर लेते हैं। पांच क्रमागत सम संख्याएं, एक दो तीन चार पांच। एक नंबर x ले लें तो x प्लस टू हो गया, x प्लस फोर हो गया, x प्लस सिक्स हो गया, x प्लस एट हो गया। सर ऐसा क्यों कर रहे हैं मेरे बच्चे? इसलिए कर रहे हैं क्योंकि क्रमागत संख्याएं सम संख्याएं, हाँ है ना मेरे भाइयों, बिल्कुल। तो औसत क्या हुआ, x प्लस फोर। एवरेज क्या हुआ मेरे बच्चे, x प्लस फोर। हाँ जी। अब इन सारी संख्याओं का योग करें तो x x x x x पांच x, छह चार दस, आठ और दो दस बीस, तो सारी संख्याओं का योग हुआ पांच एक्स जमा बीस। इसमें से औसत घटा दें, औसत क्या है जी, x प्लस चार। तो कह रहा है इन सारी संख्याओं का जो योग है वो औसत से चालीस ज्यादा है। बिल्कुल सही है सर, मान ली बात चालीस, हाँ है ना। अब क्या करिए आप कि भाई पांच एक्स में से ये घटाओगे तो चार एक्स बचेगा, बिल्कुल सही है। और बीस में से चार घटाओगे सर सोलह बचेगा, सोलह उधर लेके जाओगे किसका होगा, माइनस का, चालीस में सोलह गया चौबीस बचा, तो चार छिक चौबीस, एक्स की वैल्यू आ गई मेरे बच्चे छः। तो ये नंबर छः होगा, ये आठ होगा, ये बारह होगा, ये सोलह चौदह होगा, ये सोलह होगा। है नहीं, गलत लिख दिया क्या मैंने, छः आठ छः चार दस होगा, माफ करना भाई गलत लिख दिया। ये दस होगा, ये मेरे बच्चे बारह होगा और ये चौदह होगा। सबसे बड़ा नंबर चौदह और सबसे छोटा नंबर छः, हाँ है ना। पेपर में कैसे करें इस सवाल को, तो पेपर में कैसे करें इस बात पे चर्चा करते हैं। तो मेरे बच्चों उसने कहा पांच क्रमागत सम संख्याएं, तो एक दो तीन चार पांच, थोड़ा बड़ा बना देता हूं, एक दो तीन चार पांच। तो पांच क्रमागत संख्याएं हम अपनी तरफ से कोई भी ले लेते हैं, हाँ है ना। सम संख्या है तो मैं दो चार छह आठ और दस ले लेता हूं, कोई बुराई है जी? नहीं है सर, बुराई तो नहीं है। तो एवरेज क्या हुआ मेरे बाबू, तो आपने कहा जी एवरेज तो हो गया छह। इन सबका जोड़ करोगे तो सर देखो दो और चार छह, छह छह बारह, बारह और आठ बीस, बीस और दस तीस, यही हुआ ना भाई, ठीक है ना। छह चार दस, दस बीस दस तीस, तीस में से छह घटाएंगे मेरे बच्चे तो बचेगा चौबीस, तीस में से छह घटाएंगे कितना आएगा चौबीस। आपने कहा जी बात तो सही है। उसने यही कहा ना सभी संख्याओं के योग से इनका औसत घटाओ, तो छह घटाया योग तीस आया, छह घटाया चौबीस आया। वैसे भी आपको यह समझना चाहिए कि इन सबके योग से जब मैं इसे घटाऊंगा तो बचेगा क्या, ये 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 और यही बचेगा। तो दस आठ अठारह चार बाईस और दो चौबीस ही बचना था। अब आइए आगे कि चौबीस बचा सर, चौबीस यूनिट ज्यादा ही, जबकि एक्चुअल में रखा है चालीस ज्यादा। तो मेरे बच्चों एक यूनिट की वैल्यू कितनी हुई, चालीस बटे चौबीस।
चार ढाई चालीस नहीं, चार से तो कटेगा छः, आठ से भी कट रहा, आठ पाँच चालीस, आठ तिया चौबीस। इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू मेरे प्यारे बच्चों क्या आई, पांच बटे तीन। तो ये नंबर आपने क्या माना हुआ था, छह, और सारा खेल ही हम इस पे खेल रहे हैं, तो छह यूनिट की वैल्यू क्या होगी, छह गुना पांच बटे तीन, तीन दूनी छह, दो पांच दस। तो इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों सबसे बीच का जो नंबर है वो दस आया। ये तो हमने सिर्फ समझने के लिए माने थे, एक्चुअल में इनका कोई रिलेवेंस नहीं है, ये एक्चुअल में सही नहीं है, हमने तो सिर्फ ये समझने के लिए लिए थे कि भाई अगर आप यहाँ x, x plus two, x plus four ये भी करते तो भी सेम ही कहानी होनी थी। तो ये दस आ गया तो ये बारह होगा, ये चौदह होगा, ये दो कम आठ होगा, ये दो कम छह होगा। तो हम ऐसे भी निकाल सकते हैं मेरे बच्चों, हाँ है ना। आइए मेरे बच्चे अब इसका शॉर्टकट पढ़ते हैं। पांच क्रमागत संख्याएं, इनका योग इनके औसत से इतना ज्यादा है। तो मेरे बच्चे मैं मान लेता हूं इन पांच संख्याओं का औसत एक यूनिट है। अगर इन पांच संख्याओं का औसत एक यूनिट है तो पांचों संख्याओं का योग क्या होगा? तो आप कहेंगे सर सम निकालने का फंडा है, औसत को नंबर ऑफ डाटा से मल्टीप्लाई करें, यानी औसत को आंकड़ों की संख्या से गुना कर देंगे तो आंकड़ों का योग आ जाएगा। यानी if we find, if we want to find the sum of all observation, it would be getted by multiply the average to the number of observation. हाँ जी, तो भाई मैंने औसत एक यूनिट मान लिया और कह रहा है पांच संख्याएं हैं, तो योग कितना होगा, औसत गुना पांच यानी पांच आ जाएगा। अब सवाल में कह रहा है कि इनका जो औसत ना, इनका जो योग है वो इनके औसत से कितना ज्यादा है, तो आप कहेंगे चार पांच में गया चार यूनिट, जबकि दे रखा है कितना, चालीस ज्यादा है, तो चार यूनिट चालीस है तो बाबू एक यूनिट की वैल्यू दस आ गई, मतलब इनका औसत आ गया दस। अब पांच संख्याओं में औसत हमेशा बीच वाला नंबर होता है, आप कहेंगे हाँ तो औसत आ गया दस, तो ये आठ होगा, ये छह होगा, ये बारह होगा, ये चौदह होगा, जो पूछा जा रहा है वो निकाल देंगे। छोटी संख्या पूछी तो छह निकाल देंगे। मेरे प्यारे बच्चों अब आगे बताइए, और मुझे नहीं लगता कि अगर आप इसे डिटेल एक्स मान के भी करेंगे तो बहुत लंबा चौड़ा कोई कार्रवाई होनी है इसमें या बहुत समय लगना है, ऐसा भी नहीं है। अगर आप थोड़ा सा समझते हैं बातों को तो फिर इतना लंबा चौड़ा समय नहीं लगना चाहिए आपका, जहां तक मुझे लग रहा है। भाई आठ क्रमागत सम संख्याओं का योग एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ क्रमागत सम संख्याओं का योग इन आठ संख्याओं के औसत से इक्यानवे अधिक है, औसत से इक्यानवे अधिक है मेरे बच्चों, ध्यान देना। तो मैं कोई भी आठ नंबर मान के चल लेता हूं, पहले मैं डिटेल बताता हूं फिर शॉर्ट करेंगे। आठ क्रमागत संख्याएं ले लेते हैं, एक x, एक x plus two, x plus four, x plus six, x plus eight, x plus ten, x plus twelve और x प्लस फोर्टीन।
आप कहेंगे जी हाँ आठ संख्या यही हुई और सारी की सारी क्या है, इवन नंबर है। ठीक है जी। अब कह रहा है कि जी इनका औसत बताओ। तो मेरे प्यारे बच्चों एक बात बताइए, इनका औसत क्या होगा? आठ संख्याएं तो आठ बटे दो एथ टर्म जम और आठ बटे दो जमा वन एथ टर्म, तो फोर्थ टर्म और मेरे बच्चे फिफ्थ टर्म, इनका जो औसत होगा वही मेरा आंसर होगा। हाँ है ना। तो ये मेरे प्यारे बच्चों फोर्थ टर्म है और ये मेरे प्यारे बच्चों फिफ्थ टर्म है, इनके बीच का मेरा औसत होगा। तो x प्लस छह और x प्लस आठ के बीच की वैल्यू क्या हुई, x प्लस सात। आपने कहा जी बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है। अब करते हैं सोल्व। तो x x x x कितनी बार है, आठ बार, तो आठ एक्स तो आया जोड़। दो और चार छः छः बारह बारह आठ बीस दस तीस, तीस और दस चालीस और दस पचास और छः छप्पन, तो आठ एक्स प्लस छप्पन। यह आया सारी संख्याओं का योग। कहता है अगर इन आठों संख्याओं के योग से इनका औसत घटा दें, औसत कितना है जी, एक्स प्लस सात, ये मेरे बच्चे घटा दें तो कहता है इक्यानवे डिफरेंस आता है। तो माइनस करेंगे एक्स, तो आठ एक्स में से एक्स क्या सात एक्स, छप्पन में सात गया मेरे बच्चे उनचास, उनचास उधर जाएगा माइनस का, तो इक्यानवे में से उनचास घटाओ, दो चार नौ दो ग्यारह, चार चार आठ नौ बयालीस, तो मेरे बच्चे सात छिंग बयालीस, एक्स की वैल्यू आ गई छः, एक्स की वैल्यू निकल के आ गई छः। हाँ जी, तो इसका मतलब मेरे बाबू लोग ये नंबर छः था, ये नंबर आठ था, ये नंबर दस था, ये बारह था, ये चौदह था, ये सोलह था, ये अट्ठारह था, ये बीस था। तो उसने पूछा अंतिम संख्या क्या होगी, तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों अंतिम संख्या होगी बीस। ये तो था डिटेल, एक बार समझिए फिर इसको सोट पकड़ते हैं। कहता है आठ क्रमागत सम संख्याओं का योग, आठ संख्याएं एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ संख्याएं। कहता है आठ संख्याओं का योग इन आठ संख्याओं के औसत से। तो मेरे बच्चे हम मान लेते हैं इन आठ संख्याओं का औसत एक यूनिट है। अगर औसत एक यूनिट है तो इन आठों संख्याओं का योग क्या होगा, औसत गुना में नंबर ऑफ नंबर्स, मतलब आठ नंबर है तो आठ गुना एक आठ आएगा। तो इनका योग इनके औसत से कितना ज्यादा है, तो आप कहेंगे सात यूनिट ज्यादा है, जबकि एक्चुअल में कितना ज्यादा, इक्यानवे। तो सात यूनिट इक्यानवे, तो एक यूनिट इक्यानवे बटे सात यानी मेरे बच्चे तेरह सात इक्यानवे, एक यूनिट की वैल्यू तेरह आएगी, मतलब औसत जो निकल के आया आपका तेरह आया। बेसिक बात है यार, औसत कितना निकल के आया तेरह। अब मेरे बच्चों समस्या यहां फंस जाएगी हमारे नजर में क्या कि सर संख्या है आठ, अब आठ आ गया तो आठ को दो से भाग देंगे, सीधा चौथी संख्या और पांचवी संख्या, यानी फोर्थ और फिफ्थ के बीच का औसत होगा। तो मान लीजिए फोर्थ नंबर है और ये मेरे बच्चे फिफ्थ नंबर है, तो इनके बीच का मेरा औसत होगा और फोर्थ और फिफ्थ के बीच का मेरा औसत होगा और औसत है तेरह, तो ये वैल्यू तेरह है तो ये चौदह होगी और ये कितनी होगी बारह। ये बारह है तो आप जानते हैं दो दो घटाते लाएंगे क्योंकि इवन नंबर बोला है, तो तीन दूनी छह, तो ये आ जाएगा छह और ये चौदह छह बीस, तो सबसे बड़ा नंबर बीस हो जाएगा मेरे बच्चे, सबसे छोटा नंबर छह हो जाएगा। हाँ है ना? किसी भाई को कोई दिक्कत है यहां तक? नहीं। अब बताइए, अच्छा ये तो सेम ही हो गया। करिए मेरे बच्चे इस सवाल को। कहता है छह क्रमागत विषम संख्याओं का योग इन संख्याओं के औसत से, तो मान लेते हैं जी छह संख्याओं का औसत एक यूनिट है। आप एक यूनिट नहीं मानना चाहते तो आप एक्स मान लीजिए, हाँ है ना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपको एक यूनिट में दिक्कत है तो आप मान लीजिए कि भाई छह संख्याओं का औसत है एक्स, तो छह संख्याओं का योग क्या होगा, औसत गुना छह यानी छह एक्स। तो योग इनके औसत से कितना ज्यादा है, पांच एक्स, और ये पांच एक्स बराबर है साठ के। आप चाहें तो एक और छह करके भी कर लेंगे तो एक्स की वैल्यू होगी बारह, मतलब औसत निकल के आ गया बारह। अब मेरे बच्चों संख्याएं कितनी है, छह, तो बीच की कौन कौन सी होंगी, तीसरी और चौथी, ये दोनों बीच की होंगी। हाँ जी सर। और औसत कितना आ रखा है मेरे बच्चे, बारह, तो ये तेरह ग्यारह होगी और ये मेरे बच्चे कितनी होगी, तेरह। अब पूछिए क्या पहली, तो ग्यारह नौ सात, तो ये संख्या होगी मेरे प्यारे बच्चों सात। हाँ है ना, पक्का? किसी भाई बहन को दिक्कत है यहां तक? नहीं। अब हो रहा हो इस टाइप का कुछ और तो नहीं। करिए जिस सवाल को। देखिए मेरे बच्चे, एज ए स्टूडेंट अगर आपको कहीं नजर दौड़ानी थी तो यहां दौड़ानी थी कि पांच है, क्रमागत है और सम संख्या है। Find the average of five consecutive even number. मुझे जो सोचना चाहिए था इन तीन शब्दों पे ध्यान देना था कि भाई पांच नंबर है, इवन नंबर है, पांचों के पांचों। अब आप आगे की लाइन पढ़िए और फिर आप निकालिए।
मैं थोड़ा हिंट देता हूं भाई, पांच नंबर है, एक दो तीन चार पांच। अब अगर पांच संख्याएं हैं और इवन नंबर है तो पहली और पांचवी के बीच का जो डिफरेंस होगा वो बताने की जरूरत है सवाल में, हमें खुद ही पता होता है। आप कहेंगे खुद ही पता है सर, हर एक में दो दो का डिफरेंस जोड़ेंगे तो ये पहली संख्या होगी तो चार बची चार दूनी आठ, तो डिफरेंस आठ आया। तो इसका मतलब ये हुआ सर कि इस बात का सवाल में कोई अर्थ ही नहीं है। यदि पांचवी संख्या और पहली संख्या का अंतर आठ है, ये सवाल में इंग्लिश में and the first number is eight, sorry कहां लिखा है इंग्लिश में, if the difference of the fifth number and the first number is eight, यानी मेरे बच्चों इस बात का सवाल में कोई सेंस नहीं है। ये वाहियात सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज बना के दिए ताकि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाए। देखिए मेरे बच्चे, अब दो तरीके से इस सवाल को टैकल करते हैं। सबसे पहले डिटेल समझाता हूं, फिर शॉर्ट समझाएंगे। अगर मुझे डिटेल समझाना है तो मैं एक नंबर x ले लेता हूं, दूसरा x प्लस टू ले लेता हूं, तीसरा x प्लस थ्री हो गया, फिर x प्लस फोर हो गया, फिर मेरे बच्चे x और तेरी कहाँ दिमाग चल रहा है, x प्लस फाइव हो गया ना, x प्लस फोर क्योंकि इवन x प्लस सिक्स और x प्लस एट हो गया। बिल्कुल सर। अब सर सवाल में मुझे कह रहा है पहली दो संख्याओं का योग, पहली दो संख्याओं का योग, तो पहली दोनों संख्याओं का योग निकालोगे मेरे बच्चे तो कितना होगा, x और x, two x plus two. कह रहा है पहली दो संख्याओं का जो योग है वो पांचवी संख्या से छह अधिक है, तो पांचवी संख्या ये है x प्लस आठ से कह रहा है जी छह ज्यादा है। तो मेरे बच्चे दो एक्स में x गया x, दो में से आठ गया माइनस छः, माइन, मतलब माइनस छः आएगा, माइनस छः उधर गया बारह, तो x की वैल्यू आ गई मेरे बच्चों बारह। इसका मतलब नंबर बारह, चौदह, सोलह, अट्ठारह और बीस है। तो उसने पूछा था पांचों संख्याओं का औसत ज्ञात करो, तो औसत आ गया मेरे प्यारे बच्चों सोलह। ये तो है डिटेल क्वेश्चन का। बस हमें पढ़ते वक्त दो तीन चीजें देखनी है कि यार पहली और पांचवी का डिफरेंस आठ है, इससे कोई सेंस ही नहीं बनता, क्योंकि पांच वैसे भी लगातार क्रमागत सम ले लो या विषम ले लो, डिफरेंस आठ ही होता है, हाँ है ना। तो एक बार पढ़ो फिर अब इसे शॉर्ट कराता हूं। अब इसे पढ़ते हैं शॉर्ट। अब मेरे बच्चों शॉर्टकट पे आते हैं। मैं आपसे कुछ बातें जानना चाहता हूं, आप मुझे एक बात का जवाब दीजिए। मैं कह रहा हूं यार ये तीन नंबर है, एक दो और तीन। पहला नंबर x है, दूसरा नंबर x प्लस टू। देखिए हमें अपनी सोच को बड़ा करना है और ये नंबर है x प्लस आठ। आराम से समझने की कोशिश करनी, कोई जल्दबाजी नहीं। मैं कह रहा हूं कि यार इन दोनों संख्याओं का योग, इन दोनों संख्याओं का योग इस संख्या से छह ज्यादा, इस नंबर से छह ज्यादा, यानी मेरे बच्चों ये वाली वैल्यू इससे छह ज्यादा। सिर्फ आराम से सोचिए।
सिर्फ इतनी ही सोचिए। तो आप एक बात बताइए, क्या सिर्फ थोड़ा सा सोचना और कुछ नहीं करना कि ये नंबर भाई इस इस जोड़ में से ये घटाएंगे? आप कहेंगे हाँ सर, इस जोड़ में से ये नंबर घटाएंगे तभी तो हमारा छह आना चाहिए। आपने कहा जी बिल्कुल। तो ये x और x तो यहां सेम ही होगा, हाँ है ना, मेरी बात समझ रहे हैं ना। मान लीजिए अगर ये नंबर और ये कोई सा नंबर है, ये नंबर a है और ये नंबर a प्लस बारह है, तो क्या मैं ये सीधा सीधा नहीं कह सकता कि इन दोनों नंबर के बीच का डिफरेंस बारह है? क्या इसमें मुझे सोचना पड़ेगा कुछ? बताओ। आप कहेंगे नहीं सोचना पड़ेगा सर, ये तो सिंपल है, अगर ये a है, ये a प्लस बारह है तो डिफरेंस बारह होगा। तो मेरे बच्चे इन दोनों नंबर के बीच का जो डिफरेंस हुआ वो तो हुआ आठ। इस नंबर में और इस नंबर में डिफरेंस हुआ आठ। हाँ जी, अब बचा क्या? ये, यानी इस नंबर और इस नंबर का डिफरेंस आया था आठ। अब ये नंबर बचा। अब ये नंबर मेरे प्यारे बच्चों क्या होगा कि इनके योग और इसका बीच का डिफरेंस छह आ जाए, तो आप कहेंगे आठ और छह चौदह होगा। ये नंबर कुछ भी करा लो सर, ये नंबर हर हाल में चौदह होगा। भाई समझो, मोटी बुद्धि से समझाता हूं दोबारा से। ये नंबर x है, ये x प्लस टू और ये मान लीजिए अपनी तरफ से नंबर नंबर दे रहा हूं x प्लस आठ, और मैं कह रहा हूं इन दोनों का जोड़ इससे छह ज्यादा है। तो आप ऐसे लिखोगे x और इस x प्लस टू को मैं ऐसे लिख देता हूं x प्लस टू, ठीक है जी, x प्लस आठ घटा रहे हैं तो ये आ रहा छह। सिर्फ समझने की कोशिश करो मेरे बच्चों, जब ये माइनस ओपन करोगे, ये ब्रैकेट हटाओगे यहां से, तो ये माइनस लगेगा और यहां पे भी माइनस लगेगा। आपने कहा जी हाँ। तो मेरे भाई एक बात बताओ, ये x से तो x कट जाएगा ना, इसको कहां दिक्कत हो रही है? x से तो x कट जाएगा, बिल्कुल कट जाएगा, हाँ है ना। अब इस नंबर में और इस नंबर में डिफरेंस आ रहा छह, तो किसी चीज में से आठ घटा के छह लाना है तो नेचुरल सी तो बात है, ये नंबर क्या होना चाहिए भाई? अगर मैं कहूं कि ये कोई नंबर है और इसमें से मुझे दस घटा के चालीस लाना है, तो नेचुरल ये नंबर चालीस और दस पचास होना चाहिए यार, इसमें कुछ है ही नहीं। अगर मेरे ये नंबर और ये नंबर कट गया, यहाँ आठ बचा और इसमें से ये घटा के मेरा छह आना चाहिए, तो ये आठ है तो नेचुरल ये क्या होना चाहिए चौदह, चौदह में से आठ घटा तभी तो छह बचा। तो सेम यही कहानी मेरे बच्चों इस सवाल में थी। हमें ये बात साफ पता थी कि ये पहला नंबर है, ये लास्ट नंबर है, तो लास्ट नंबर और पहले नंबर के बीच का डिफरेंस आठ होना है, बिल्कुल। और ये सेकंड नंबर है, तो मेरे बच्चे फर्स्ट नंबर में से जब लास्ट नंबर हटाओगे तो बचा क्या आठ। अब सेकंड में से आठ घटा के क्या बचना चाहिए छह, तो आठ घटा के छह बचना चाहिए, तो यानी सेकंड नंबर क्या होना था चौदह, और सेकंड चौदह है तो ये क्या होगा सोलह, ये अट्ठारह और ये होना था बीस, और ये चौदह है तो ये कितना होगा बारह। जिनको कम पल्ले पड़ा वो इस चीज को आराम से डिटेल सोल्व करें एक दो बार। डिटेल तो मैंने साफ सुथरे तरीके से करा है, हाँ है ना। आइए आगे।
करिए मेरे बच्चे इस सवाल को। देखिए मेरे बच्चे, सात क्रमिक विषम संख्याओं का औसत क्या है यदि अंतिम और पहली संख्या का अंतर बारह है। ध्यान देना, if the difference of the last and first is twelve, इस बात को बताने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि अगर सात लगातार संख्याएं हैं तो एक घटा देंगे तो बची छह, दो दो का डिफरेंस होगा तो बारह ही होगा। और कह रहा है पहली दो संख्याओं का योग, यानी पहली फर्स्ट और सेकंड, इन दोनों नंबर का जो सम है वो लास्ट नंबर से, लास्ट नंबर से तीन ज्यादा है। तो मेरे बच्चों ये बताओ, पहला नंबर एफ है तो लास्ट नंबर क्या होगा, एफ प्लस ट्वेल्व। आपने कहा जी हाँ। और इन दोनों के जोड़ में से जब मैं इसे घटाऊंगा तो एफ से एफ तो कट जाएगा, तो बचा क्या बारह। तो ये सेकंड नंबर ऐसा होना चाहिए कि इसमें से बारह घटा के तीन आए, तो सेकंड नंबर क्या होगा, बारह और तीन पंद्रह। सेकंड नंबर क्या होगा मेरे बच्चे, पंद्रह। तो यहां से साफ पता चल गया कि भाई पहला नंबर क्या है, दूसरा नंबर पता चल गया पंद्रह। अब मुझे चाहिए क्या, तो मुझे चाहिए विषम संख्या का औसत ज्ञात करिए। संख्या की कौन सी है, कितनी है, सात। तो चौथी संख्या मेरा औसत होगा, पंद्रह के बाद सत्रह आएगा, सत्रह के बाद उन्नीस आएगा, तो मेरा औसत मेरे बच्चे उन्नीस आएगा। हाँ है ना। अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं इस बात को तो लिख के ही देख लीजिए ना कि भाई पहली टर्म और सेकंड टर्म दोनों का जोड़ आखिरी टर्म से तीन ज्यादा है, तो काटोगे एफ से एफ कट जाएगा, तो एस माइनस बारह बराबर तीन है, तो एस की वैल्यू पंद्रह आ जाएगी, मतलब सेकंड नंबर पंद्रह है। और ये ओड नंबर है तो पंद्रह से पहला तेरह होगा, पंद्रह के बाद सत्रह, फिर उन्नीस, फिर ऐसे। अब कितनी संख्या है, सात, तो सात ओड नंबर है तो सात में एक जोड़ा आठ, दो से भाग देंगे, मतलब मेरे बच्चे फोर्थ नंबर ऐसा होगा जो इस नंबर सीरीज में मेरा औसत होगा। हाँ है ना। देखो मेरे बच्चे, कह रहा पांच क्रमागत विषम संख्या है, एक दो तीन चार पांच। एक तो सबसे बेसिक तरीका है कि मैं इसे x मान लूं, तो ये x प्लस टू हो गया, x प्लस फोर हो गया, x प्लस सिक्स हो गया और x प्लस एट हो गया मेरे प्यारे बच्चों। अगर मैं पूरा डिटेल कराऊं तो मैं शॉर्टकट भी बता रहा हूं। अब देखिए सवाल में क्या कह रहा है।
इन विषम संख्याओं का औसत, तो औसत कौन सा मेरे बच्चे, एक्स प्लस फोर। कह रहा है इनमें सबसे बड़ी संख्या के, तो सबसे बड़ी संख्या क्या है, एक्स प्लस आठ। तो कहता है सबसे बड़ी संख्या के वन थर्ड से, सबसे बड़ी संख्या के वन थर्ड से मेरे बच्चे पचास अधिक है ना, सॉरी कितना कह रहा है, थ्री फिफ्थ से, माफ करना। कह रहा है पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत इसमें से सबसे बड़ी संख्या के तीन बटे पांच से पचास अधिक है। हाँ जी, तो इनका औसत है कितना, एक्स प्लस चार। तो सवाल में कह रहा है कि इनका जो एवरेज है, इनका जो एवरेज है वो सबसे लार्जेस्ट नंबर का थ्री फिफ्थ से पचास अधिक है। आपने कहा जी मान ली इक्वेशन जैसी लैंग्वेज में बोली हमने यूज कर ली। अब मेरे बच्चे सबको मैं पांच से गुना कर देता हूं, तो पांच से गुना करोगे तो पांच कट जाएगा, बचा तीन। समझते हो ना इक्वेशन सोल्व करनी। तो देखो तीन एक्स आया, तीन आठ चौबीस आया भाई, पांच से इधर भी गुना किया, इधर भी इधर भी, तो पांच कट गया, तीन से क्या ही आया, पांच को पचास से करेंगे ढाई सौ आया भाई, और पांच को इधर करेंगे तो पांच एक्स जमा बीस आया। आपने कहा जी ठीक है, अब क्या करें जी, ये पांच एक्स है, ये तीन एक्स है, उधर जाएगा मेरे बच्चे दो एक्स बचा, ये बीस इधर आएगा माइनस का होगा, चौबीस में बीस का चार, दो सौ में पचास में चार जोड़ा दो सौ चौवन। अब भैया दो से काटोगे, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो सात चौदह, मतलब एक्स की वैल्यू आ गई मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों एक सौ सत्ताईस। एक्स की वैल्यू है मेरे बच्चों एक सौ सत्ताईस। तो कह रहा सबसे छोटी संख्या ज्ञात करिए, तो सबसे छोटी संख्या पूछी थी तो मेरे बच्चों मेरा आंसर आ गया एक सौ सत्ताईस। आया ना, ये तो था मेरे भाई डिटेल। किसी भाई बहन को कोई दिक्कत है? आओ मेरे बच्चे अब इसका शॉर्टकट समझते हैं। शॉर्टकट क्या है, लैंग्वेज का ही खेल है। देखिए कह रहा है जी पांच संख्याएं, एक दो तीन चार पांच, सबसे बड़ी संख्या ये है। कहता है जी जो लार्जेस्ट नंबर है उसके मतलब इन पांचों नंबर का जो औसत है, ये इनके बीच वाला नंबर औसत होगा। कहता है पांच क्रमागत विषम संख्याओं का जो औसत है इनमें सबसे बड़ी संख्या के थ्री फिफ्थ से, तो किसका, सबसे बड़ी संख्या का थ्री फिफ्थ। तो सबसे बड़ी संख्या मान लेते हैं मेरे बच्चे कितनी, पांच है तो पांच एक्स मान लेते हैं। कितनी मान लेते हैं मेरे बाबू, पांच एक्स मान लेते हैं। कोई दिक्कत है नहीं, तो मैं मान लेता हूं कि सबसे बड़ी संख्या है पांच एक्स, बिल्कुल ठीक है जी। तो जो औसत है वो इसके थ्री फिफ्थ, तो पांच एक्स का तीन बटे पांच कितना होगा, तीन एक्स, इससे पचास ज्यादा है। सवाल में कह रहा है कि इन पांचों संख्याओं का जो एवरेज है मेरे बच्चे वो सबसे बड़ी संख्या के तीन बटे पांच से पचास ज्यादा है। मान लीजिए बात। अब मुझे बताओ ये सबसे बड़ी संख्या है और ये उस, उससे तो छोटी है, लेकिन यहां से यहां तक का डिफरेंस कितना होगा? आप कहेंगे सर यहां क्रमागत है तो हर एक नंबर दो दो बढ़ेगा, तो दो ये बढ़ेगा और दो ये, यानी कुल मिला के चार बढ़ेगा। तो मतलब पांच एक्स में से ये घटाओगे, पांच एक्स में से जब घटाओगे तीन एक्स जमा पचास, तीन एक्स जमा पचास, तो डिफरेंस आना चाहिए मेरे बच्चे चार। तो पांच में से तीन क्या मेरे भाई कितना आया, आप कहेंगे दो एक्स।
हाँ जी, और ये माइनस पचास उधर जाएगा प्लस का, तो ये आएगा चौवन। तो मेरे बच्चे x की वैल्यू आई सत्ताईस। अब x की वैल्यू सत्ताईस है तो सत्ताईस थी इक्यासी, इक्यासी और पांच हो गया एक सौ इकतीस, तो औसत हुआ एक सौ इकतीस। ये नंबर सबसे छोटा नंबर पूछा था तो दो और दो चार कम, तो एक सौ सत्ताईस होगा। हाँ है ना, वो होगा मेरे बच्चे एक सौ सत्ताईस। आप चाहें तो इसी सवाल को ऐसे भी कर लें कि मान लेते हैं सबसे बड़ा नंबर पांच यूनिट है, सबसे बड़ा नंबर पांच यूनिट है, तो ये जो औसत होगा वो क्या होगा, इसका वन थ्री फिफ्थ, तो इसका थ्री फिफ्थ यानी तीन यूनिट। कहता है इससे पचास ज्यादा है, इससे पचास ज्यादा है। तो ध्यान ये रखना मेरे बच्चों कि ये वाली जो है ये यूनिट है, ये वाली वैल्यू यूनिट है और ये पचास एक्चुअल है, हाँ है ना। और हम ये बात जानते हैं कि सर ये जो नंबर है, ये वाला जो नंबर है, ये नंबर इससे कितना ज्यादा है, चार ज्यादा है। क्यों? क्योंकि दो और दो चार ज्यादा है। तो भाई अगर ये नंबर इससे चार ज्यादा है तो इसमें से घटाओगे मेरे बच्चे, पांच में से ये घटाओगे तो पांच में से तीन गया दो यूनिट, हाँ है ना, और माइनस पचास। मेरी बात समझ रहे कि नहीं समझ रहे? अरे हाँ है ना, आप क्लियर कर पा रहे कि नहीं? भाई जब पांच यूनिट में से घटाएंगे तो पांच में से तीन गया दो यूनिट और माइनस पचास, आपने कहा जी हाँ सही है। तो ये दो क्या है, यूनिट, तो ये जो डिफरेंस है ये कितना है मेरे बच्चे, चार। तो पचास उधर जाएगा चौवन, तो दो यूनिट बराबर चौवन, एक यूनिट की वैल्यू मेरे बच्चे सत्ताईस। पक्का जी। तो सत्ताईस थी इक्यासी और पचास एक सौ इकतीस। अब मत करिए ऐसे, आप आराम से एक्स मान लीजिए क्योंकि आपको समझना जरूरी है और फील आना जरूरी है। हो सकता है कई बार आप यूनिट में गड़बड़ कर जाएं, घबराना नहीं। मेरे प्यारे बच्चों आप सभी को नमस्कार। मेरा नया बैच 5 मई 2023 से स्टार्ट हो रहा है। मैं इस बैच में आपको ए से लेके जेड तक, जीरो से लेके हीरो तक हर एक छोटी से छोटी चीज बारीकी से समझाऊंगा और किसी भी कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम को आप आसानी से क्लियर कर पाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों इस बैच में आपको क्या क्या चीजें मिलती हैं। पहली चीज, सारी की सारी लाइव क्लासेस मिलती हैं। दूसरी, वो लाइव क्लासेस आपके पास अगले एक साल तक रिकॉर्डेड रहने वाली हैं। तीसरी चीज, आपकी प्रैक्टिस बैचेज भी इसी के अंदर मिलेगा। चौथी चीज, यहां आपको लाइव डाउट सेशन मिलेगा। पांचवी चीज, आपको यहां पर free of cost test series provide कराई जाती है। थैंक यू मेरे बच्चे। करिए मेरे बच्चे इस सवाल को। कहता है लगातार तीन विषम संख्याओं का औसत इनमें सबसे बड़ी संख्या के एक बटे तीन से बावन अधिक है। भैया तीन संख्याएं, एक दो तीन, हाँ जी। कहता है इनका औसत क्या होगा, ये बीच वाला नंबर होगा जी, बिल्कुल सही है। कहता है इनका जो औसत है सबसे बड़ी संख्या के, तो ये सबसे लार्जेस्ट नंबर होगा, इसके वन थर्ड से, वन थर्ड का मतलब ये हुआ मेरे बच्चे सबसे बड़ा नंबर मान लेते हैं तीन एक्स, तो अगर सबसे बड़ा नंबर तीन एक्स है तो कह रहा है कि इनका जो औसत होगा इसका वन थर्ड, तो तीन एक्स का वन थर्ड क्या हुआ एक्स। कहता है इससे बावन ज्यादा है।
ये हुआ मेरे बच्चों आपका एवरेज, और ये जो एवरेज है ये सबसे बड़े नंबर के वन थर्ड से बावन ज्यादा है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन मेरे बावले बच्चों ये तो बताओ, ये सबसे बड़ा नंबर है, ये औसत है, इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस होगा, दो का। आपने कहा जी बिल्कुल। तो तीन एक्स में से ये घटाओगे तो तीन एक्स में से माइनस एक्स करोगे कितना बचा, दो एक्स, और माइनस बावन करोगे और ये डिफरेंस आना चाहिए दो, तो बावन और दो चौवन, तो दो एक्स बराबर चौवन है बाबू, तो एक्स की वैल्यू बनी सत्ताईस, आए ना, और एक्स की वैल्यू सत्ताईस है तो ये सत्ताईस दिए इक्यासी, और ऐसे ही आगे नंबर निकाल लो। अब उसने पूछा क्या सबसे छोटी संख्या क्या होगी, तो इक्यासी से पहले ये आएगा उनासी और ये आएगा सतहत्तर है ऑप्शन में, तो सतहत्तर मेरे प्यारे बच्चों आपकी सबसे छोटी संख्या होगी। हाँ जी। दूसरा, आप इसी चीज को चाहते तो यूनिट में भी ब्रेक कर लेते, लेकिन मुझे लगता है कि आपकी समझ जरूरी है बजाय कि एक यूनिट से मैं कराऊं उस चीज को। एक दो तीन, ये औसत होगा बिल्कुल मानते हैं, सबसे लार्जेस्ट नंबर होगा बिल्कुल मानते हैं। अब कह रहा है वन थर्ड से, तो मान लेता हूं कि यार ये नंबर तीन यूनिट है, ध्यान रखना ये यूनिट है, तो औसत जो होगा वो इसके वन थर्ड यानी एक यूनिट से बावन ज्यादा है। और समस्या ये है कि आपको ये बाइफर्केट करना है कि ये यूनिट है और ये एक्चुअल नंबर है। हो सकता है आप कई बार गलती से ये गलती कर दें, इसलिए इसे तीन एक्स और एक्स मान लेते हैं। तो जब इसमें से एक घटाओगे तो डिफरेंस दो आएगा, तो तीन में से एक गया दो और माइनस बावन, तो ये आया डिफरेंस। ध्यान रखना दो यूनिट है और एक्चुअल में ये डिफरेंस है दो, तो माइनस बावन उधर जाएगा प्लस का चौवन, दो यूनिट चौवन, एक यूनिट सत्ताईस, सत्ताईस थी इक्यासी। तो मुझे लगता है कि आप ऐसे भी करेंगे तो ज्यादा आसान रहेगा आपके लिए। करिए मेरे बच्चे। देखिए सवाल में कह रहा है कि what is the difference between the average of first 148 even positive number. मैं आपसे सिंपली पूछ रहा हूं कि भाई average of first 148 even positive number का औसत क्या होगा। तो आप कहेंगे सर कि पहली एन प्राकृतिक सम संख्याओं का औसत क्या होता है, <clears throat> माफ करना हमें उस पे जाना है। तो आप कहेंगे सर वो होता है एन प्लस वन, तो एक सौ अड़तालीस और एक एक सौ उनचास होगा। बिल्कुल सही है सर। कितना होगा मेरे बच्चे, एक सौ उनचास पक्का। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं average of first 129 odd positive number, भाई एक सौ उनतीस विषम प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा। तो आप जानते हैं ओड पॉजिटिव नंबर अगर n है तो उनका औसत भी n ही होगा, यानी 129 ही होगा। कह रहा जी इनके बीच का डिफरेंस बताइए, तो डिफरेंस निकालेंगे मेरे बच्चे, नौ में नौ गया जीरो, चार में दो गया दो, एक में एक गया जीरो, तो उनके बीच का जो डिफरेंस होगा मेरे प्यारे बच्चों कितना होगा, बीस। हाँ है ना। आइए मेरे बच्चे, करिए मेरे प्यारे बच्चों इस सवाल को, बहुत ही प्यारा सवाल है और ऐसे सवाल एक बार पूछा हुआ है और इस पर लगातार आपसे क्वेश्चन बना सकता है। कह रहा जी इन सारी संख्याओं का औसत निकालिए। तो मेरे प्यारे बच्चों एवरेज का जो फार्मूला होता है आप जानते हैं क्या होगा, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, सारे आंकड़ों का योग। तो एक, फिर जमा में दो जमा दो, फिर तीन जमा तीन जमा तीन, फिर चार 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 चार, पाँच पाँच पाँच, यानी सारे आंकड़ों का योग निकालना है। तो मेरे बच्चे कुल मिला के मतलब ये कि इन सबको जोड़ना है। तो देखो यार एक कितनी बार आ रहा है, एक बार, तो इसका योग एक आया। दो कितनी बार आया, दो बार, तो दो, दो, दो का वर्ग चार, यही बना योग। सर तीन कितनी बार आ रहा है, तीन बार, तो तीन तीन छह तीन नौ, इसे हम तीन का वर्ग लिख सकते हैं। चार कितनी बार आ रहा है सर, चार बार, तो चार चार आठ चार बारह चार सोलह, तो इसे चार का वर्ग लिख सकते हैं। आपको पैटर्न समझ में आ गया होगा कि ऐसे सात नहीं, अगर एन भी दे दे, यानी दस होता तो दस बार लिखा होता, आठ होता तो आठ बार लिखा होता। तो अगर ऐसे मेरे बच्चे लास्ट में एन लिखा होता तो एन एन बार लिखा होता। तो ये ऊपर जो हो जाता है ना इन सब का जोड़, वो जानते हो क्या हो जाता, वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, और ऐसे ही चलते चलते sum of first n natural number, इसका वर्ग। आपने कहा जी बिल्कुल सही है। अब मेरे प्यारे बच्चों मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं कि संख्याएं कितनी बनी। तो आप कहेंगे एक एक बार आया, दो दो बार आ रहा है, तीन तीन बार आ रहा है, चार चार बार आ रहा है, पांच पांच बार आ रहा है, और एन अगर होता तो एन बार आता। तो आंकड़ों की संख्या हो जाती एक जमा दो जमा तीन जमा एन, आंकड़ों की संख्या एन बार होती है। आपने कहा जी बिल्कुल सही है। तो मेरे प्यारे बच्चों इन सब का योग क्या होगा, तो आप कहेंगे ये तो फार्मूला लिखवाया था sir, sum of square of first n natural number. तो सर इसका फार्मूला लिखवाया था आपने n into n plus one into two n plus one by six sir, बिल्कुल सही है सर। और ये क्या है सर, ये तो sum of first n natural number है, इसका क्या फार्मूला था sir, n into n plus one by two, बिल्कुल सही है सर। कटिंग होगी, बिल्कुल होगी sir, n into n plus one यहाँ पे भी यहाँ पे भी कट गया, दो तिया छह कट गया, तो सर आंसर आ गया कितना, two n plus one by three. ये आपका शॉर्टकट बन गया ऐसे नंबर का। यानी अगर ये जितने भी नंबर लिख रखे हो जो लास्ट बार रिपीट हो रहा हो, जैसे यहां सात सात बार रिपीट हो रहा है तो इनकी वैल्यू सात रखो, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह बटे तीन करोगे तो उत्तर आएगा पांच। अगर मान लो यहां कहता कि दस आ रहा है और दस दस बार रिपीट हो रहा है तो आंसर क्या होता है, दस दूनी बीस, बीस और एक इक्कीस बटे तीन, यानी सात मेरा आंसर आ जाता। मेरी बात समझ रहे हो? अगर यहां एन आता आखिर में और एन बार रिपीट हो रहा होता तो मेरा औसत हो जाता two n plus one by three. सीधा सीधा स्टैंडर्ड, समझ गए मेरी बात को? आइए अब आगे।
मेरे प्यारे बच्चों, अभी थोड़ी देर पहले मैंने ये चीज आपको सिखाई थी कि अगर नंबर में पांच पांच का डिफरेंस बढ़ता चला जा रहा है तो आपका जो औसत है वो उसका आधा बढ़ता चला जाएगा। थोड़ी देर पहले ही समझाया था। अगर नंबर में मैंने बारह बारह का इंक्रीज किया है मेरे बच्चों तो उनका औसत उसका आधा छह छह बढ़ता चला जाएगा। अगर मेरे बच्चे नंबर में मैंने यहां छह छह का ना, कितने का इंक्रीज किया, तीन का। अगर नंबर में मैंने तीन तीन का इंक्रीज किया है, तीन का कितने का है, ये क्या बताया था ना, अच्छा मैंने ये कुछ एग्जांपल दिया था कि दो नंबर जोड़ दे, तीन नंबर जोड़ दे तो क्या मतलब, जितना आप नंबर में डिफरेंस आप यहां पे, जितना डिफरेंस आप यहां कर रहे हैं ना नंबर में, औसत में उसका आधा डिफरेंस जुड़ता चला जाता है। हाँ ये ना। तो ये मेरे प्यारे बच्चों अब हमारी अगली टाइप, और इसी पे मैं आप सारे सवाल करा रहा हूं। उम्मीद है आपको ये बात समझ आई होगी। और आज नंबर्स के रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है ना, वो सारे क्वेश्चन मैं पूरी तरह आपके खत्म करा दूंगा। आपको प्रैक्टिस करने की भी इवन जरूरत नहीं होगी, सारे क्वेश्चन यहीं क्लास में ही मैं आपको कराने जा रहा हूं। बताइए मेरे बच्चे इस सवाल को देखिए, ये उसी टाइप पे बेस्ड है। कह रहा है छह क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का औसत के है, यदि अगली दो प्राकृतिक संख्याएं भी शामिल कर ली जाए तो के की तुलना में आठ संख्याओं का औसत कितना अधिक हो जाएगा। कहता है जी छह क्रमागत प्राकृतिक संख्याएं, डिटेल नहीं कराना, बस पहला सवाल इसलिए समझा रहा हूं। कहता है छह नंबर है, इनका औसत है कितना के। अब आप जानते हैं कि क्रमागत प्राकृतिक संख्या है तो हर एक में डिफरेंस कितना जुड़ता चला जाता है, एक एक जुड़ता चला जाता है। अब सवाल में कह रहा है कि सर अगर हम इसमें अगली दो प्राकृतिक संख्याएं और शामिल कर दें, नेक्स्ट टू, अगर हम इसमें अगली दो प्राकृतिक संख्याएं और जोड़ दें, अगर दो और जोड़ दोगे तो डिफरेंस कुल मिला के कितना बढ़ जाएगा, एक और एक दो। आप सीधा क्या करो, हर एक में एक डिफरेंस बढ़ रहा है, दो संख्याओं में दो डिफरेंस बढ़ जाएगा। अगर संख्याओं में डिफरेंस दो बढ़ रहा है ना, तो औसत में मेरे बच्चे डिफरेंस का आधा यानी एक बढ़ेगा, नया औसत के प्लस वन हो जाएगा। तो सवाल में कह रहा है के की तुलना में आठ संख्याओं का औसत कितना अधिक होगा, तो पहले के था तो अब के प्लस वन यानी एक अधिक हो जाएगा मेरे बच्चे, कितना अधिक हो जाएगा, एक।
बताइए जी। कहता है पाँच क्रमागत संख्याओं का औसत ए, पाँच संख्याएँ, उनका एवरेज है ए, एक दो तीन चार पाँच। क्रमागत संख्या यानी हर एक का डिफरेंस एक एक है। अब कह रहा है अगर इसमें तीन संख्याएँ और शामिल कर लें तो अगर हर एक संख्या में एक एक जोड़ेंगे तो तीन संख्याओं में कितना डिफरेंस जुड़ जाएगा? तीन। तो औसत कितना बढ़ जाएगा? तीन का आधा, यानी नया औसत ए प्लस एक पॉइंट पांच हो जाएगा। नया औसत ए प्लस एक पॉइंट पांच हो जाएगा। क्या आप मेरी बात समझ पाए? बताइए मेरे बच्चे। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, बहुत ही प्यारा सवाल है, बस एक शब्द पे विशेष रूप से ध्यान देना होगा आपको। नेक्स्ट टू नेक्स्ट, ये अगले से अगले, ये जो है ना अगले से अगले, ये बड़ा अगली वर्ड है, इसको समझना जरूरी है। इस अगले से अगले शब्द का मतलब है कि जिन पाँच की हम बात कर रहे हैं उससे अगले पाँच और उससे अगले पाँच की हम बात कर रहे हैं। If the average of five consecutive integer is x, then find the average of next to next five consecutive integers. तो उससे अगले से अगले पाँच क्रमागत पूर्णांकों का औसत ज्ञात करो, अगले से अगले पाँच क्रमागत पूर्णांकों का औसत ज्ञात करो। यानी औसत जो निकालना ना, वो सारे पूर्णांकों का नहीं निकालना, अगले से अगले जो पाँच आएँगे उनका औसत निकालना है। मेरे बच्चों ध्यान देना, सवाल की भाषा थोड़ी सी आपको मैनेज करनी पड़ेगी, समझनी पड़ेगी। हाँ जी आइए, और मैं ये उम्मीद कर रहा हूं कि नेक्स्ट टू नेक्स्ट वर्ड आप समझ गए होंगे। भाई पाँच क्रमागत संख्याएँ, मैं कोई भी पाँच क्रमागत संख्या ले लेता हूं, मैं गिनती यहीं से कर लेता हूं, एक दो तीन चार पांच। आपने कहा जी हाँ। तो मेरे बच्चों इनका औसत क्या होगा? तो आप कहेंगे सबसे बीच वाला नंबर, तो औसत होगा सर तीन, औसत होगा मेरे प्यारे बच्चों तीन, बिल्कुल सही है। अब कहता है इससे अगली पाँच से अगली पाँच, मतलब पाँच ये और पाँच उससे आगे, तो कितने नंबर और चले जाएँगे? दस नंबर चले जाएँगे। तो सोचो इसमें दस जोड़ोगे मेरे बच्चे, मेरी बात समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे? इसमें दस जोड़ोगे तो यानी आखिरी जो क्रम पूर्णांक आएगा वो पंद्रह आएगा, फिर चौदह आएगा, फिर तेरह आएगा, फिर बारह आएगा और फिर ग्यारह। ये होंगे आपके आखिरी पाँच पूर्णांक, आखिरी पाँच पूर्णांक। तो इन आखिरी पाँच पूर्णांक का औसत कितना होगा मेरे बच्चे? तो आप कहेंगे तेरह, तो इनका औसत होगा तेरह। तो पहले वालों का औसत अगर तीन था तो अब औसत हो गया तेरह, तो अब वाले में कितना डिफरेंस आ गया? दस का डिफरेंस आ गया। तो मेरे बच्चे सही आंसर होगा एक्स प्लस टेन। फिर से समझाता हूं, सवाल में वो ये कह रहा है कि भाई पहले पाँच पूर्णांकों का औसत, पहले पाँच पूर्णांकों का औसत मान लीजिए तीन है। अब कहता है इससे अगले पाँच ले लीजिए, तो छह सात आठ नौ और दस, और उससे अगले पाँच ले लीजिए ये, तो कहता है इन अगले वाले पाँचों का औसत बताइए क्या होगा। तो इन अगले वालों का जो औसत होगा वो इस वाले औसत से कितना ज्यादा होगा, ये हमें कुल मिला के सवाल में बताना है।
मतलब शब्दों को चाशनी में लपेट रखा और कुछ नहीं कर रखा है। अरे हाँ है ना भाई, एक बात बताओ, यहां कोई भी पांच कंसेक्यूटिव इंटीजर है, सॉरी नेचुरल नंबर है, इंटीजर है तो इंटीजर है, पांच क्रमागत पूर्णांक है, मान लीजिए बात, इन पांचों क्रमागत पूर्णांकों का औसत अगर x है, कितना है मेरे बच्चे, x है, आपने मान लिया, तो ये बताओ अगले पांच का औसत क्या होगा? माफ करना, अगले पांच का औसत क्या होगा? तो आप कहोगे सर कुछ नहीं होगा, यहां औसत आठ होना है, यानी x प्लस आठ हो जाएगा। अगर यहां x था, सॉरी यहां आठ हो रहा है, यहां तीन था तो यहां आठ हो रहा है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो औसत में पांच पांच का इंक्रीज हुआ, तीन और पांच आठ, आठ और पांच तेरह। अगर आप नंबर पांच पांच बढ़ाते चले जाएंगे तो औसत भी पांच पांच बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन आप कहेंगे सर अभी आपने बताया था कि जितना डिफरेंस बढ़ रहा है उसका आधा औसत बढ़ रहा है। हाँ, उस बात में और इस बात में क्या फर्क, उस फर्क को समझो। अगर मैं आपको यह कहूं कि भाई पहली पांच संख्याएं बताओ, पांच कोई भी क्रमागत नंबर ले लो, हमने ले लिया जी दस, ग्यारह, बारह, तेरह और चौदह। मेरे बच्चों मुझे इनका औसत बताओ। आपने कहा जी औसत होगा बारह, एवरेज होगा बारह। अब मैं कहूं कि जी इसके अंदर पांच और संख्याएं शामिल कर लो, शामिल कर लो, तो पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। ध्यान देना, मैंने कहा शामिल कर लो, मैंने क्या कहा, शामिल कर लो, शामिल कर लो, तो इसका मतलब मैं अब औसत निकलवाना चाह रहा हूं इन सब का। मेरे बच्चों अब मैं औसत निकलवाना चाह रहा हूं इन सब का, हाँ है ना। अगर मैं इन सबका औसत निकलवाना चाह रहा हूं तो आप जानते हैं कि इन सबका औसत क्या होगा, दस और उन्नीस, भाई क्रमागत नंबर है, पहले और आखिरी का जोड़ कर लो, दस और उन्नीस उनतीस, उनतीस का आधा कितना आएगा, चौदह पॉइंट पांच। यानी औसत में डिफरेंस जो बढ़ा या औसत में जो अंतर आया वो ढाई का आया, जबकि एक्चुअल में यहां से यहां तक नंबर में डिफरेंस कितना आया था, पांच का। तो मेरी बात बिल्कुल सही है कि जितना नंबर में इंक्रीज हो रहा है उसका आधा औसत में होता है। लेकिन अगर मैं आपसे यह कह दूं कि भाई मुझे औसत ही केवल इन नंबर का बताओ, मैं ये पूछ ही नहीं रहा कि सबका औसत बताओ, मैं कह रहा हूं कि अगले पांच का औसत बताओ, तो अगले पांच का औसत तो मेरे बच्चे सत्रह ही हुआ ना। आप कहेंगे हाँ सर अगले पांच का औसत सत्रह हुआ, तो पहले पांच का औसत बारह था, अगले पांच का औसत सत्रह होगा, तो पांच पांच का इंक्रीज होता रहेगा, बारह पांच सत्रह, अगले पांच का सत्रह पांच बाईस, उससे अगले पांच का बाईस पांच सत्ताईस, हाँ है ना। वो ये नहीं कह रहा कि पिछले वालों को शामिल करें, नहीं, वो ये कह रहा है कि अब इसको हटा दो, अगले पांच का बताओ, अब इसको भी हटा दो, इससे अगले पांच का बताओ, उन्हें भी हटा दो, उससे अगले पांच का बताओ। तो ऐसी कंडीशन में आप ये देखा करो कि नंबर कितने बढ़ते जा रहे हैं, औसत भी उतना ही बढ़ता चला जाएगा उस डिफरेंस के अकॉर्डिंग, हाँ है ना। अगर कंसेक्यूटिव नंबर थे तो एक एक का डिफरेंस था, पांच नंबर बढ़ाए तो औसत पांच बढ़ गया, अगर दो दो का डिफरेंस होता और पांच नंबर बढ़ाए होते तो दस बढ़ जाता, हाँ है ना। अगर वो ये कहता कि इनको शामिल कर दें, इनको शामिल कर दें और अब औसत बताओ, तो फिर मेरे बच्चे ये देखना था कि यहां से डिफरेंस पांच बढ़ा तो औसत में ढाई बढ़ेगा। जब हम इनको भी रखें और इनको भी रखें तो शामिल कर दें और अगले वालों का, दोनों बातों में अंतर है। हाँ जी, तो इस सवाल में वो ये नहीं कह रहा था कि सबका औसत बताओ, अगर सबका औसत कहता तो फिर मेरा आंसर होता कि भाई इनका एक्स है तो अब आगे दस नंबर बढ़ रहे हैं तो एक, एक का डिफरेंस बढ़ रहा है, दस डिफरेंट, दस का आधा पांच, तो नया औसत एक्स प्लस पांच होगा।
अगर वो ये कह देता कि सबको शामिल करो तो मेरा औसत होता है एक्स प्लस पांच, लेकिन उसने ऐसा नहीं कहा, उसने कहा कि भाई अगले से अगले पांच बताओ। तो ऐसे केसेज में बस ये देखा करो कि अगर नंबर के बीच का डिफरेंस एक है, अगर नंबर के बीच का डिफरेंस एक है तो ये देखिए, और औसत एक्स है कि अब कितने नंबर और बढ़ रहे हैं, दस, तो औसत में भी दस का इंक्रीज हो जाएगा, यानी नया औसत एक्स प्लस दस हो जाएगा। हाँ है ना, ध्यान रखना, सम्मिलित करना और अगले से अगले वालों का इंडिविजुअल बताना, दोनों बातों में अंतर है। करिए मेरे प्यारे बच्चों इस सवाल को। कहता है यदि n क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का औसत तेईस है तो n प्लस फोर क्रमागत संख्याओं का औसत क्या होगा। तो मेरे बच्चे n नंबर है, आपने कहा जी हाँ, इनका औसत दे रखा है तेईस। अब कहता है चार संख्याएं और जोड़ रहे हैं, यानी n थी अब चार और जोड़ दी, तो चार संख्या और हर संख्या में एक एक का डिफरेंस, तो कितना जोड़ दिया चार, तो औसत में मेरे बच्चों चार का आधा यानी दो जोड़ेंगे, मतलब तेईस और दो पच्चीस। नया औसत मेरे प्यारे बच्चों पच्चीस हो जाएगा। तो नया औसत मेरे प्यारे बच्चों क्या होगा, पच्चीस। हाँ जी बताइए मेरे प्यारे बच्चों। कहता है जी पांच पचास क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का औसत x है, यदि अगली चार प्राकृतिक संख्याओं को भी जोड़ दें तो भाई अभी औसत x है, चार और संख्याएं शामिल कर देंगे तो आप जानते हैं हर संख्या में एक एक जोड़ेंगे तो मतलब डिफरेंस कितना बढ़ जाएगा, चार, तो औसत चार का आधा मतलब दो बढ़ जाएगा। तो नया औसत मेरे बच्चों x प्लस टू हो जाएगा। ये पेपर के क्वेश्चन है, एज इट इज आते हैं, बड़े से बड़े सवाल आप तुरंत क्रैक कर लेंगे। करिए मेरे प्यारे बच्चों। कह रहा है पांच लगातार सम संख्याओं का औसत के, तो पांच लगातार सम संख्या, देखने वाली बात क्या है, इवन नंबर है, पांच नंबर है और कंजुकेटिव, मेन चीज तो कंजुकेटिव है। पांच लगातार सम संख्या है और उनका एवरेज है मेरे बच्चों की। अब कह रहा है अगर एक संख्या और शामिल कर लें तो एक संख्या और शामिल करेंगे तो हर संख्या में डिफरेंस दो दो का होगा, क्योंकि इवन नंबर आपने कहा, तो कुल मिला के डिफरेंस कितना बढ़ जाएगा दो, तो औसत मेरे बच्चे डिफरेंस का आधा बढ़ेगा, यानी नया औसत के प्लस वन हो जाएगा मेरे बच्चों। नया औसत मेरे प्यारे बच्चों के प्लस वन हो जाएगा। हाँ या ना मेरे प्यारे बच्चों, किसी भाई को दिक्कत नहीं? करिए मेरे बच्चे।
कह रहे जी एन लगातार सम संख्याओं का औसत किया जी, मान लिया। अब कहता है जी दो लगातार क्रम और जोड़ दिए जाए, यानी दो और अगली इवन नंबर जोड़ दिए, तो हर एक में डिफरेंस दो होता है तो दो में डिफरेंस कितना हो जाएगा चार, तो औसत में उसका आधा, यानी नया औसत मेरे बच्चे के प्लस टू हो जाएगा। यानी जितना आप नंबर में डिफरेंस करेंगे उसका आधा औसत में करेंगे। मेरे प्यारे बच्चों करिए इस सवाल को, बहुत ही खूबसूरत सवाल है, अक्सर रिपीट होता है पेपर में। देखिए जी सवाल में क्या कह रहा है, कहता है एक टीम के पाँच सदस्यों के भार को क्रमानुसार मापा गया। कहता है एक टीम के पाँच लोग हैं, ये पहला आदमी, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा। जब इनको हमने क्रम अनुसार मापा, यानी ये कंजुकेटिव नंबर समझिए, कंजुकेटिव नंबर की तरह ट्रीट हो रहे हैं, क्रमानुसार मापा गया तो उनके औसत भार की गणना प्रत्येक सदस्य का भार लेने के बाद की गई। कहता है जी इनका एवरेज कैलकुलेट किया गया ना, इनका औसत भार की गणना प्रत्येक सदस्य का भार लेने के बाद की गई है। The average weight calculated after member, after each member is weighted, after each member is weighted, after each member is weighted. अब समझिए जी कहानी को। कहते हैं पाँच लोग थे, हर एक आदमी का एक एक करके औसत लेते गए, यानी सबसे पहले इसका औसत लिया। कहता है जी सबसे पहले इसका औसत निकाला, सबसे पहले मेरे बच्चों इसका औसत निकाला। मान लीजिए ए ही रहा, भाई जितना इस आदमी का वजन होगा वही औसत होगा। अब कहता है हमने इन दोनों आदमियों को, इन दोनों आदमियों का औसत निकाला, तो कह रहा है कि हर बार औसत एक एक किलोग्राम बढ़ता रहा, यानी नया औसत ए प्लस वन हो गया। फिर क्या किया जी, फिर हमने तीन आदमियों का औसत निकाला, इन तीन का, तो अब औसत ए प्लस टू हो गया, एक एक बढ़ता जा रहा है।
अब क्या करें, अब हमने इन चार आदमियों का औसत निकाला, अब क्या हुआ जी, औसत एक और फिर बढ़ गया। फिर क्या हुआ जी, हमने इन पांचों आदमियों का औसत निकाला, अब औसत फिर एक बढ़ गया, यानी ये तीन था तो अब हो गया ए प्लस फोर। मेरे बच्चों कहना क्या चाह रहा है सवाल में, कह रहा है कि अगर हम क्रम अनुसार एक एक आदमी का वेट मापते चले जाएं, यानी पहले एक आदमी का लिया औसत लिख दिया, फिर दो आदमियों का औसत लिया लिख दिया, फिर तीन आदमी का शुरुआत के तीन आदमी का औसत लिया लिख दिया, फिर चार आदमी का औसत लिया लिख दिया, फिर पांच आदमी का औसत लिया लिख दिया। और इस तरह से हमने देखा कि जब हम एक एक आदमी का औसत बढ़ाते चले जाते हैं, यानी एक एक आदमी को ग्रुप में शामिल करके औसत निकालते रहते हैं, यानी पहले एक ही संख्या का औसत निकाला, फिर दो का निकाला, फिर तीन का निकाला, फिर चार का निकाला और फिर पांच का निकाला। तो जब हम इस तरह से औसत निकाल रहे थे तो मेरे बच्चे हर बार औसत में एक एक की वृद्धि हो रही थी। और मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, मैंने आपको क्या समझाया थोड़ी देर पहले कि अगर आपके औसत में एक एक का इंक्रीज हो रहा है, औसत में एक एक का इंक्रीज हो रहा है, तो विश्वास मानिए आदमियों की संख्या में डबल इंक्रीज हो रहा होगा। बताया कि नहीं बताया? आपने कहा जी हाँ बताया था कि भाई अगर औसत एक एक बढ़ाओगे तो आदमियों का जो वजन होगा ना वो दो दो बढ़ता चला जाएगा। मेरे बच्चों आदमियों का जो वजन होगा वो कितना बढ़ता चला जाएगा, दो दो बढ़ता चला जाएगा, हाँ है ना। तो उसने यही पूछा कि भाई पहले वाले आदमी और आखिरी वाले आदमी के बीच का डिफरेंस कितना था। तो भाई पहला आदमी फिक्स हो गया, इसके बाद कितने आदमी थे, एक दो तीन चार, तो हर एक में दो दो बढ़ाओगे तो चार आदमी में कितना बढ़ जाएगा, आठ। यानी पहले और आखिरी आदमी के बीच का डिफरेंस था मेरे बच्चे आठ किलो। और ये बहुत लेंदी सवाल नहीं, मात्र एक सेकंड का क्वेश्चन है। बस आपको ये कॉन्सेप्ट समझना है कि अगर भाई एवरेज वेट एक किलोग्राम बढ़ रहा है तो उनका एक्चुअल वेट दो किलोग्राम बढ़ रहा होगा। पांच आदमी है, पहला आदमी फिक्स करते हैं तो उसका चार आदमी और रह गया, हर एक में दो दो बढ़ाओगे तो चार दूनी आठ, सीधा आंसर, एक सेकंड। हाँ है ना मेरे प्यारे बच्चों? लेकिन मेरी आदत है पहले तरीके से समझाने की, चीजों को फील कराने की, कतई एकदम जहर नहीं काटना सवाल में। आओ करिए मेरे बच्चे सवाल को पढ़िए आप ध्यान से। और मेरे प्यारे बच्चों, मेरा हर एक बैच हर महीने कैरियरविल ऐप पर आता है और पाँच तारीख को वो बैच आता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं मेरे बैच में तो ये जो पोस्टर आपके सामने आ रखा है, आप चाहें तो इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और इस बैच में हम छोटी से छोटी हर एक चीज़ का क्लियर करा रहे होंगे।
और इस बैच में आपको अरिथमेटिक भी पढ़ाया जाएगा, एडवांस भी पढ़ाया जाएगा, आपको परमुटेशन कॉम्बिनेशन भी पढ़ाया जा रहा है, प्रोबेबिलिटी भी पढ़ाया जा रहा है, स्टैट्स भी पढ़ाया जा रहा है, आपके स्टेट एग्जाम में आने वाली सारी चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं। और मैं पढ़ाता ऐसे ही हूँ धीरे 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 धीरे, बल्कि इससे भी धीरे चला जाता हूँ मैं क्लासेस में। तो ये तो फिर भी रिकॉर्डेड क्लास है और एडिटेड क्लास है हो गई। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं और इसके अंदर आपको सारी डाउट सेशन लाइव मिलते हैं। आपको हर एक चैप्टर पे हर एक क्लास के बाद उसके क्लास नोट्स मिलते हैं, हैंड रिटन क्लास नोट्स मिलते हैं। साथ ही साथ पीडीएफ मिलेगी जिसका आप चाहें तो प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। साथ के साथ जो ये बोर्ड वर्क होता है, ये पूरे का पूरा बोर्ड वर्क मिल जाएगा आपको, हाँ है ना। तो आपको फ्री टेस्ट सीरीज मिल रही है कैरियर ऐप पर। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये सारी फैसिलिटी मेरे बैच के साथ आपको अवेलेबल होती है। तो आप चाहें तो मेरे बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। पाँच तारीख से मेरा बैच है। देखिए दोस्त, 20 खिलाड़ियों का वजन क्रम में मापा जाता है और प्रत्येक खिलाड़ी के वजन को मापने के बाद औसत वजन की गणना की जाती है। फिर हर बार औसत वजन में तीन किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है। हर बार औसत वजन में तीन किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है। तो पहले और आखिरी के वजन के बीच का अंतर ज्ञात करिए। पहले और आखिरी के वजन के बीच का अंतर ज्ञात करिए। मेरे बच्चों, अगर औसत में तीन बढ़ रहा है ना, तो एक्चुअल में हर एक में वजन छह छह किलो बढ़ रहा होगा। अब आदमी कितने हैं बाबू? बीस। तो बीस में से पहला आदमी फिक्स कर दो, बचे कितने आगे? उन्नीस। और हर एक में अगर छह छह बढ़ाओगे तो उन्नीस छिक्के कितना होता है? बीस खिलाड़ियों का वजन क्रम में मापा जाता है। प्रत्येक खिलाड़ी के वजन को पहले और आखिरी के वजन के बीच का अंतर ज्ञात करना। मेरे बच्चों, इसके ऑप्शन में ही गड़बड़ लग रही मुझे, और ये उन्नीस छिक्के एक सौ चौदह होना चाहिए। तो ये उन्नीस तीस सत्तावन जिस भी विद्वान ने, हमारे इंटेलेक्चुअल ने किया, उसको काट के यहाँ एक सौ चौदह किलोग्राम लिख लीजिए। यानी मेरे प्यारे बच्चों, जो डिफरेंस होगा वो एक सौ चौदह किलो का होगा। हाँ जी, बताइए। देखिए मेरे बच्चे, बहुत ही खूबसूरत सवाल। कह रहा है सैंतीस में से छात्र छह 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 सात छात्रों की ऊंचाई क्रम से मापी जाती है। कितने छात्रों की मेरे बच्चे? सात। सैंतीस में से केवल सात छात्रों की ऊंचाई मापी गई, केवल सेवन लड़कों की। तो सारी चर्चा जो चल रही है वो सेवन पे चल रही है। अब कह रहा है कि हम जब क्रमानुसार माप रहे हैं तो हर बार औसत जीरो पॉइंट पांच बढ़ रहा है। तो अगर औसत जीरो पॉइंट पांच बढ़ रहा है तो एक्चुअल जो वजन होगा या एक्चुअल जो हाइट होगी वो कितनी बढ़ रही होगी? एक। एक्चुअल हाइट मेरे प्यारे बच्चों उनकी एक एक बढ़ रही होगी। आपने कहा जी बिल्कुल सही बात है। अगर एक्चुअल हाइट एक एक बढ़ रही है तो बच्चे कितने हैं? सात। सात में से एक तो फिक्स कर दो, आगे कितने बचे? छह। और हर एक में एक एक बढ़ाओगे तो ये वाला कितना बढ़ जाएगा? छह। तो यानी इनके बीच का जो डिफरेंस होगा मेरे बच्चों कितना होगा? छह।
तो पहले और अंतिम छात्र के बीच का अंतर कितना होगा? छह। ये सब टाइपिस्ट दिमाग लगा रहा है हमारा, तो आंसर होगा छह, क्योंकि उसने सीधा छह को तीन पॉइंट पांच ना जीरो पॉइंट पांच से गुना करके तीन आंसर ला दिया, तो आंसर होगा मेरे बच्चे छह। घबराना नहीं, जो मैं बता रहा हूं वही सही। कहता है छब्बीस में से ग्यारह सदस्यों का वजन क्रम में मापा जाता है और प्रत्येक सदस्य के वजन को मापने के बाद औसत वजन की गणना की जाती है, फिर हर बार औसत वजन में एक किलोग्राम की वृद्धि होती है। तो अगर औसत में एक किलोग्राम की वृद्धि होती है तो एक्चुअल वेट में दो किलोग्राम की वृद्धि होती है मेरे बच्चे, एक्चुअल वेट में दो किलोग्राम की वृद्धि होती है, हाँ है ना। अब कहानी है केवल ग्यारह सदस्यों की और किसी की नहीं है, सिर्फ ग्यारह सदस्यों की बात है। तो ग्यारह सदस्यों में मेरे बच्चे पहला सदस्य फिक्स कर देंगे तो बच्चे कितने? दस, और हर एक में दो दो का डिफरेंस लोगे तो कितना वजन का डिफरेंस आएगा? बीस किलो। तो इसका मतलब उनके वजन में जो अंतर आएगा मेरे प्यारे बच्चों वो बीस किलो का आएगा। कितने का आएगा? बीस किलो का, हाँ है ना। मेरे प्यारे बच्चों आप सभी को नमस्कार। मेरा नया बैच पांच मई दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो रहा है। मैं इस बैच में आपको ए से लेके जेड तक, जीरो से लेके हीरो तक हर एक छोटी से छोटी चीज बारीकी से समझाऊंगा और किसी भी कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम को आप आसानी से क्लियर कर पाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों इस बैच में आपको क्या क्या चीजें मिलती हैं। पहली चीज, सारी की सारी लाइव क्लासेस मिलती हैं। दूसरी, वो लाइव क्लासेस आपके पास अगले एक साल तक रिकॉर्डेड रहने वाली हैं। तीसरी चीज, आपकी प्रैक्टिस बैचेज भी इसी के अंदर मिलेगा। चौथी चीज, यहां आपको लाइव डाउट सेशन मिलेगा। पांचवी चीज, आपको यहां पर free of cost test series provide कराई जाती है। थैंक यू मेरे बच्चे। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, इस सवाल को करने का प्रयास करिए। सवाल में कह रहा है पांच संख्याओं का औसत छब्बीस पॉइंट चार, पहली संख्या शेष चार संख्याओं के योग का पांचवा भाग है। कहता है पांच संख्याएं एक दो तीन चार पांच। सवाल में कह रहा है कि पहली जो संख्या है चार शेष संख्याओं के योग का पांचवा भाग है। तो इसका मतलब अगर इन चारों संख्याओं का योग मेरे बच्चे में पांच एक्स मान लूं तो ये वाला नंबर कह रहा है कितना है, एक बटे पांच, मतलब एक्स है। भाई यूनिट में मानना चाहो आप यूनिट में मान लो, ऐसे करना चाहो ऐसे कर लो। पहली संख्या क्या होगी आपसे पूछा है, तो मेरे बच्चे औसत निकालने का सूत्र क्या होगा सर? सारी संख्याओं का योग तो पांच और एक छह एक्स बटे संख्याएं कितनी सर, एक दो तीन चार पांच, और औसत दे कितना रखा है मेरे बच्चे छब्बीस पॉइंट चार, छब्बीस पॉइंट चार। अब मेरे बच्चे पॉइंट हटाएंगे, बटे दस लाओगे, पाँच दूनी दस, छः से काटोगे छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस, दो से काटोगे बाईस, तो एक्स की वैल्यू आ गई मेरे बच्चे बाईस। इसका मतलब जो पहली संख्या है वो हमने एक्स मान ली तो वो आ गई बाईस। भाई बड़ा सिंपल सा फंडा है, पांच संख्याओं का औसत इतना है, पहली संख्या शेष चार संख्याओं के योग का, पहली संख्या शेष चार संख्याओं के योग का, तो चार संख्याओं के योग का एक बटे पांच, यानी चार संख्याओं का योग पांच एक्स मान लूं तो पहली संख्या का हो जाएगा पांचवा भाग यानी एक बटे पांच, तो पांच एक्स का एक बटे पांच एक्स। बहुत सुंदर।
बताइए मेरे बच्चे। कह रहे जी आठ क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का औसत इतना है। आठ क्रमागत प्राकृतिक संख्याएं एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ। हाँ जी, तो मेरे बच्चे इनके औसत कौन सा होगा? आठ का क्या है? इवन नंबर, तो आठ का आधा चार, यानी फोर्थ नंबर और मेरे बच्चे फिफ्थ नंबर, यानी अगर ये चौथी संख्या है और ये पांचवी संख्या है मेरे बच्चों, तो इनके बीच का जो होगा वो मेरा औसत होगा, और इनके बीच का नंबर है अड़तीस पॉइंट पाँच और कंजुकेटिव नंबर है, मतलब नेचुरल है, ये अड़तीस पॉइंट पाँच है तो ये उनतालीस होगा और ये मेरे बच्चे अड़तीस होगा, तभी तो इनके बीच अड़तीस पॉइंट पाँच आया। आपने कहा हाँ। कह रहा सबसे बड़ा नंबर बताओ, तो मेरे बच्चे ये इसके बाद कितने नंबर हैं? एक दो तीन, तो हर एक नंबर एक एक बढ़ेगा तो उनतालीस और तीन बयालीस, तो इसका मतलब सबसे बड़ा नंबर क्या होगा मेरे बच्चों? बयालीस। सबसे छोटा क्या होगा? तीन घटा दो, पैंतीस। हाँ है ना? करिए मेरे बच्चे। कहता है ग्यारह और अस्सी के बीच सभी संख्याओं का औसत क्या है जो छह से विभाज्य है। कहता है ग्यारह से अस्सी के बीच में ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो छह से डिवाइड होती है। तो मेरे बच्चों दो चीजें विशेष रूप से ध्यान देने की है। एक तो ये शब्द बीच, क्योंकि बीच शब्द बहुत खतरनाक है। तो भैया बीच शब्द का मतलब है कि ना तो आप ग्यारह ले सकते ना अस्सी, तो इनसे छोट बीच के ऐसे नंबर ढूंढने हैं जो छह से डिवाइड हो। तो ग्यारह से अगला नंबर छह से कौन सा डिवाइड होता है? तो आप कहेंगे बारह, फिर अट्ठारह और फिर ऐसे ही। और मेरे बच्चे अस्सी के आसपास कौन सा नंबर है जो छह से भाग होगा? तो पहाड़ा पढ़ोगे बारह छह बहत्तर, तेरह छह अठहत्तर। वैसे ही छोटा नंबर है, आराम से चेक कर लोगे, कोई बड़ी चीज है नहीं, हाँ है ना। लेकिन अगर मेरे बच्चों कोई बड़ा नंबर होता फिर कैसे चेक करते? तो अस्सी को छह से भाग दे लो, तो छह से भाग देंगे, छह कम छह, हाँ जी, शेषफल कितना बचा? दो। फिर छह तीन अट्ठारह, शेषफल कितना बचा? दो। तो जैसे ये दो शेषफल आ रहा है ना, तो हमें पता चल गया कि अस्सी से दो कम यानी अठहत्तर भाग हो जाएगा। अब मेरे बच्चों ये कंजुकेटिव नंबर है, और अगर कंजुकेटिव नंबर है तो कंजुकेटिव का एवरेज कैसे निकाल सकते हैं? पहले और आखिरी का औसत, तो बारह जमा अठहत्तर का आधा, तो ये आएगा पैंतालीस। भाई बारह और अठहत्तर का जोड़ेंगे तो नब्बे, नब्बे का आधा पैंतालीस, यानी मेरे बच्चे इस हालत में औसत होगा फोर्टी फाइव। हाँ है ना, पक्का? बताइए जी।
आइए मेरे बच्चे, आठ और चौहत्तर के बीच सभी संख्याओं की औसत क्या होगी? आठ और चौहत्तर के बीच की सभी संख्याओं का औसत क्या होगा जो सात से डिवाइड हो? तो मेरे बच्चे आठ के बाद वाला कौन सा नंबर है जो सात से भाग होगा? तो आप कहेंगे सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, ऐसे चलते चलता है। और चौहत्तर से पहले सत्तर दिखाई दे रहा है, तो औसत निकालने को क्या करना पड़ेगा? पहले और आखिरी का जोड़ बटे दो। ये मेरे प्यारे बच्चों मेरा औसत होगा। हाँ है ना? करिए मेरे बच्चे इस सवाल को। कह रहे सौ और दो सौ के बीच सभी संख्याओं का औसत क्या होगा जो तेरह से भाग होगा? तो मेरे बच्चे सौ के आसपास तेरह का पहाड़ा पढ़ोगे, तेरह सात इक्यानवे, तेरह आठ एक सौ चार। भाई बीच शब्द इस्तेमाल हो रखा है तो मतलब ना सौ ले सकते हैं ना दो सौ, तो सौ और दो सौ के बीच ही ढूंढना है। तो एक सौ चार फिर एक सौ सत्रह और ऐसे ही मेरे बच्चे दो सौ से छोटा नंबर लेना है। तो ये नंबर तो छोटा है, सीधा सीधा भाग दे लेते हो, लेकिन तरीका ये है कि आप इसे तेरह से भाग दीजिए और मल्टीपल ढूंढिए। तेरह से भाग देंगे, तेरह कम तेरह कितना बचा सात, तेरह पंजे पैंसठ कितना बचा पांच, तो शेषफल आया पांच। तो दो सौ में से पांच घटाया मेरे प्यारे बच्चों एक सौ पिचानवे। बिल्कुल सही है सर। तो मेरे बच्चों औसत निकालना है तो क्या फंडा होता है? पहला नंबर ले लो, लास्ट नंबर ले लो, दो से भाग दे दो। वो मेरे भाइयों मेरा आंसर होगा पाँच चार नौ नौ एक और एक दो, दो सौ निन्यानवे बटे दो। तीन सौ को दो से भाग देंगे डेढ़ सौ, तो ये एक कम है तो एक सौ उनचास पॉइंट पाँच। हाँ है ना मेरे बच्चों? बताइए मेरे बच्चे, कह रहे the mean of five observation is eleven. कहता है ये पांच आंकड़े दे रखे हैं और पांचों क्रमागत संख्याएं एक्स एक्स प्लस टू यानी दो दो के डिफरेंस पे। कहता है इनका औसत ग्यारह, तो अंतिम तीन प्रेक्षणों का औसत क्या होगा? तो मेरे बच्चे लगातार संख्याएं एक दो तीन चार पांच, तो पांच संख्याएं तो सबसे बीच वाली औसत होगी। आपने कहा हाँ, तो वो बीच वाली वैल्यू तो दे ही रखी है उसने कितनी, ग्यारह। तो वो कह रहा है कि भाई बीच वाली वैल्यू है ग्यारह, अगली है तेरह, उससे अगली है पंद्रह, और औसत क्या होना मेरे बच्चे, बीच का।
औसत क्या होना मेरे भाई? बीच का। तो बीच का क्या हुआ? तेरह। तो नया औसत क्या होगा? तेरह। भाई एक बात समझो, आपको कुछ नहीं करना, बस एक बात समझनी थी कि ये पांच संख्याएं एक दो तीन चार पांच, इसका औसत ये वाला होगा, बिल्कुल। अब कह रहा है कि अगर ये तीन नंबर ले लें, ये तीन नंबर ले लें और इनका औसत बताओ, तो सर इनका औसत ये वाला होगा एक्स प्लस छह। तो ये पहले वाले से कितना ज्यादा है? दो ज्यादा। तो पहले वाला ग्यारह था, तो अब ये दो ज्यादा, मतलब औसत कितना हो जाएगा? तेरह। हाँ है ना। आइए मेरे बच्चे करिए इस सवाल को, बहुत ही प्यारा सवाल है, देखते हैं कौन बच्चा सबसे पहले उत्तर देता है। कहता था average of five consecutive integer starting with m is n. पांच क्रमागत संख्याओं का औसत जो m से प्रारंभ होता है n है। पांच क्रमागत संख्याएं, तो मेरे बच्चे कोई भी पांच क्रमागत संख्याएं मान लीजिए। आपने कहा जी मैंने मान लिया एक दो तीन चार पांच, और जरूरी नहीं है कि आप इस चीज को लिखें पेपर में, बिल्कुल भी नहीं। अब बस सीधा सीधा सोच लिया। आपने कहा जी पांच क्रमागत संख्याएं जो m से प्रारंभ होती हैं, यानी आपने इसे m मान रखा है, तो इनका औसत है n। तो मेरे बच्चे पांच संख्याओं का औसत बीच वाला होगा, इसका मतलब n की वैल्यू आ गई तीन। अब कह रहा है जी हमने और आगे संख्या लेनी है, लेकिन वो जो संख्याएं शुरू होंगी वो किससे होंगी? M प्लस टू से। किससे शुरू होंगी मेरे बच्चे? M प्लस टू से शुरू होंगी। तो m की वैल्यू एक है, इसमें दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? तीन। तो यानी अब जो संख्याएं शुरू हो रही है मेरे बच्चों किससे शुरू हो रही है? तीन से। अब जो संख्याएं शुरू हो रही है मेरे बच्चों किससे शुरू हो रही है? तीन से। आपने कहा जी बिल्कुल सही है सर। अब जो संख्याएं शुरू हो रही है वो तीन से शुरू हो रही है, बिल्कुल ठीक है। अब तीन से कितनी संख्याएं हो रही है मेरे बच्चे? छह संख्याएं, तीन चार पांच छह सात आठ। लेकिन औसत कौन सा होगा? छह संख्याओं में छह का आधा करेंगे तीन, यानी तीसरी और चौथी संख्या का आधा, तो पहली दूसरी तीसरी है चौथी है, तो इनका आधा। पांच और छह का आधा कितना हुआ मेरे बच्चे? तो भाई पांच और छह के बीच में कितना, कौन सी वैल्यू पड़ी बताओ? तो आप कहेंगे सर पांच पॉइंट पांच। अब नया औसत होगा पांच पॉइंट पांच। पहले औसत क्या था? तीन, अब हो गया पांच पॉइंट पांच, तो कितना बढ़ गया? दो पॉइंट पांच। तो पहले औसत अगर n था तो अब मेरे बच्चे दो पॉइंट पांच बढ़ गया, तो अब नया औसत n प्लस टू पॉइंट फाइव हो गया, n प्लस टू पॉइंट फाइव हो गया मेरे बच्चों। हाँ है ना? आप कहें तो दे ही नहीं रखा, ये रहा ना, देखो दो को n से दो n से भाग दोगे n आएगा, पांच को दो से भाग दोगे दो पॉइंट पांच आ गया। फिर से समझाने की कोशिश करता हूं, समझिए जो बच्चे नहीं समझ पाए। देखिए मेरे बच्चे, कहता पांच संख्या है, आप अपनी तरफ से कोई भी पांच संख्याएं ले लीजिए, एक दो तीन चार पांच। और अभी तक हम पढ़ते पढ़ते इतनी समझ तो विकसित हो ही गई होगी कि भाई लगातार नंबर है तो बीच में कौन सी औसत होनी है, हाँ है ना। तो मेरे बच्चे हमारा औसत होगा तीन और इसी को उसने नाम दे रखा है एन।
और जहां से हमने शुरू किया इसको नाम दे रखा है एम, बिल्कुल सही है जी। अब कह रहा है जी जहां से हमने शुरू किया, हमने शुरू किया एम से, लेकिन कह रहा है अब शुरू करो एम प्लस टू से। एम प्लस टू का मतलब एम, एम की वैल्यू एक, एक में दो जोड़ो तीन से, यानी तीन से शुरू करो। और कितनी संख्या लिखनी, छह, तीन चार पांच छह सात आठ, ये तीन संख्याएं होगी। औसत क्या होता है मेरे बच्चे? औसत होता है बीच वाली। तो छह संख्याओं का बीच निकालोगे तो क्या आएगा, थर्ड नंबर और फोर्थ नंबर। भाई ये तो इतने सवाल करा दिए मैंने, इतनी समझ तो होनी चाहिए। तो इन दोनों के बीच का, इन दोनों के बीच की वैल्यू क्या आएगी, पांच पॉइंट पांच। तो भैया एन की वैल्यू थी तीन, तो ये तीन से कितना ज्यादा, ढाई, मतलब एन से ढाई ज्यादा, दो पॉइंट पांच। हाँ है ना मेरे बच्चों? ये मेरे बच्चे अब जरा सामने आइए। कह रहा है एक्स से शुरू होने वाली पांच लगातार संख्याओं का औसत ए, एक्स से शुरू होने वाली पांच लगातार संख्याओं का औसत ए। तो कोई भी पांच लगातार संख्या ले लेते हैं, एक दो तीन चार पांच, समझने के लिए। तो आप कहेंगे सर अगर हमने इसको एक्स माना है तो मेरा औसत आएगा सर तीन, और उसको नाम दिया इन्होंने ए, सर कोई बुराई नहीं है। अब कह रहा है एक्स प्लस टू से शुरू होने वाली, तो भैया एक्स की वैल्यू वन लियो तो इसमें दो जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे तीन। तो तीन इसका मतलब अब आप शुरुआत कर रहे हो यहां से, और कितनी संख्या लेनी है, आठ संख्या लेनी मेरे बच्चे, कितनी संख्या लेनी है, आठ संख्या लेनी है। तो देखिए जो मूर्ख बच्चे हैं वो तो ऐसे करेंगे कि भाई अगली आठ संख्या लेनी तो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, क्योंकि आठ संख्या लेनी तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ संख्याएं होगी जी। अब इनके बीच का औसत निकालेंगे तो इसके और इसके बीच का नंबर होगा, इसके और इसके बीच का नंबर होगा, मतलब सिक्स पॉइंट फाइव होगा। तो अगर ए की वैल्यू तीन है या तीन की वैल्यू ए है तो ये तीन से कितना ज्यादा है, साढ़े तीन, तो नया औसत हो जाएगा ए प्लस साढ़े तीन। हाँ जी, लेकिन जो मेरे बच्चे जो बहुत समझदार हैं वो इस बात को ऐसे देखेंगे कि सर हमें औसत निकालना है अब तीन से शुरू होने वाले नंबर का, और तीन से कितनी संख्या ले रहे हो सर, आठ संख्या ले रहे हो, कितनी संख्या ले रहे हो, आठ संख्या ले रहे हो। तो हर संख्या में एक एक जोड़ोगे तो तीन के बाद सात संख्या और बच गई, तो कितना डिफरेंस आएगा, सात। तो मेरे बच्चे अगर नंबर में सात का डिफरेंस है तो औसत में क्या होगा, सात का आधा, यानी नए औसत में ए प्लस सात का आधा यानी तीन पॉइंट पांच जोड़ना होगा। ये मेरे बच्चे नया औसत आ जाएगा, ये मेरे भाई नया औसत आ जाएगा मेरा, हाँ है ना।
आइए मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, सवाल बहुत ही प्यारा है। देखिए मैं इस सवाल को कॉन्सेप्चुअली समझाता हूँ, ऑप्शन से नहीं ले जाता हूँ क्योंकि ऑप्शन से तुरंत ही क्रैक आउट हो जाएगा बहुत सारे बच्चों का। एम और एन की वैल्यू पूछिए तो नेचुरल है, एम की वैल्यू बड़ी होगी तो यहाँ तो छोटी है तो ये ऑप्शन कट गया। ये 35 का वर्ग माइनस 20 का वर्ग लोगे तो 400, और भैया 35 का वर्ग लोगे तो 5 का 25 और 3 चौक 12, 1200 में से 400 घटाएंगे तो 600 तो नहीं बचेगा, तो ये ऑप्शन भी कट गया मेरे बच्चों। यहाँ आओगे 20 छोटा है 25 बड़ा है तो ये भी कट गया, तो बचा है इसका मतलब बी, तो ऑप्शन बी ही इसका आंसर होगा। लेकिन ये पेपर का क्वेश्चन है और ऑप्शन से नहीं, इसको कॉन्सेप्चुअली समझाने की मैं कोशिश करता हूँ। मेरे बच्चों एक बात ध्यान से समझना, बहुत ही आसान सवाल है, चुटकियों में सोल्व करने वाला, लेकिन चुटकियों में आप तब कर पाएंगे जब आपकी समझ उस रूप में विकसित हो पाएगी, और जब तक वो समझ विकसित नहीं होगी सवाल नहीं कर पाओ। ओके आइए मेरे बच्चे, कहता है 35 क्रमागत संख्या है, उनका औसत एन है। अब मेरे बच्चों थोड़ा दिमाग दौड़ाना, अगर 35 संख्या है और उनका औसत क्या दे रखा है एन है, और 35 लगातार संख्या है, 35 लगातार संख्या है, तो मेरे बच्चे 35 संख्या है तो औसत कौन सी संख्या होगी? क्रमागत संख्या है तो 35 में एक जोड़ा दो से भाग दिया, 36 का आधा 18वीं, यानी अगर लगातार 35वीं संख्या लिखोगे और ये पहली संख्या है और ये लास्ट संख्या है मेरे बच्चों, तो औसत जो होगा ना वो एटीन्थ नंबर होगा। एवरेज जो निकलेगा मेरे बच्चों कौन सी संख्या होगी, तो आप कहेंगे 18वीं संख्या होगी। बिल्कुल सही, इसमें कोई दिक्कत किसी भाई को नहीं है जी। 18वीं संख्या मेरे बच्चों सबसे आखिरी ना औसत होगी, और इस औसत का नाम उसने दे रखा है एन, इस औसत का नाम दे रखा है एन। बहुत सुंदर जी। अब कह रहा है कि अगर हम इसमें से पहले 10 नंबर हटा दें, पहले 10 नंबर हटा दें और अगले 10 नंबर जोड़ दें, तो मेरे बच्चों ये बताओ सोच समझ के, अगर आप पहले 10 हटा दोगे, 35 संख्याएं थी, शुरुआत के 10 हटा दो और अगले 10 जोड़ दो, तो संख्या तो आज भी 35 ही रही ना। आप कहेंगे हाँ सर संख्या तो आज भी 35 ही रही। भाई 35 नंबर थे, शुरुआत के 10 हटा दिए और अगले 10 जोड़ दिए, तो नंबर तो अभी भी 35 ही रहे। बिल्कुल सही है। अगर मेरे बच्चों ऐसा है कि शुरुआत के 10 हटा के और आखिरी के 10 जोड़ दे रहे हो तब भी नंबर 35 ही है, तो अब जो नए नंबर बनेंगे उसका औसत भी तो इसी तरह निकलेगा, 35 बटे जमा एक बटे दो यानी 18वां नंबर, यानी जो अब नई सीक्वेंस बनी उसमें 18वां नंबर ही औसत होगा। लेकिन 18वां चालू कहां से होगा, क्योंकि यहां से तो शुरुआत के 10 नंबर आपने हटा दिए, लिस्ट से रिमूव कर दिए, अरे हाँ है ना, यहाँ से शुरुआत के दस नंबर हटा दिए। भाई ये शुरुआत से अठारहवां नंबर था, लेकिन शुरुआत से दस नंबर आपने हटा दिए, तो अब यहाँ से अठारहवां नंबर कौन सा हो जाएगा बताओ मुझे। तो आप कहेंगे सर यहाँ से अठारहवां नंबर हो जाएगा ट्वेंटी एट्थ, क्योंकि दस नंबर रिमूव कर दिए तो ट्वेंटी एट्थ जो पोजीशन होगी अब वो मेरा औसत होगी। और मेरे बच्चों ये क्या दे रखा है, इसका नाम लिख रखा है एम। आपने कहा जी बिल्कुल। अब एक मूर्ख से मूर्ख बच्चा भी ये बात को समझता है क्या कि भाई लगातार नंबर है, कितने नंबर है, लगातार नंबर है, तो 18 के बाद कितनी संख्याएँ और आ रही हैं, 10 संख्याएँ और आ रही हैं, और हर एक नंबर में एक एक का डिफरेंस है, तो 10 संख्याओं में कुल मिला के कितने का डिफरेंस हो गया, 10 का। इसका मतलब ये जो नंबर है इससे ये नंबर 10 बढ़ा है, मतलब मैं ये कह सकता हूं कि m माइनस एन की वैल्यू जो है वो 10 है। आपने कहा जी हाँ, और हमें फार्मूला लिखा हुआ है sir m square minus n square, ये बराबर है सर 600 के, तो a square minus b square का फार्मूला लगाएँगे तो a minus b into a plus b, ये 600 है मेरे बच्चे, तो m माइनस एन की वैल्यू है 10, यहाँ रखेंगे 10, 10 से काटेंगे तो m प्लस एन की वैल्यू कितनी आ गई, तो 60। अब मेरे बच्चों m माइनस एन की वैल्यू 10 रखने भी तो m प्लस एन आया, तो m माइनस एन आ रखा है 10 और m प्लस एन आ रखा है 60, तो सोल्व करके m और n की वैल्यू निकाल देंगे, बिल्कुल निकलेगी। जोड़ोगे तो मेरे बच्चे m की वैल्यू आ जाएगी, n से n कट के टू एम बराबर सत्तर, तो m की वैल्यू 35 और n की वैल्यू आ जाएगी 25। तो मेरे भाइयों आपका सही उत्तर होगा बी। किसी भाई को समझ नहीं आया होगा तो मैं दोबारा समझाता हूं, घबराना मत। देखिए बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल पार्ट से समझेंगे, धीरे धीरे समझेंगे आराम से। मेन लड़ाई क्या है बस उस पर आते हैं, जो समझ गए वो बहुत अच्छे बच्चे हैं। कि भाई मैंने समझो, उसने कहा कि average of 35 consecutive natural number, 35 क्रमागत संख्याएँ, मैं कोई भी 35 नंबर ले लेता हूँ, तो मैं गिनती करता हूँ एक से, एक दो तीन चार, ऐसे चलते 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 मैंने 35 संख्याएँ ले ली। ये तो थी भाई पहली कंडीशन, बिल्कुल ठीक है। अब आते हैं दूसरी कंडीशन पे। अब दूसरी कंडीशन में कह रहा है कि मैंने शुरुआत के 10 नंबर हटा दिए, तो एक से लेके 10 तक हटा दिए, तो गिनती कहाँ से चालू करूँगा, 11 से, 11 12 13 14 ऐसे, और आखिर के 10 नंबर जोड़ दिए, तो 35 में 10 नंबर और जोड़ देंगे मेरे बच्चे, तो गिनती कहाँ तक जाएगी, 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45, अब 45 तक गिनती चली जाएगी। भाई मैंने शुरुआत के 10 हटा दिए, अगले 10 लगा दिए। आपने कहा जी हाँ। अब कुछ समझ नहीं आ रहा तो सिंपल इतनी सी बात आपको समझनी है कि अगर यहाँ से देखें तो गिनती लगातार है, यहाँ से भी गिनती लगातार है। अच्छा यहाँ 18वीं पोजीशन जो होगी वो मेरा औसत होगा, क्योंकि नंबर तो 35 ही है भाई, नंबर तो ये भी 35 है, नंबर ये भी 35 है, और अगर क्रमागत संख्या है तो औसत बीच वाला नंबर होता है, तो 35 संख्याओं में बीच वाली कौन सी हुई, 18वीं संख्या, तो यहाँ से भी 18वीं संख्या है, एटीन्थ नंबर एवरेज होगा, और इसकी भी एटीन्थ नंबर एवरेज होगा।
इसकी भी एटीन्थ नंबर एवरेज होगा। आपने कहा जी हाँ। किसी भाई को दिक्कत है? नहीं है जी। लेकिन अगर मैं इस 18वीं पोजीशन वाले नंबर के बारे में पूछूं कि ये नंबर क्या होगा, ये नंबर क्या होगा, तो आप कहेंगे यहां से 18वीं संख्या है, बिल्कुल 18वीं संख्या है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहां से 18वीं संख्या है तो इस नंबर को मैं फिक्स कर दूं तो इसका कितने नंबर है? 17 नंबर है। इसका कितने नंबर है सर? 17 नंबर है। और हर नंबर एक एक बढ़ता चला जाएगा तो 17 बढ़ जाएंगे, तो 11 में 17 जोड़ोगे मेरे भाई तो ये नंबर कितना होगा? 28। ये कितना होगा? 28। और इसका नाम उसने दे रखा है एम, समझाने के लिए। और यहां से 18वां नंबर 18 ही होगा क्योंकि कंटिन्यू नंबर है, और ये इसका नाम दे रखा है एन। तो यानी पहले औसत एन था तो अब औसत एम आ गया। मैं आपको सिर्फ यही कहना चाह रहा हूं कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना हुआ, तो 28 और 18 के बीच का डिफरेंस 10 हुआ। हाँ है ना, नंबर ये नहीं है, लगातार नंबर नहीं है, ये सिर्फ समझाने के लिए कि भाई यहां जो नंबर होगा और यहां जो नंबर होगा उन दोनों के बीच में डिफरेंस मात्र 10 का होगा। अगर आप समझ पा रहे हैं तो सीधा देखिए कि भाई 1 से लेकर 35 तक में औसत एन है, शुरुआत के 10 हटा दिए तो औसत भी, और अगले 10 जोड़ दिए तो औसत भी तो 10 आगे चला जाएगा। यानी जो औसत यहां था उससे 10 आगे चला गया, तो डिफरेंस दोनों औसत में कितना है? 10 का। और बस इसी की जरूरत तो थी इसका आंसर निकालने के लिए। एम माइनस एन अगर 10 आ गया फिर लड़ाई बची कहां है? तो भैया 10 से काटेंगे 600 तो, तो कितना रह जाएगा? 60, सोल हो जाएगा। हाँ जी, देखिए मेरे बच्चे, सवाल में कह रहा है एक समूह की ए की 8 लगातार सम संख्याओं का योग 376 है। तो मेरे बच्चे अगर 8 संख्याओं का योग 376 है तो औसत क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे 8 से भाग दे देंगे सर, 8 चौक बत्तीस, आठ सातों छप्पन, यानी सर इनका औसत था 47। अब कह रहा है जी एक और नंबर है, एक और सेट है, उसका नाम रख लेते हैं मेरे बच्चे, मान लीजिए बी। और बी के अंदर कितने डाटा है? 1 2 3 4 5, 5 आंकड़े हैं जी, 5 लगातार संख्या है जी। अब कह रहा है इसकी जो सबसे छोटी संख्या है वो इसके औसत से 15 बड़ी है। तो 47 में 15 जोड़ोगे तो 7 5 12, 4 1 5 1 6, 62 हुई। तो कह रहा है जी इसका औसत ज्ञात करिए।
तो पूछा क्या, कन्या समूह की पांच लगातार संख्याओं का योग, अच्छा इनका योग ज्ञात करना क्या होगा। तो मेरे बच्चे ये नंबर है बासठ, तो ये तिरसठ होगा, ये चौसठ होगा, तो इसका औसत चौसठ आ गया इन पांच संख्याओं का, तो योग कितना होगा, चौसठ गुना पांच, पांच चौक बीस, पांच इंक तीस और दो बत्तीस, तीन सौ बीस। तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर आएगा तीन सौ बीस। हाँ है ना, आंसर आएगा तीन सौ बीस। किसी भाई को कोई दिक्कत है यहां तक? नहीं, यही उसने सवाल ने पूछा था, पक्की बात है। बोलो भाई किसी भाई को दिक्कत है यहां तक? नहीं। आइए मेरे प्यारे बच्चों करिए इस सवाल को। देखिए जी सवाल में कह रहा है the average of five consecutive even number and five consecutive odd number is this. कहता है पांच क्रमागत सम संख्याएं और पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत इतना है। If the average of the given five even number is five even number is forty, then find the average of given five odd number. देखो मेरे बच्चे कह रहा है पांच लगातार इवन नंबर है और पांच लगातार ओड नंबर है, ये ओड ऐसे है, ओड। कहता है इनका, इसका एवरेज दे रखा है उसने कितना, चालीस, इसका एवरेज आपको बताना है कितना होगा, और कह रहा है सभी का कुल मिला के उनतालीस पॉइंट पांच है। तो मेरे बच्चों ध्यान देना, दो तरीके करने के भाई। पांच क्रमागत सम संख्याओं का औसत चालीस है, बिल्कुल सही है। पांच क्रमागत विषम संख्याओं का औसत हमें निकालना है कितना होगा, सभी का औसत दे रखा है उनतालीस पॉइंट पांच। तो जिन मेरे बच्चों को मिश्रण पढ़ना आता है, पकड़ना आता है, वो तो सीधा सीधा कर देंगे सवाल को। हाँ जी, चालीस में उनतालीस पॉइंट पाँच गया जीरो पॉइंट पाँच। अब यहाँ पे भी पांच ही नंबर थे, यहाँ पे भी पांच ही नंबर थे, तो नंबर का रेशियो आया वन इस टू वन, तो ये जीरो पॉइंट पाँच है तो ये भी जीरो पॉइंट पाँच होगा। अब अगर औसत इससे छोटा है तो इससे बड़ा होगा, तो इसमें से घटा के जीरो पॉइंट पाँच आए तो नंबर क्या होगा, उनतालीस। तो एक तरीका तो यह है कि जी इनका जो आंसर होगा वो थर्टी नाइन होगा, जिन बच्चों का एवरेज निकालना आता है। अब जिन भाई बंधुओं को एवरेज निकालना मिश्रण से नहीं आता या जिन्होंने मिश्रण नहीं पढ़ा, वो ऐसे देखिए कि दो बराबर संख्याओं का ग्रुप है, दो बराबर संख्याओं का ग्रुप है। पहले वाले का औसत है चालीस, दूसरे वाले का औसत निकालना है, और इन सभी का, इन दोनों का जो एवरेज है वो उनतालीस पॉइंट पांच है। तो मेरे बच्चों इस नंबर का और इस नंबर का दोनों जगह नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन सेम है। अगर इन दोनों नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन का औसत उनतालीस पॉइंट पांच है तो ये चालीस है तो ये कितना होगा, तो नेचुरली उनतालीस होगा, क्योंकि उनतालीस और चालीस के बीच का ही तो औसत उनतालीस पॉइंट पांच होगा। अरे हाँ है ना। अब आइए इस सवाल पे।
आइए मेरे प्यारे बच्चों इस सवाल पे देखिए, बड़ा ही खूबसूरत सवाल है। सवाल में क्या कह रहा है, कहता है the average of 22 consecutive natural number is 25.5। 22 क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का औसत 25.5 है। इन 22 में से 11 तो सम होंगी और मेरे बच्चे 11 ही विषम होंगी। तो जो 11 इवन है ना और जो 11 ओड है उसके बारे में चर्चा करनी है। नंबर दोनों जगह सेम है। तो कहता है जो 11 इवन नंबर है ना उनका औसत दे रखा है 16 और जो 11 ओड होंगी उसका औसत हमें बताना है। और इन सभी का जो औसत दे रखा है मेरे बच्चों वो दे रखा है 25.5, 25.5। तो मेरे भाइयों एक बात ध्यान रखना हमेशा कि इन दोनों नंबर का औसत पच्चीस पॉइंट है, पांच है, तो ये 25.5 इन दोनों के बीच का नंबर होगा, या इस नंबर को बी मान लीजिए तो इन दोनों के जोड़ का निकाल लो, 16 जमा बी बटे दो, ये औसत होगा 25.5। तो भाई 16 जमा बी, पच्चीस दूनी पचास रे इक्यावन, तो बी की वैल्यू इक्यावन में से 16 घटाएंगे तो आएगी कितनी, 35 आएगी शायद, है ना। 35 और 16 कितना हो गया, इक्यावन का आधा 25.5। तो मेरे बच्चे उन संख्याओं का औसत होगा 35। किसी भाई को दिक्कत नहीं। करिए मेरे प्यारे बच्चों इस सवाल को। कह रहा है average of 7 consecutive odd number is 31, 7 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत 31 है। If the previous and the next odd number to these 7 odd number are also included then what would be the new average. मेरे बच्चों ये चीज मैंने आपको शुरुआत में पढ़ाई थी कि मान लीजिए मैंने यहाँ कोई नंबर लिखा, कोई भी नंबर ले रहा हूं मैं 3 4 5, तो आप ये बताइए इनका औसत क्या हुआ, तो आप कहेंगे 4 ही हुआ। अब मैं एक इससे पहले की संख्या ले लूं और एक इससे बाद की संख्या ले लूं, अभी भी तो औसत वही रहेगा। भाई औसत हमेशा बीच वाला नंबर होता है। अगर आप पीछे की कुछ जोड़ रहे हैं, आगे की कुछ जोड़ रहे हैं और तब भी बीच वाली वही है, तो फिर तो फर्क पड़ना ही नहीं, औसत वही क्या वही रहना है। अरे हाँ है ना। एक चीज और भी बात समझो, ये जरूरी नहीं कि कंजुकेटिव नंबर हो, हो सकता है कंजुकेटिव ओड हो, हो सकता है कंजुकेटिव इवन हो, हो सकता है कंजुकेटिव 3 के मल्टीपल हो, 5 के मल्टीपल, सभी में यही कहानी रहनी है। एक बात खुद भी सोचो यार, अगर मैं कोई नंबर लिख रहा हूं 5 7 और 9, तो इनका औसत क्या हुआ जी, 7। कैसे, 9 और 5 14 का आधा 7 हुआ। अगर मैं इससे पहले भी लूंगा ना 3 और इससे पहले अगला लूंगा 11, तो 11 और 3 का जोड़ भी 14 होगा, 5 और 9 का जोड़ भी 14 होगा। इससे पहले वाला 1 लूंगा और इससे अगले वाला 13 लूंगा, तो अभी भी इनका जोड़ 14 ही होना है, हाँ है ना, 14 ही होना, तो उससे फर्क नहीं पड़ना। तो अगर 7 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत 31 और एक पहले की जोड़ रहे हैं और एक आगे की जोड़ रहे हैं, यानी जितनी शुरुआत में ले रहे हैं उतनी आगे के ले रहे हैं, तो औसत अभी भी उतना ही रहेगा मेरे बच्चे, मतलब 31 ही रहेगा। हाँ जी।
देखो मेरे भाई, सात क्रमागत विषम संख्याओं का औसत ए, तो अगर सात संख्याओं का औसत ए है, सात संख्याओं का औसत मेरे बच्चे क्या है, ए, तो इसका मतलब सबसे बीच की संख्या होगी ए, सबसे बीच की संख्या होगी ए। और सात संख्याएँ, तो सात संख्याओं में सबसे बीच का नंबर कौन सा होता है, तो आप कहेंगे फोर्थ नंबर बीच का होगा, तो फोर्थ नंबर होगा ए। अब कह रहा है जी पहले की हमने, यानी सात संख्याएँ, चलो डिटेल समझाता हूँ। एक, अबे मान जा, एक दो तीन चार पाँच छह सात, सात संख्या थी। अब सवाल में कह रहा है कि बाबू इसमें चार तो अगली जोड़ दो, कितनी जोड़ दो, चार अगली जोड़ दो, एक दो तीन चार, चार अगली जोड़ दी, और तीन पिछली जोड़ दो, एक दो तीन। कहता जी अब औसत बताओ कितनी होगी। तो मेरे बच्चों ये बताओ कि अब टोटल संख्याएँ कितनी हो गई, तो आप कहेंगे चौदह, उसने खुद ही दे रखा है, तो औसत कौन सा होगा, तो चौदह का आधा और चौदह के आधे से एक फालतू, यानी सेवंथ नंबर और एट्थ नंबर के बीच का हिस्सा, सेवंथ और एट्थ के बीच का। तो भाई शुरुआत से सेवंथ नंबर लोगे तो यही आएगा, एट्थ लोगे इससे अगले वाला आएगा। और आप जानते हैं क्या कि अगर ये सेवंथ नंबर हुआ और ये एट्थ नंबर हुआ और ये कंजुकेटिव नंबर है, ओड नंबर है, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आया, दो। तो इनके बीच का नंबर में क्या होगा, अगर यहाँ औसत ए है तो इन दोनों के बीच का औसत हो जाएगा ए प्लस वन, हाँ है ना, इनका औसत हो जाएगा मेरे बच्चे ए प्लस वन। हो सकता है कुछ बच्चों को ना आया समझ में, मैं और भी तरीके से पढ़ाना चाह रहा हूं इसको। देखो भाई सात संख्याएँ मैंने ले ली अपनी तरफ से, पांच सात नौ ग्यारह तेरह चौदह, चौदह नहीं भाई पंद्रह सत्रह। आपने कहा जी हाँ, तो मेरे बच्चे इनका औसत बताइए, तो औसत हुआ सबसे बीच का नंबर, ठीक है जी। अब मैं आपको कह रहा हूं कि जी इससे पहली तीन संख्याएँ ले लो, तो इससे पहले तीन, फिर उससे पहले एक, फिर उससे पहले मान लीजिए एक और ले लेते हैं कोई भी, अभी मैंने छोटी ले लिया तो एक और नंबर यहां आ जाएगा, ठीक है। अब इससे अगली चार संख्याएँ ले लेंगे, एक दो तीन चार, ठीक है जी। अब मैं कह रहा हूं जी अब औसत बताओ, तो भाई संख्याएँ कितनी हो गई टोटल चौदह, तो चौदह नंबर हो गए, तो चौदह तो इवन है, दो से भाग दोगे यानी सातवीं और आठवीं के बीच में, तो पहली दूसरी तीसरी चौथी पांचवी छठी सातवीं, तो ये तो हुआ सातवां नंबर और ये हुआ आठवां, तो इन दोनों के बीच में तो ग्यारह और तेरह के बीच का नंबर क्या आया, तो आप कहेंगे बारह, तो ग्यारह की वैल्यू ए है तो बारह की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए प्लस वन। एक तरीका ये। दूसरा।
देखिए मेरे बच्चे, बहुत ही आसान सवाल दूसरे तरीके से समझा रहा हूं, मात्र एक सेकंड में आप क्वेश्चन को क्रैक कर देंगे, लेकिन शर्त यही है कि आपको पीछे की सारी चीजें समझ में आती हो। देखिए, इससे पहले मुझे कुछ एग्जाम्पल बताइए। मैं कह रहा हूं ये कंजुकेटिव ओड नंबर है, ये एक लगातार विषम संख्या है, ध्यान देना, ये लगातार विषम संख्या है। कितनी संख्या है गिन के बताओ? तीन, तीन, छह और एक सात संख्या है। सातों की सातों विषम संख्या है, क्रमागत संख्या है। तो मेरे बच्चे इनका औसत क्या होगा? तो आप कहेंगे ये वाला। अब मैं आपसे अपनी तरफ से ये कह रहा हूं कि यार अगर मैं इसमें एक और क्रमागत शामिल कर दूं, नया पेन ले लेता हूं, एक और क्रमागत शामिल कर दूं, अब क्या औसत होगा? तो आप कहेंगे सर ये आपने बता रखा है कि अगर नंबर में आगे दो जोड़ रहे हो तो औसत में एक जोड़ दो, नया औसत ए प्लस वन हो जाएगा। अगर मैं एक और नंबर शामिल कर रहा हूं तो दो और दो चार जोड़ रहे हो तो औसत में दो जोड़ दो, ए प्लस टू हो जाएगा। सर बेसिक बात है, कोई फर्क तो पड़ा नहीं। नहीं। अब एक बात बताओ सर, मैं कह रहा हूं सात संख्याएं, एक दो तीन चार पांच छह सात, देखना चार <laughs> सात संख्या है, इनका औसत है ए, बिल्कुल सही। अब अगर मैं आपको यह कहूं कि यार इससे पहले की एक जोड़ दो और इससे आगे की एक जोड़ दो, अब औसत बताओ, आप कहेंगे तब भी ए ही रहेगा। इससे पहले की दो ले लो और आगे की दो ले लो, सर तब भी ए ही रहेगा। इससे पहले की तीन ले लो और आगे की तीन ले लो, सर तब भी एक की ए ही रहेगा। कोई दिक्कत है इसमें? नहीं। अब सवाल पे आते हैं। तो भाई कुछ संख्याएं हैं, कुछ संख्याएं, कितनी संख्या मुझे नहीं पता, बहुत सारी संख्याएं हैं, लेकिन हां यह तय है कि इनका औसत कुल मिला के ए है। आपने कहा जी ठीक है। अब अगर मैं ये कहूं कि इसमें पहले की तीन संख्याएं शामिल कर दो, तो एक दो तीन शामिल कर दी और आगे की भी तीन कर दो, एक दो तीन। अब नया औसत बताओ क्या होगा? तो आप कहेंगे ओ सर जी अभी भी ए ही रहेगा, बदलेगा नहीं। जितनी शुरुआत में जोड़ रहे हो अगर उतनी ही आखिर में भी जोड़ रहे हो तो फिर औसत वही रहता है जो है। बिल्कुल सही सर, लेकिन सर आप जो कह रहे हो सवाल से मैच नहीं हो रहा। उसने ये कहा कि आगे तो चार जोड़ो पीछे तीन, मैं कह रहा हूं चार को थोड़ी देर भूल जाओ, आगे भी तीन जोड़ो पीछे भी तीन जोड़ो तो औसत ए ही रहा। आपने कहा हाँ ए ही रहा। अब मैं कह रहा हूं आगे एक और जोड़ दो, आगे एक और जोड़ दो, तो आप कहेंगे क्रमागत विषम है तो इसका मतलब डिफरेंस कितना जोड़ा, दो। अगर दो जोड़ा है तो नया औसत एक बढ़ जाएगा, ए प्लस वन। औसत में मेरे प्यारे बच्चों एक का इंक्रीज हो जाएगा। आपने कहा हाँ मजा आ गया सर, ये मेरे भाइयों सही है। अब कमेंट करके बताना ये बात समझ आई कि नहीं आई। देखिए एवरेज सोचने का काम है, जितना सोच सकते हो उतना सोचो, जितना बेहतरीन तरीके से, मुझसे भी बढ़िया तरीके से आंसर निकाल देंगे आप, आप लोग समझ रहे हैं।
हेलो हेलो हेलो, आइए मेरे बच्चे इस वाले सवाल पर। सवाल में कह रहा है चार लगातार विषम प्राकृतिक संख्याओं का औसत तीन क्रमागत सम प्राकृतिक संख्याओं के औसत से आठ कम है। कह रहा है भाई चार लगातार विषम प्राकृतिक संख्याएं हैं, चार लगातार ओड कंजुकेटिव नंबर्स हैं, इनका एवरेज है मान लीजिए ए। और आगे कह रहा है तीन कंजुकेटिव इवन नंबर है, इनका एवरेज है मेरे प्यारे बच्चों मान लीजिए बी। तो सवाल में कह रहा है इन तीन सम संख्याओं का योग इन चार सम संख्याओं के योग के बराबर है। कहता है तीन इवन नंबर का जो सम है वो चार ओड नंबर के सम के बराबर है। चार ओड नंबर का एवरेज हमने ए मान लिया, तीन ओड इवन नंबर का एवरेज हमने बी मान लिया। तो सवाल में कह रहा है कि चार क्रमागत विषम संख्याओं का योग और तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग बराबर है। तो भैया अगर चार ओड नंबर का एवरेज ए है तो उनका जोड़ क्या होगा? तो सम निकालने का फार्मूला होता है average into number of observation, यह हुआ फोर ए। और तीन कंजुकेटिव इवन नंबर का एवरेज बी है तो सम क्या हुआ थ्री बी। मेरे बच्चों सोल्व करोगे तो ए अपॉन बी का जो रेशियो आएगा वो आएगा थ्री बाई फोर, तीन बटे चार। तो ए की वैल्यू तीन तो बी की वैल्यू चार। इसका मतलब अगर ये वाली वैल्यू तीन यूनिट है तो ये वाली वैल्यू चार यूनिट, यानी इनका औसत ए तीन है तो इनका औसत चार यूनिट। तो मेरे बच्चे ये औसत इससे कितना ज्यादा है एक यूनिट, और एक्चुअल में दे रखा है कि ये औसत इससे आठ ज्यादा है, या ये वाला या ये वाला इससे आठ कम है, तो एक यूनिट आठ है तो चार यूनिट बत्तीस और तीन यूनिट आठ दिए चौबीस। तो इसका मतलब मेरे प्यारे बच्चों चार ओड नंबर का औसत जो था वो चौबीस था और तीन इवन का औसत बत्तीस। उसने पूछा प्राकृतिक विषम संख्याओं का औसत, तो आंसर होगा चौबीस। मेरे प्यारे बच्चों आप सभी को नमस्कार। मेरा नया बैच 5 मई 2023 से स्टार्ट हो रहा है। मैं इस बैच में आपको ए से लेके जेड तक, जीरो से लेके हीरो तक हर एक छोटी से छोटी चीज बारीकी से समझाऊंगा और किसी भी कॉम्पिटेटिव लेवल के एग्जाम को आप आसानी से क्लियर कर पाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों इस बैच में आपको क्या-क्या चीजें मिलती हैं। पहली चीज, सारी की सारी लाइव क्लासेस मिलती हैं। दूसरी, वो लाइव क्लासेस आपके पास अगले एक साल तक रिकॉर्डेड रहने वाली हैं। तीसरी चीज, आपकी प्रैक्टिस बैचेज भी इसी के अंदर मिलेगा। चौथी चीज, यहां आपको लाइव डाउट सेशन मिलेगा। पांचवी चीज, आपको यहां पर free of cost test series provide कराई जाती है। थैंक यू मेरे बच्चे।